Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Social School. इस वीडियो से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, class 10 geography का last chapter, lifelines of national economy. Economics पढ़ रहे हैं या ज्योग्राफी? ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं, ठीक है, ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं, लेकिन वहां पे हम इकोनॉमी की बात करेंगे। क्यों? क्योंकि आप हमारा जो देश देख रहे हैं, हमारे देश की जो अर्थव्यवस्था देख रहे हैं, उसे जोड़े किसने रखा है, ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन ने, कम्युनिकेशन ने। तो वो ट्रांसपोर्टेशन, कम्युनिकेशन, ट्रेड जो है ना, जो देश में हर चीज को जोड़े रखे हैं, हम इस चैप्टर में उन्हीं सभी चीजों के बारे में पढ़ने वाले हैं। मैंने आपको अपने पत्ते खोल के दिखा दिए हैं, मतलब मैंने आपको रिवील कर दिया कि आखिरकार थीम क्या है इस चैप्टर की। अब जरा हम कहानी से समेटते हैं सारी चीजों को। देखिए, पहला वीडियो है, इंट्रोडक्टरी वीडियो लेक्चर है, इसमें मैं आपको चैप्टर की थीम बताने वाला हूं कि हम कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं और चैप्टर की थीम क्या है। फाइन, तो इस पे कोई मेजर क्वेश्चन अगर बनता है तो वो चीज भी बता दूंगा। साथ ही साथ आपको एक बेसिक ब्रॉड अंडरस्टैंडिंग समझ में आ जाएगी कि चैप्टर आखिर किस दिशा में जाएगा और हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं चैप्टर में, ये सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी। इस चैप्टर के नोट्स आप डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम चैनल से, तो please do join the Telegram channel, link description में मिल जाएगी, वहां से आसानी से नोट्स वगैरह डाउनलोड कर सकते हो। साथ ही साथ अगली इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि आप Unacademy ऐप जरूर डाउनलोड कीजिए, क्योंकि लाइव डाउट सॉल्विंग क्लासेस होती है, स्पेशल क्लास होती है, स्पेशल क्लास में हम इंटरैक्ट कर पाते हैं वन टू वन, जो कि एब्सोल्युटली फ्री होती है। उसके बाद में बहुत सारे क्विज होते हैं, स्कॉलरशिप एग्जाम्स होते हैं, लीडर बोर्ड पे आप अपनी पोजीशन को देख सकते हैं। तो इन मल्टीपल फीचर्स को एक्सप्लोर करना है, Unacademy ऐप डाउनलोड कीजिए, DIGRAJ सिंपल, इस पासकोड की मदद से आप क्या कर सकते हैं, ऐप पे ये सारे features free of cost explore कर सकते हैं। तो please do download the Unacademy app. अब अगर हम आगे बढ़े तो इस चैप्टर में क्या है, देखिए एक सिंपल सी चीज है कि हमें जीवन के लिए, हमें जीवन यापन के लिए, जिंदा रहने के लिए क्या है, बहुत सारी चीजों की जरूरत पड़ती है, ठीक है, बहुत सारी चीजों की जरूरत पड़ती है। और अब वो क्या होता है कि प्यासा कुएं के पास खुद जाता है। आप बोलोगे सर ये एग्जाम्पल कहां से सीख के आ गए, हर चैप्टर में बता रहे हैं। तो कुल मिला के ये है कि आप रिसोर्सेज तक खुद पहुंचते हैं, ठीक है, या तो रिसोर्सेज आप तक आते हैं, दोनों ही टू वे रिलेशन होता है। अब ये आते कैसे हैं, उड़ के थोड़ी ना आएंगे, ये कहीं ना कहीं आप जिस देखेंगे तो ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू आ रहे हैं, ठीक है। ट्रांसपोर्टेशन भी क्या हो सकता है, हो सकता है वो बाय एयर आया हो, कुछ इंपॉर्टेंट चीज हो, ठीक है, बाय लैंड, वाटरवेज, अलग-अलग तरीके होते हैं। तो कुल मिला के आप यहां देखेंगे तो चीजें जो है ना, जो भी आप प्रोडक्ट की बात कर लो या फिर किसी सर्विस की बात कर लो, तो वो सप्लाई लोकेशन से डिमांड लोकेशन तक मूव करती है, ठीक है। और मूवमेंट जरूरी है, उसके बिना जीवन हो, चल नहीं पाएगा, उसके बिना इकोनॉमी चल नहीं पाएगी। समझ में आई मेरी बात? तो जैसे क्या हो रहा है कि कुछ सप्लाई लोकेशन होती है। एक एग्जांपल सिंपल लें कि दिवाली का समय था, ठीक है, पापा जी को क्या करवाना था, बच्चों को, मम्मी को, सबको शॉपिंग करवाना थी। अब उन्हें शॉपिंग करवाना है तो उन्हें क्या करना पड़ेगा, अपने घर से भी बाहर निकल के जाना पड़ेगा शॉपिंग मॉल तक, या फिर जिस भी बाजार से उन्हें सामान खरीदना है, ठीक है। अब जहां पे सामान खरीदने जाएंगे वहां सामान उड़ के नहीं आएगा, अगेन वही वाली बात, तो वहां सामान इंडस्ट्रीज से कहां पहुंचेगा, उस लोकेशन तक, उस शॉप तक, उस शॉपिंग मॉल तक पहुंचेगा, ठीक है। तो अब क्या देख रहे हैं कि चीजों का मूवमेंट बहुत ज्यादा जरूरी है। स्पेसिफिकली अगर आप इसको टर्म्स में डिफाइन करेंगे तो क्या है कि इंडस्ट्री जो एक सप्लाई लोकेशन है which is going to supply the products, ठीक है, which is going to supply the products which are being demanded by us, ठीक है, हम जिस चीज की चाह कर रहे हैं वो सामान, ठीक है, डिमांड लोकेशन तक, डिमांड लोकेशन किसकी होगी, कंज्यूमर की होगी, डिमांड लोकेशन तक पहुँचना जरूरी है, ठीक है, तभी उसका कंजम्पशन हो पाएगा। अब पहुंचेगा कैसे, तो वही उड़ के नहीं जाएगा। वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इस ट्रांसपोर्टेशन को कौन करवाएगा, सर ड्राइवर करवाएगा। अरे ड्राइवर तो करवाएगा, लेकिन ड्राइवर ऐसा थोड़ी है कि बस अपनी मर्जी से सामान भर के ले जाएगा कि चलो वहाँ छोड़ के जाता हूँ। किसी ना किसी ट्रेडर ने इंडस्ट्रीज से बुला के अपने शॉपिंग मॉल में बुलाया होगा, वो वहाँ से फिर सामान को दूसरे को बेचेगा। तो इस तरह से मल्टीपल एजेंट्स आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। और सिंपल अगर इसको एक सीधे रास्ते में अगर हम समझाएँ तो वो क्या है कि things are required to be moved from supply location to the demand location, and in this process transportation plays a very important role, ठीक है। Now coming back to the title of the chapter, lifelines of national economy. क्या समझ में आया आपको कि इकोनॉमी में जो भी एक्टिविटीज हो रही है ना, उन एक्टिविटीज को किसी ना किसी तरह से कोई ना कोई कनेक्ट करवा रहा है, जैसे ट्रांसपोर्टेशन कनेक्ट करवा रहा है। तो ट्रांसपोर्टेशन क्या हो गया, एक लाइफलाइन की तरह हो गया हमारी नेशनल इकोनॉमी में। समझ में आई मेरी बात, ठीक है। तो therefore the pace of development, development depends upon the production of goods and services as well as their movement over the space. तो अगर हम डेवलपमेंट को जो इतना आप समझते आए, देखो मुझे ऐसा लगता है पर्सनली कि class 10 में अगर आपने ईमानदारी से एसएसटी पढ़ी ना, तो आपने बहुत सारे डायमेंशन समझे हैं, ठीक है। क्या समझे, जैसे आपने इकोनॉमिक्स में डेवलपमेंट वगैरह वाले चैप्टर पढ़े थे, तो अब डेवलपमेंट आप वहाँ इतना सीख गए थे कि development is not just, uh, earning a lot of money, पैसे से डेवलपमेंट नहीं आता है। आप मल्टीपल, मल्टीपल गोल्स को देखते हैं ना, डेवलपमेंट एंड अदर गोल्स वाला टॉपिक पढ़ा था, ध्यान हो टर्म 1 में अगर पढ़ा था तो, ठीक। तो वैसे अगर आप देखेंगे तो डेवलपमेंट को भी सिर्फ प्रोडक्शन से नहीं जोड़ सकते हो आप। मान लो सप्लाई लोकेशन पे आपने क्या कर दिया, पहाड़ बना दिया, माउंट एवरेस्ट से भी ज्यादा आपने प्रोडक्शन करके रख दिया सामान का, लेकिन अगर वो क्या हो रहा है, डिमांड लोकेशन तक पहुँच नहीं पा रहा, वहाँ रखे रखे उसमें जंग लग गई, सामान सड़ गया, सब कुछ हो गया, तो वो किसी काम का नहीं रह जाएगा। तो यहाँ पे क्या है, ठीक है, मतलब हर चैप्टर में चैप्टर के अकॉर्डिंगली क्या होता है, चीजों को समझाया जाता है। तो जैसे अगर आप lifelines of national economy की बात करेंगे तो pace of development depends upon the production and goods and services. तो गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन होना, जो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज में आप पढ़ के आए हो, कनेक्ट करो, कनेक्ट करके चलोगे तभी मजा आए पढ़ाई का, ठीक है। तो जो आपने मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज में पढ़ा कि प्रोडक्शन तो जरूरी है देश में, लेकिन उसी के साथ साथ क्या होना चाहिए, as well as their movement over the space, ठीक है। ओवर द स्पेस मतलब वो सप्लाई लोकेशन डिमांड लोकेशन तक जब पहुंचाएगी, मतलब सप्लाई लोकेशन से डिमांड लोकेशन तक जब सामान पहुंचेगा तब सही मायनों में डेवलपमेंट होगा, क्योंकि इंडस्ट्रीज ने बना बना के रख दिया, उससे उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। वो जो बनाया है वो बिकना भी चाहिए। दुकान खोल लिया आपने, सामान भर लिया करोड़ों का, लेकिन कमा रहे चिल्लर, तो वो किसी काम की है क्या? नहीं है। तो इस तरह से क्या है कि पेस ऑफ डेवलपमेंट जो है, तो जितना प्रोडक्शन पे डिपेंडेंट है, जितना हम पढ़ के आए हैं कि manufacturing industry is considered as the backbone of economy, तो उसी के साथ साथ क्या है कि जो मैन्युफैक्चर्ड गुड्स है ना, उनका मूवमेंट भी जरूरी है। तो यहां पे वही बताया गया है कि movement over the space is also one of the important, one of the crucial factor to be considered before considering development. मुस्कुरा दो अब जरा, समझ में आई यहां तक कहानी, ठीक है। तो ये एक बेसिक इंट्रोडक्शन बताया कि क्यों lifelines of national economy में आप ट्रांसपोर्टेशन और कम्युनिकेशन को पढ़ोगे, क्योंकि ये क्या कर रही है, उस मूवमेंट को फैसिलिटेट करवा रही है जिससे अल्टीमेटली आपकी इकोनॉमी ग्रो करती है। तो the movement of goods and services can be over three important domains of our earth. अब मूवमेंट भी है ना, तो मूवमेंट क्या है, जैसे आप दिल्ली जाना है उड़ के जा सकते हो, पैसा ज्यादा है तो ठीक है। फिर क्या है, बाय ट्रेन जा सकते हो अगर कम समय में पहुंचना है तो। फिर नहीं तो क्या है, बढ़िया बस में घूमते फिरते इधर चाय के लिए रुका, स्टॉप हुआ, ठीक है, उधर नमकीन खाया, पोहा खाया। पोहा समझते हो, ठीक है, मध्य प्रदेश में पोहा बहुत प्रचलित है। तो अब जैसे यहां पे अगर आप देखेंगे तो जो मैं आपको बता रहा था कि मूवमेंट जो होता है ना किसी भी गुड्स का, सर्विसेज का, वो अर्थ में तीन डोमेन्स के उसमें हो सकता है, ठीक है। तीन डोमेन्स कौन कौन से हैं? Land transportation, water transportation, air transportation. Land, water, air, ये तीनों अलग अलग डोमेन है। जमीन के रास्ते, ठीक है, पानी के रास्ते और हवा के रास्ते मूवमेंट होता है गुड्स का, सर्विसेज का, पीपल का, हर चीज का। और इससे वो जो हम बात कर रहे हैं कनेक्टिविटी की, वो डेवलप होती है, ठीक है। अब अगर आप यहां भी समझोगे तो ये चार्ट आपकी बुक ही का है, यहां आंखें मत फोड़ना अगर दिख नहीं रहा है तो मैंने बस रेफरेंस के लिए लगाया है, अपनी बुक में खोल के देख सकते हो। क्या है कि लैंड ट्रांसपोर्टेशन पर अगर जैसे देखेंगे हम तो रोडवेज, रेलवेज, पाइपलाइन। पाइपलाइन में कौन जाता है सर, हम तो कभी गए नहीं है, ठीक है। आएगा समय, एक समय जब जैसे आप जिससे देखोगे ना तो आ, क्या बोल सकते हैं कि आप पाइपलाइन में भी ट्रैवल करोगे, देखना। अब क्या हो रहा है यहाँ पे अगर जो हम पढ़े अभी तो जो मैं आपको हाइपर लूप वगैरह की बात कर रहा हूँ यहाँ पे, या जो मैं आपको बता रहा हूँ कि लैंड जो है तो लैंड ट्रांसपोर्टेशन में रोडवेज, रोड के रास्ते भी जा रहे हो, रेलवेज भी लैंड ट्रांसपोर्टेशन का पार्ट है, पाइपलाइंस भी। तो ये हम पढ़ेंगे आ, आगे सारी चीजों। तो मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन में जो अलग अलग डोमेन्स है तो उसमें लैंड ट्रांसपोर्टेशन हो सकता है। वाटर ट्रांसपोर्टेशन की अगर हम बात करते हैं तो इनलैंड होता है और ओवरसीज होता है। इनलैंड मतलब क्या है कि नदी नदी घूम रहे, नदी नाले नदी नाले, देश के अंदर ही अंदर जो नदियां हैं उन पे ट्रांसपोर्टेशन होता है, उन पे भी, जैसे नेशनल वाटरवेज 1 2 3 4 5 6, ठीक है, वो पढ़ेंगे उनके बारे में सब हम। तो इनलैंड वाटरवेज होते हैं और ओवरसीज होते हैं। ओवरसीज क्या है, तो ओवरसीज मतलब क्या है, बाय ओवरसीज जो है तो ओवरसीज में सामान मतलब इंसान कम जाते हैं, सामान ज्यादा जाता है। मर्चेंट नेवी ध्यान आया, तो क्या है कि पूरा अफ्रीका से सामान भर के ले जा रहे हैं कहां, यूरोप, या फिर यूरोप से अफ्रीका आ रहा है, तो वो बाय, बाय सी रूट आता है ना ओवरसीज। तो ओवरसीज ट्रांसपोर्टेशन, वाटर ट्रांसपोर्टेशन के दो सब क्लासिफिकेशन हो गए, इनलैंड और ओवरसीज। वैसे ही एयरवेज की बात करो तो एयरवेज में भी हो, डोमेस्टिक एयरवेज कंट्री के अंदर ही अंदर घूम रहे हैं, दिल्ली से मुंबई, मुंबई से बैंगलोर, बैंगलोर से चेन्नई, चेन्नई से कोलकाता, वो क्या है, डोमेस्टिक फ्लाइट्स है, ठीक है। फिर क्या है, इंटरनेशनल एयरवेज में क्या है कि यहां से सीधे लंदन, तो वो क्या हो गया, इंटरनेशनल एयरवेज हो गया, डोमेस्टिक एयरवेज, इंटरनेशनल एयरवेज। अब डोमेस्टिक एयरवेज में भी क्या होता है, प्राइवेट एयरलाइंस होती है, पब्लिक अंडरटेकिंग होती है। पब्लिक अंडरटेकिंग मतलब कि कुछ एयरलाइन जो गवर्नमेंट ने संभाल के रखी है और कुछ एयरलाइन जो प्राइवेट एयरलाइंस है, एयर इंडिगो, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन की अगर हम बात करें तो जो हमने देखा कि मूवमेंट जो है ना गुड्स का, तो movement of goods and services can be over three important domains of our earth, land, water और एयर ट्रांसपोर्टेशन। ये तीन इंपॉर्टेंट डोमेन्स पे हमारा आपको क्या देखने को मिलता है, मूवमेंट ऑफ गुड्स देखने को मिलता है, ठीक है। अब अगर हम बात करें और मतलब बेसिक चीजें क्लियर हो गई आपको, क्यों lifelines of national economy में हम ट्रांसपोर्टेशन को पढ़ रहे हैं, क्योंकि प्रोडक्शन से सिर्फ इकोनॉमी ग्रो नहीं कर जाएगी, डेवलपमेंट नहीं हो जाएगा, उसका क्या होना चाहिए, टाइमली मूवमेंट भी होना चाहिए। तीन अलग अलग डोमेन पे मूवमेंट हो जाता है। अब इनिशियली जैसे अगर आप देखोगे तो इकोनॉमी उतनी डेवलप क्यों नहीं थी, क्योंकि इनिशियली जो ट्रेड था, ट्रांसपोर्ट था। अब ट्रांसपोर्ट में भी ऐसा थोड़ी ना बस लोगों को बैठा बैठा के घुमा रहे हैं तो डेवलपमेंट हो जाएगा, ट्रेड का ट्रांसपोर्टेशन होना चाहिए, मतलब good should be traded. Traders जो है उन्होंने वही क्या किया, सप्लाई लोकेशन से डिमांड लोकेशन तक क्या पहुंचाया, कपड़े पहुंचाए। वो कपड़े जो है वो क्या हो रहा है, ट्रेडर पहुंचा रहा है, ट्रेड कर रहा है। तो इनिशियली ये जो ट्रेड था, ट्रांसपोर्टेशन, ट्रेड और ट्रांसपोर्टेशन दोनों जुड़े हुए हैं, टीटी, ठीक है। तो यहां पे जैसे आप देखोगे तो इनिशियली जो ट्रेड और ट्रांसपोर्टेशन था ना, this was restricted to limited space. पहले ट्रेड और ट्रांसपोर्टेशन बहुत बड़े लेवल पे नहीं होता था, ठीक है, वर्ल्ड आपस में जुड़ा हुआ नहीं था। ग्लोबलाइजेशन पढ़ के आए हो आप इकोनॉमिक्स में, फिर कनेक्ट करो। अगर आपने, ठीक है, ये टेंथ खत्म ही होने वाली है आपकी, लेकिन अगर आपने ये नहीं सीखा कि इंटरलिंकिंग कैसे की जाती सब्जेक्ट्स की, तो ठीक है, सत्यानाश वाली बात है यहाँ पे। तो इसके लिए क्या है कि चीजों को कनेक्ट करा करो, आप फिजिक्स से जोड़ना चाह रहे हो फिजिक्स से जोड़ दो, लेकिन जो आप पढ़ रहे हो ना अलग अलग सब्जेक्ट्स को आपस में कनेक्ट करा करो। क्लियर हुआ? तो अब जैसे यहां हम देखें तो मैं क्या बता रहा कि इनिशियली जो है ट्रेड और ट्रांसपोर्ट जो था, it was restricted to limited space, एक जगह तक चीजें सीमित रह जाती थी शुरुआती दौर में। क्यों? क्योंकि उस समय पे आप जैसे देखेंगे तो डेवलपमेंट जो था साइंस और टेक्नोलॉजी में उतना ज्यादा नहीं था। लोग बैलगाड़ी से चलते थे, पूरा जीवन निकल जाता बैलगाड़ी से अमेरिका पहुंचते पहुंचते, ठीक है, पूरा जीवन निकल जाता। बैलगाड़ी में बैठे हो कभी तो पूरा जीवन निकल जाता अमेरिका पहुंचते पहुंचते, बैल डूब जाते, गाड़ी डूब जाती, बीच में समुद्र आ जाता, पैसिफिक ओशियन और अटलांटिक ओशियन बड़े बड़े, ठीक। तो उसके चलते क्या है, उसके चलते जैसे अगर हम बात करें तो पहले क्या है, ट्रेड और ट्रांसपोर्ट जो था लिमिटेड स्पेस तक ही सीमित था, बहुत सारे मल्टीपल बैरियर्स थे, इंटरनेट उतना डेवलप था नहीं, ठीक है, तो कम्युनिकेशन नहीं हो पाता था, मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन भी उतने डेवलप्ड नहीं थे। लेकिन लेकिन क्या होता है, लेकिन जैसे जैसे डेवलपमेंट हुआ साइंस और टेक्नोलॉजी में, तो this expanded the trade and transport. Trade और ट्रांसपोर्ट जो है बहुत तेजी से एक्सपेंड हुआ।
आज जो प्रोडक्ट कहीं उधर आर्टिक पोल पे बन रहा होगा वो आपको कहां मिल जाएगा, ट्रॉपिकल एरियाज में भी मिल जाएगा। तो इस तरह से क्या है, ट्रेड के कारण, ट्रांसपोर्टेशन के कारण आप 24 घंटे में देश में विश्व के किसी भी हिस्से को टच कर सकते हो। मात्र 24 आवर्स में आप विश्व के किसी भी हिस्से को टच कर सकते हो। तो इस तरह से क्या है, with the development in science and technology trade and transport expanded. ठीक है, अब कुछ लोग देखो कितना सही इस्तेमाल कर रहे हैं with the development of science and technology. ठीक है, तो बड़े तेजस्वी लोग हैं हमारे देशों में। ठीक है, तो इस तरह से क्या है, साइंस और डेवलप साइंस एंड टेक्नोलॉजी में जैसा जैसा डेवलपमेंट हुआ, ट्रेड और ट्रांसपोर्टेशन में भी वैसा वैसा डेवलपमेंट होता गया। ठीक है, तो ट्रांसपोर्ट की बात करें और कम्युनिकेशन की बात करें, ट्रांसपोर्ट में क्या जाएगा, जैसे रेलवेज, वाटरवेज वगैरह सारी चीजें डेवलप हुई। कम्युनिकेशन में जैसे रेडियो, इंटरनेट वगैरह। अब देखो ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन भी एक दूसरे से अलग अलग नहीं है, इनफैक्ट इन दोनों ने एक दूसरे को फैसिलिटेट किया है। ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम डेवलप हुआ है ना, जैसे रेलवेज डेवलप हुई है, अब उस रेलवेज को जब आपने कम्युनिकेशन के साथ जोड़ दिया, इंटरनेट की मदद से आपको यह पता चल जाता है कि आपकी ट्रेन लेट चल रही है, कब आने वाली है या फिर आज कैंसिल हो गई है। तो उसने क्या किया, उसने इस उसने मूवमेंट ऑफ कह सकते हैं गुड्स को और फैसिलिटेट किया है ना। तो ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन इन दोनों चीजों का एक साथ जब डेवलपमेंट हुआ है, communication also played a very important role, therefore we are studying that communication is also the lifeline of national economy.
समझ में आया ना? कम्युनिकेशन भी लाइफलाइन किस तरह से है कि कम्युनिकेशन भी चीजों को फैसिलिटेट कर रहा है। अब आप फोन पे ये पता कर सकते हैं क्या कि सामान वहां से निकला कि नहीं निकला, आप ड्राइवर से फोन लगा के पूछ लेते हैं भैया कहां पहुंचे हो, ठीक है, कस्टमर खड़े। तो उस तरह से क्या हो रहा है, उस तरह से ये जो हमारा ट्रांसपोर्टेशन है और कम्युनिकेशन है, दोनों ने मिलके क्या बनाई है, कनेक्टिविटी जो है उसको बहुत ज्यादा बढ़ाई है। समझ में आ रही है चीजें? मैथमेटिकल है बहुत ज्यादा, बहुत मैथ्स का नाम मत लो sir, mathematical in the sense देखो लॉजिकल भी है, मैथमेटिकल भी है कि आप खुद समझ रहे हो, उसमें ऐसा सच बहुत कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि ट्रांसपोर्ट बढ़ा, कम्युनिकेशन बढ़ा, तो ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन के मदद से क्या हुआ कि कनेक्टिविटी जो है ना वर्ल्ड वाइड वो बढ़ गई। अब जब कनेक्टिविटी बढ़ी तो इससे क्या होगा कि वही जो हम बात कर रहे हैं कि ट्रेड और ट्रांसपोर्ट क्या हो गया, एक्सपैंड हुआ है, तो ह्यूज अमाउंट में ट्रेड हुआ है। तो ह्यूज अमाउंट में जो ट्रेड हुआ तो जो चीजें पहले लोकल रहती थी ना, जो लोकल रहती थी कि यार मान लो कि इंडिया में कोई सामान प्रोड्यूस हो रहा तो इंडिया के यहीं के लोग खाएंगे पिएंगे मस्त रहेंगे, लेकिन अब वो क्या हो रहा है, अब वो ट्रेड और ट्रांसपोर्टेशन इतना बढ़ गया है कि इसके चलते वो पूरी दुनिया को बांट दिया और हम भूखे रह गए, ठीक है। तो उसके चलते क्या है, आज जो ह्यूज ट्रेड आपको देखने को मिल रहा है, तो चीजें क्या है, लोकल से इंटरनेशनल हो गई है, world is converted into a global village. हम सब आपस में जुड़े हुए हैं, हम सब आपस में जुड़ गए हैं with the advancement in science and technology. और ये जो कहानी है, ये कहानी आपको क्या दर्शाती है कि ये पूरी कहानी जो दर्शाती है, तो अगर कंक्लूजन निकाले, therefore dense and efficient network of transportation and communication is prerequisite for local and national and global trade of today. ठीक है, तो आपको अब यहां पे चीजों को ऐसे कनेक्ट करना होगा कि हमने देखा सबसे पहले कि पेस ऑफ डेवलपमेंट सिर्फ production of goods and services पे डिपेंडेंट नहीं होता है, मूवमेंट ऑफ गुड्स पे भी डिपेंड होता है। ठीक है, अब ये मूवमेंट ऑफ गुड्स जो है ना, तो मूवमेंट ऑफ गुड्स कैसे पॉसिबल है कि with the advancement in development in science, with the advancement in science and technology, ठीक है, this expanded the scope of trade and transport. And now we can say That dense and efficient network अगर है हमारे पास में, ठीक है, डेंस और एफिशिएंट नेटवर्क है किसका, ट्रांसपोर्टेशन और कम्युनिकेशन का, ठीक है, तो ये क्या है, मतलब होना चाहिए, ये एक प्री रिक्वेस्टेड कंडीशन है कि, uh, when we will have the dense and efficient network of transportation and communication, our local, national and global trade will flourish. This is the story which we are going to study in this chapter. पूरी स्टोरी इसी पे, इसी के इर्द गिर्द घूम रही है। अब एक क्वेश्चन बनेगा कि how transport trade, uh, uh, transport trade and communication are, uh, connected with each other, ठीक है, how, uh, what are the prerequisite conditions for the, uh, development, for the advancement of global trade today. तो आप उसमें बताएंगे पूरी कहानी की ट्रे-, ट्रांसपोर्ट का, कम्युनिकेशन का जुड़ना कनेक्टिविटी को बढ़ाता है, उससे क्या होगा, ह्यूज ट्रेड होगा, चीजें लोकल से इंटरनेशनल हो जाएगी, ग्लोबल लेवल पर आपको चीजें देखने को मिलेगी। तो ये पूरी कहानी आपको बताना है। अब हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में, देखो तो रोडवेज में हम क्या करेंगे, रोडवेज और क्लासिफिकेशन ऑफ रोड्स पढ़ लेंगे पूरा एक साथ, ठीक है, कि रोडवेज क्या है, रोडवेज क्यों अच्छा बेटर मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है, तरह तरह के क्वेश्चन बनते हैं इसमें से, वो पूरा पढ़ लेंगे रोडवेज और क्लासिफिकेशन ऑफ रोड्स में। फिर पढ़ेंगे हम रेलवेज, पाइपलाइंस और वाटरवेज के बारे में। तो रेलवेज भी एक मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन हो गया, पाइपलाइंस भी। अब जैसे मैंने बताया आपको क्लासिफिकेशन में कि रोडवेज, रेलवेज, पाइपलाइंस मिलकर लैंड ट्रांसपोर्टेशन हो गया, ठीक है, तो पूरा लैंड ट्रांसपोर्टेशन पढ़ लेंगे। फिर ये वाटरवेज पढ़ लेंगे, वाटर, वाटरवेज से जुड़े हुए कुछ इश्यूज हैं, नेशनल वाटरवे वगैरह, उनके बारे में। अब ये पढ़ेंगे मेजर सी पोर्ट्स, तो ये मैप के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि मैप वर्क में आएगा, तो वाटरवेज पढ़ेंगे, एक एक टॉपिक एक एक वीडियो में उस तरह से लेते चलेंगे। मेजर सी पोर्ट्स के बारे में पढ़ेंगे, एयरवेज के बारे में पढ़ेंगे हम, ठीक है, तो land transportation, water transportation, air transportation. फिर क्या है, तो मींस लाइफलाइंस में सिर्फ ये तो ट्रांसपोर्टेशन वाला पार्ट हो गया, ट्रांसपोर्टेशन के बाद में क्या है, कम्युनिकेशन है ना, तो ये कम्युनिकेशन जो है तो ये दूसरी लाइफलाइन हो गया। ट्रेड भी क्या करके रखता है, जोड़ के रखता है। तो मैंने बताया ना कि ट्रेड, ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन, तीन चीजें lifelines of national economy में आपको ब्रॉडली पढ़ना है, तीन पिलर्स में यहां ये ऐसा टिका हुआ है। तो इंटरनेशनल ट्रेड और टूरिज्म एज ए ट्रेड, ये आपकी तीसरी लाइफलाइन होगी, इससे भी समझ लेंगे। बीओपी, बीओटी क्या क्या होता है ये, तो ये सारी चीजें जो है इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। Believe me this is going to be fun, ठीक है, मजेदार चैप्टर है, आखिरी चैप्टर है, एक बार और मोहब्बत से पढ़ लो इसे, मजा आ जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं अब हम कब, नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, जिसमें हम roadways as a means of transportation को कंप्लीट करने वाले हैं। क्लियर हुआ? तो I hope you enjoyed the video, आपको एक बेसिक आइडिया मिल गया है, ठीक है। स्टे कनेक्टेड, कीप लर्निंग। अभी के लिए साइन ऑफ करते हैं। Together we can, we will. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Social School. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम रोडवेज के बारे में पढ़ेंगे। पिछले वीडियो में मैंने आपको चैप्टर का एक बेसिक इंट्रोडक्शन दिया था, ये समझाया था कि हम चैप्टर में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, चैप्टर की थीम क्या है। अब अगर आप चैप्टर पे फोकस करोगे तो वो है lifelines of national economy. तो लाइफलाइंस को अगर हम रिकॉल करें तो लाइफलाइंस मतलब क्या है कि जो चीजें जोड़ के रखे हुए हैं देश को, ठीक है। लाइफलाइंस में क्या पढ़ेंगे आप, क्या जोड़ के रखा हुआ है देश को, फेविकॉल नहीं, उसके अलावा भी बहुत सारी चीजें हैं, ठीक है। उसके अलावा भी जैसे कि आप देखोगे तो आपने ट्रांसपोर्टेशन के बारे में पढ़ा, ठीक है, तो ट्रांसपोर्टेशन एक लाइफलाइन हो गया। दूसरा क्या है, रिकॉल करो अपने मन में, दूसरा है कम्युनिकेशन, दूसरा हो गया कम्युनिकेशन और तीसरा हो गया ट्रेड। ठीक, तो इसका एक बेसिक आइडिया जो है, एक क्रिस्प जो है मैंने आपको पिछले वीडियो में बता दिया था। तो इस तरह से क्या है, अलग-अलग एस्पेक्ट्स पे, अ, ट्रांसपोर्टेशन, कम्युनिकेशन, ट्रेड हमारी कंट्री को जोड़े रखा हुआ है। ठीक है, lifelines of national economy कहलाता है। अब इस वीडियो में हम रोडवेज के बारे में पढ़ेंगे कि रोडवेज कैसे lifelines of national economy है। That is the point. Topic समझ में आया हम क्या पढ़ने वाले हैं। टेलीग्राम चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जरूर से ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि आपको वहां पर नोट्स मिल जाएंगे, कब कौन सा सेशन आने वाला है इस चीज की अपडेट मिल जाएंगी और भी बहुत सारी चीजें मिल जाएंगी। ठीक है, तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। साथ ही साथ Unacademy ऐप जरूर डाउनलोड कीजिए, तो यहां पर भी आप नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। फाइन, उसी के साथ साथ स्पेशल क्लासेस होती है जो कि एब्सोल्युटली फ्री होती है, क्विज होते हैं, पोल्स होते हैं, मल्टीपल फीचर्स हैं। इन सारे फीचर्स को आप एक्सप्लोर कर सकते हैं for free using the code D I G R A J Digraj. ठीक है, इस कोड की मदद से आप इन सारे फीचर्स को एक्सप्लोर कर सकते हैं। क्लियर हुआ? तो अब रोडवेज की अगर हम बात करें तो रोडवेज क्या है? सबसे पहली चीज आपको पता है कि आप जिन रोड पे चलते हैं वो ट्रांसपोर्टेशन का एक क्या हो गया, एक मतलब मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन में जैसे, अ, अलग-अलग एयर, वाटरवेज, रोडवेज होते हैं ना, तो वैसे ही रोडवेज मतलब क्या है कि जमीन के रास्ते से आप जहां से जुड़े हुए हैं। ठीक है, अब जमीन के रास्ते तो सर रेलवे से भी जुड़े हुए हैं, पाइपलाइन से भी जुड़े हुए हैं, लेकिन स्पेसिफिकली जो रोड पे आप ट्रेवल करके जाते हो, साइकिल, बाईसाइकिल, कार, ट्रक, ठीक है, ये सारी चीजें, ठेला, हाथ गाड़ी, ये सारी चीजें जो चलाते हैं ना, वो किसमें आएगा? वो रोडवेज में आएगा। रोड पे चलता है ना, ऐसा थोड़ी ना होता है कि कोई बाइक है जो हवा में उड़ रही है, वो बात अलग है कि आप स्टंट करके उड़ा दो। क्लियर हुआ? तो India has one of the largest road networks in the world, aggregating to about 56 lakh kilometre. ठीक है, अब ये जो डेटा है ये बदलता रहेगा, नई बुक पुरानी बुक में अलग-अलग हिसाब से, बाकी रिसेंट एडिशन में 56 लाख किलोमीटर दिया गया है। तो आप 56 लाख किलोमीटर को समझो, एक दो किलोमीटर नहीं है, एक दो हजार किलोमीटर नहीं है, ठीक है, दस बीस हजार किलोमीटर भी नहीं है, ठीक, लाख में है और वो भी 56 लाख। ठीक है, तो 56 लाख किलोमीटर जो है उसका मतलब इतने, इतना डेंस नेटवर्क जो है, इतना, अ, रोडवेज जो इंडिया में फैला हुआ है। ठीक, अब इसमें क्या है, in India roadways have preceded railways. अब मेरी बात यहां पे बहुत अच्छे से समझना, इस चैप्टर का एक जो फेवरेट क्वेश्चन हो जाता है एग्जामिनर्स का, वो क्या है, वो ये हो जाता है कि what are the advantages of roadways. ठीक है, advantages of roadways, why the construction, um, construction cost नहीं, ठीक है, why, uh, roadways are preferred over other means of transportation, या फिर स्पेसिफिकली जब रेलवेज को लताड़ना होता है तो क्या कर देते हैं, ऐसा बोल देते हैं कि roadways have preceded railways, there are multiple reasons for the, uh, these, explain. ठीक है, तो मल्टीपल रीजंस क्या है इस चीज के पीछे, एक्सप्लेन करो। तो कुल मिला के रोडवेज क्यों बेहतर है, इस तरह से अगर सवाल आता है बनेगा आपसे, ठीक है, तो रोडवेज क्यों बेहतर है इस तरह से अगर सवाल आता है तो बनेगा नहीं बनेगा वो बताना, ठीक है। और ये सारे पॉइंट्स हैं जिन्हें ध्यान रखना और आपको लिखना है, ठीक है। तो क्या है, क्यों बेहतर है, देखो तो पहली चीज क्या है, सबसे पहला पॉइंट है construction cost is much lower.
रोडवेज की अगर हम बात करें तो रोडवेज का कंस्ट्रक्शन कॉस्ट जो है बहुत कम है। कैसे बहुत कम है? क्योंकि अगर आप मतलब ऐसा है ना, ठेकेदार को ठेका दिया, क्या है, सीमेंट डाली, गिट्टी डाली, रोड बन गया, चलो अब वो कितने साल चलेगा वो अलग चीज है। एक पॉइंट ये भी है कि पैसा बचा लेते हैं बहुत सारा, तो कम है कंस्ट्रक्शन कॉस्ट, ठीक है, जोक्स अपार्ट। लेकिन अगर बात की जाए, अगर आप इसे एयरपोर्ट से कंपेयर करोगे, अगर इसे आप रेलवेज से कंपेयर करोगे, तो रेलवेज और एयरवेज भी मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है, लेकिन वो मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन ऐसा है जिसमें कंस्ट्रक्शन कॉस्ट बहुत ज्यादा है। रोडवेज में क्या है, रोडवेज में आप देखोगे कि एक समय में वहां पे कुछ नहीं था, आज रोड बन गई है, फटाफट बनती है, कम खर्चे में बनती है। कम खर्चे में ऐसा नहीं दस बीस पचास रुपए में, रिलेटिवली दूसरे मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन से अगर कंपेयर करोगे तो रोडवेज जो है आपका सस्ते में काम कर देता है, ठीक है। तो construction cost is much lower in roadways, ठीक है। Roads can trans, uh, traverse cross comparatively more dissected and undulating topography, ठीक है। तो अब यहां पे रोडवेज कैन ट्रांसवर्स या फिर क्रॉस, ट्रांसवर्स मतलब क्रॉस करना किसी भी चीज को, तो रोडवेज की मदद से आप बहुत ज्यादा अनड्यूलेटिंग और डाइसेक्टेड टोपोग्राफी जो होती है उसे आसानी से क्रॉस कर सकते हो। एक एग्जांपल, यहां पे रेलवेज बनाने में, ठीक है, यहां पे रेलवेज बनाने में नानी याद आ जाएगी। क्यों? क्योंकि इतने टफ टेरेन है, जैसे आप देखोगे तो क्या हो रहा है कि उबड़ खाबड़ जगह है, अनड्यूलेटिंग टोपोग्राफी, अनड्यूलेटिंग टोपोग्राफी मतलब ये ऊंच नीच वाली ऐसी प्लेन एरिया नहीं है। तो यहां पे अगर आप रेलवेज बनाओगे, एयरपोर्ट बनाओगे, ठीक है, तो एयरपोर्ट के लिए पूरी हिल आपको काट के निकालना पड़ेगी, आपको क्या चाहिए रहेगा, रनवे वगैरह बनाना पड़ेगा। तो कितना झंझट है, कितना कितना मतलब प्रैक्टिकली इंपॉसिबल है, ठीक है, प्रैक्टिकली इंपॉसिबल टाइप से नजर आता है। लेकिन रोडवेज में क्या है, रोडवेज में रिलेटिवली जो मोर डाइसेक्टेड और अनड्यूलेटिंग टोपोग्राफी होती है, इस तरह के हिली एरियाज वगैरह होते हैं, टफ टेरेन होती है, वहां पे रोड बनाना रिलेटिवली आसान होता है। तो इस कारण से क्या है, इस कारण से रोडवेज हैव प्रीसीडेड रेलवेज, ठीक है, या फिर roadways have advantage over other means of transportation. तो ये दूसरा पॉइंट। क्वेश्चन बहरूपिया होता है, पता है ना आपको, तो क्वेश्चन किसी भी तरह से आ जाए, अगर कंटेंट समझ में आ गया है ना तो आप लिख पाओगे। तो रोडवेज की बड़ाई करने का जब भी क्वेश्चन आएगा तो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट लो है, ठीक है, इट कैन ट्रांसवर्स या फिर cross comparatively more dissected and undulating topography when compared with the other means of transportation, ठीक है, तो ये एक कारण हो गया। Roads can negotiate higher gradient of slope, ठीक है, हायर ग्रेडियंट ऑफ स्लोप की अगर बात करें तो देखो ये रोड कैसा है, ये तो उतार में आ रही तो गाड़ी बंद करके ले आएंगे भैया, ठीक है, इधर से जब जाएंगे नहीं है तो इनकी गाड़ी क्या करने लगेगी, सांसें भरने लगेगी। लेकिन फिर भी क्या है, रोडवेज जो है ऐसे हायर ग्रेडियंट ऑफ स्लोप जो है इस तरह से, जो ऐसे बोलते हैं ना टेकरी है, ठीक है, टेकरी समझते हो, तो इस तरह से क्या रहता है, जहां पे टेकरी रहती है ना तो उस टेकरी पे रोड बनाना आसान है। ट्रेन जो है रिलेटिवली क्या है, मतलब रेलवे लाइन आप कैसे बनाओगे, ठीक है, तो रेलवे लाइन एक तो बोलेगा मैं खुद इतनी भारी हूं इंजन, ठीक है, उसके बाद में पूरे
जनता को खींच के लाना, इतने सारे डब्बों को खींच के लाना, तो हायर ग्रेडियंट ऑफ स्लोप जो है तो वहां पे क्या है, वहां पे रेलवे कंस्ट्रक्ट करना बहुत मुश्किल होता है। इसीलिए क्या करते हैं, वो इतना ज्यादा स्लोप दिखता है तो बोलते हैं स्लोप स्लोप पे चढ़ेंगे नहीं अपन, तो सीधा क्या करते हैं, यहां से टनल बनाते हैं, यहां से टनल निकाल देते हैं। तो इसीलिए क्या होती है, बहुत सारी रेलवे ट्रैक्स जो देखोगे ना माउंटेनियस एरियाज में से जो निकलती है, तो पहाड़ के ऊपर क्यों नहीं चढ़ाते, क्योंकि हायर ग्रेडियंट ऑफ स्लोप पे रेल का चढ़ना मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए वो क्या टनल बना के निकाल देते हैं कि जाओ अंदर अंदर चले जाओ। लेकिन रोडवेज में क्या है, इस तरह का हायर ग्रेडियंट ऑफ स्लोप अगर रहेगा किसी टोपोग्राफी में तो वहां पे रोडवेज कंस्ट्रक्ट करना आसान है and roadways can negotiate with the higher gradient of slope, ठीक है। Vehicles can run over road. लेकिन अगर मान लो क्या होता है, आप ट्रेन चलाने की एयरपोर्ट पे बोलोगे कि रनवे ऐसा बनाते सर कि ऐसा स्लोप दे देते तो ऊपर से ऊपर सीधा चले जाएगा, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, हायर ग्रेडियंट ऑफ स्लोप की अगर हम बात करते हैं तो वो रोडवेज बेटर तरीके से नेगोशिएट कर सकते हैं। तीसरा एडवांटेज हो गया या फिर तीसरा पॉइंट हो गया which proves that roadways have preceded railways, ठीक है। यहाँ पे रेलवेज इस समय पे खड़े हो गए तो सोच रहा होगा मैंने क्या गलत किया, मेरे साथ क्यों कंपेयर कर रहे हैं, एयरपोर्ट भी तो है। लेकिन लैंड ट्रांसपोर्टेशन की अगर हम बात करें तो लैंड ट्रांसपोर्टेशन में roadways have preceded over railways and these are the reasons. समझ में आई मेरी बात? अगला point, road transportation is economical to transport goods and persons over short distance, ठीक है। Road transportation is economical to transport goods and persons over short distance. अब क्या हो रहा है ना, शॉर्ट डिस्टेंस पे जाना है, मतलब क्या है कि आपको आपके घर से आपके स्कूल तक जाना है। अब आप बोलो कि इसके लिए आपको एक हेलीकॉप्टर आपके छत पे उतारा जाए, फिर एक स्कूल के छत पे उतारा जाए, वहां लैंड करवाया जाए और वहां उतारे, सेंस बनता है कोई इस बात का? कोई नहीं बनता है, ठीक है। तो इस सेंस में अगर आप देखोगे ना तो शॉर्ट डिस्टेंस पे जो ट्रैवलिंग होती है वो रोडवेज में इकोनॉमिकल भी होती है और बेहतर भी होती है। शॉर्ट डिस्टेंस मतलब क्या है, 100 किलोमीटर भी मान लो आप, 100 किलोमीटर भी जैसे चलना है, 100 किलोमीटर भी अगर आप प्रेफर करेंगे तो जैसे अगर रेलवे लाइन है तो ठीक है, नहीं है तो रोडवेज इज क्या है, रोडवेज इज बेटर, फाइन। और फिर क्या है, घर से स्कूल आना है, स्कूल से मार्केट जाना है, तो इसके लिए आप बोलोगे मेरे लिए ट्रेन चला दो, ठीक है, या फिर मेरे लिए हेलीकॉप्टर चला दो, तो मतलब एक तरह से ये वही वाली बात है ना, सेंस नहीं है कोई इस बात का, इकोनॉमिकल भी नहीं होगा। तो road transportation is economical to transport goods and person, सामान पहुंचाना हो या आपको पहुंचाना हो, ठीक है, दोनों ही केस में रोडवेज जो है, ठीक है, शॉर्ट डिस्टेंस पे most preferable, most economical means of transportation हो जाता है, ठीक है। एक और एडवांटेज या फिर एक और रीजन जिसके कारण रोडवेज ने प्रीसीड किया है रेलवेज को, वो क्या है, ठीक है, कि roadways provide door to door service, thus cost of loading and unloading is much lower. जैसे पैकर्स एंड मूवर्स वाले जानते हो ना, वो जैसे आप घर पर खाली करते तो सारा सामान उनको दे देते कि भैया पहुंचा दो। अब क्या है, पैकर्स एंड मूवर्स जो रहेंगे तो आपके घर से उठा के ले जाएंगे और नया घर जहां भी ले रहे हो आप, नई सिटी में जहां भी शिफ्ट हो रहे हो वहां तक आपका सामान
गेट पर छोड़ के आएंगे, हो सकता है अच्छे लोगों तो अंदर एकदम जमा किया जाए व्यवस्थित, ठीक है। तो यहां पे अगर आप देखेंगे तो रोडवेज क्या कर रहा है, roadways is providing door to door service, door to door service roadways से मिल रही है, ठीक है, और जिसके चलते कॉस्ट ऑफ लोडिंग अनलोडिंग जो है बहुत कम हो जाता है, ठीक है। मतलब क्या बोलते हैं, पिन पॉइंट डिलीवरी वाली चीज हो रही है यहाँ पे, कॉस्ट ऑफ लोडिंग अनलोडिंग बहुत कम हो गया है। लेकिन वहीं से वहीं पे अगर आप कंपेयर करोगे तो road transportation is also used as a feeder to other modes of transportation, ठीक है। रोड ट्रांसपोर्टेशन जो है तो दूसरे मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन को भी कनेक्ट करने में एक फीडर का काम करता है। जैसे क्या है कि दूसरे mode of transportation air airways है, ठीक है, रेलवेज है, तो एयरवेज और रेलवेज ट्रेन आपके घर पे चल के नहीं आएगी, आपको रेलवे स्टेशन तक जाना पड़ेगा। एयरपोर्ट में भी वही है कि ऐसा थोड़ी ना कि ऊपर से लेडर डाल देंगे कि लो हम जा रहे हैं उधर मुंबई साइड, चल रहे हो क्या, तो आप ऊपर लटक जाओगे उसमें बोल दोगे हाँ मैं भी चल रहा हूँ। नहीं, आपको वहां मतलब दूसरे मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन तक पहुंचने के लिए किसका सहारा लेना पड़ेगा, रोडवेज। तो रोडवेज इज लाइक कि हाँ अब आई ना मेरी इंपॉर्टेंस समझ में, ठीक है, क्या कि रोडवेज अगर नहीं होंगे तो आप दूसरे मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन तक कनेक्ट ही नहीं हो पाओगे। अल्टीमेटली दूसरे मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन तक पहुंचने के लिए भी क्या है, फीडर का काम कौन करता है, रोड ट्रांसपोर्टेशन ही करता है। जैसे ओला करके आप क्या करोगे, घर से एयरपोर्ट तक जाओगे तब आप एयर ट्रांसपोर्टेशन का इस्तेमाल कर सकते हो। माना कि एयरवेज आपको फास्ट पहुंचा देगा रोडवेज की अपेक्षाकृत, लेकिन उस एयरवेज तक या फिर एयर ट्रांसपोर्टेशन तक पहुंचने के लिए आपको रोड ट्रांसपोर्टेशन का सहारा लेना पड़ेगा, ठीक है। वही same is the case with railways, again railways is like मेरी क्या गलती है इसमें, ठीक है। लेकिन ये सारे पॉइंट्स जो हैं तो ये प्रूव करते हैं। चलो एक बार रिकॉल करते हैं सारे मजाक से हटके। सबसे पहली चीज क्या है कि why roadways have preceded over railways, तो कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन कम है। दूसरी चीज क्या है, roadways can traverse and cross more undulating and dissected topography जो है उसको मतलब उबड़ खाबड़ जगह में रोडवेज आसान है बनाना रिलेटिवली। तीसरी चीज क्या है, हायर ग्रेडियंट ऑफ स्लोप के साथ में बेटर नेगोशिएट कर सकता है रोडवेज, रोडवेज आर बेटर, ठीक है, to be constructed in higher gradient of slopes, ठीक है, in areas with higher gradient of slope, ठीक। चौथा पॉइंट क्या है, ये इकोनॉमिकल है, roadways is most economical, most affordable and most कह सकते हैं ना, कह सकते हैं logical means of transportation for a short distance, ठीक है। छोटे डिस्टेंस पे जाना है तो उसके लिए रोडवेज सबसे बेहतरीन है। Door to door service provide करता है, कॉस्ट ऑफ लोडिंग अनलोडिंग क्या हो जाता है, कम हो जाता है। तीसरी चीज क्या है, road transportation is also used as a feeder to other mode of transportation, ठीक है। क्या है, अदर मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन की तरह क्या करता है, एक फीडर का काम करता है। कौन एक फीडर का काम करता है, roadways. Other means of transportation में फीडर का काम करता है कि दूसरे मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन को जोड़ के रखे हुए हैं। समझ में आया? तो ये सारे जो एडवांटेजेस हैं, ये सारे एडवांटेजेस आपको कहां देखने को मिलेंगे, रोडवेज में देखने को मिलेंगे। और इसलिए रोडवेज हम क्या कह रहे हैं, इसीलिए roadways have preceded railways. Clear हुआ?
अब देखो क्या है, तो अगर रोडवेज की बात करें तो देखो यूजुअली ये टॉपिक मैं अलग से पढ़ाता हूं, लेकिन आपको यहीं पे पढ़ा रहा हूं क्योंकि साथ में रोडवेज कंप्लीट हो जाएगा। रोडवेज क्यों बेहतर है, क्या है रोडवेज, ये समझ में आ गया। अब अगर हम देखें तो रोडवेज को अलग-अलग तरीके से क्लासिफाई कर सकते हैं। मतलब एक सड़क आपकी कॉलोनी की भी है, ठीक है, कॉलोनी से बाहर निकल के जाओगे, एक नेशनल हाईवे भी है जहां निकलने का मतलब निकलने में बहुत हिम्मत करना पड़ती है कि इस पे कैसे चल के दिखाएं रोड पे, ठीक है। फिर एक सड़क क्या होती है, कहीं गाँव में भी होती है एकदम शांत, जहां पे कोई गाड़ी नहीं दिख रही है, समझ में आ रहा है। तो रोडवेज जो है, तो रोडवेज एक इंपॉर्टेंट मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है। Roadways have preceded over other means of transportation, that's it, ठीक है, वहां तक चीजें समझ में आ गई हमें। लेकिन अगर आप देखोगे तो ये रोड जो है अलग-अलग, तो उनमें भी क्लासिफिकेशन है, अलग-अलग रंग रूप की रोड्स आपको देखने को मिल जाएंगी। तो उनका क्लासिफिकेशन कैसा है वो हम क्या करने वाले हैं, यहां समझने वाले हैं अब, ठीक है। तो रोडवेज के अगर क्लासिफिकेशन को समझें तो सबसे पहले क्या है, golden quadrilateral super highways. Golden quadrilateral super highways क्या चीज है? तो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल सुपर हाईवेज को अगर आप समझोगे तो क्वाड्रिलेटरल मतलब क्या, चार कोने वाला। तो यहां पे एक कोना, दूसरा कोना,
येलो करता हूं, एक कोना, दूसरा कोना, तीसरा कोना, चौथा कोना, तो ये चार पॉइंट को जोड़ के रखने वाला एक गोल्डन क्वाड्रिलेटरल बना है। अब ऐसा कुछ नहीं कि यहाँ सोना वोना लगाया होगा रोड बनाते समय, ठीक है। ये कहने का तरीका है, गोल्ड मतलब क्या, सबसे बेस्ट चीज उस टाइप से एक्सप्लेन किया जा रहा है। तो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल सुपर हाईवेज जो है ये कहां फैला हुआ है, तो चार मेगा सिटीज जो है, तो major road development project linking Delhi, Kolkata, Chennai, Mumbai and Delhi by six lane super highways. Six lane super highways है, आराम से शादी का मंडप लगा सकते हो, शादी करवा सकते हो, इतना चौड़ा रोड है, ठीक है। तो अब करवाने मत पहुंच जाना। तो यहां अगर जैसे आप देखोगे तो ये कंट्री का मेजर रोड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है जो चार इंपॉर्टेंट मेगा सिटीज जो है, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता और वापस दिल्ली। तो इस तरह से क्या है, गोल गोल रानी करके चारों सिटीज को आपस में जोड़ के रखा हुआ है। Super highway, super six lane highways का एक रोड नेटवर्क है। क्यों बनाया सर? देखो अब बोलोगे सर यहां तो रेलवे से जाना शॉर्ट डिस्टेंस पे इकोनॉमिकल है, लेकिन यहां तो रेलवे से जाना ज्यादा प्रेफरेबल है। लेकिन आप क्या देख रहे हैं कि रोड कनेक्टिविटी जो है मेगा सिटीज के बीच में होना जरूरी है ताकि मूवमेंट ऑफ फ्रेट जो है, सामान पहुंचाया जा सके बहुत आसानी से, ठीक। तो डोर टू डोर सर्विस ऐसी तो प्रोवाइड होगी रोडवेज के थ्रू। तो यहां पे आपको क्या देखने को मिलता है, गोल्डन क्वाड्रिलेटरल सुपर हाईवे देखने को मिलता है। अब सुनो मेरी बात एक अच्छे से, सवाल मैं आपको बताते चलता हूं साथ ही साथ। पिछला बता दिया, ठीक है, पिछला क्या बता दिया, why roadways have preceded over railways, ऐसा सवाल आएगा। फिर अगर आप यहां देखोगे तो यहां सवाल ऐसे भी आ सकता है, write a short note on golden quadrilateral, मतलब specifically golden quadrilateral super highways को एक्सप्लेन करने को पूछ लिया जाएगा, what are golden quadrilateral super highways, ठीक है, who is the authority responsible for construction and maintenance of golden quadrilateral super highways. Golden quadrilateral पे भी आ सकता है और एक बड़ा क्वेश्चन ऐसा भी बन सकता है, what are the classifications of classification of roads in India. तो अब आप उसमें एक गोल्डन क्वाड्रिलेटरल लिखोगे, फिर नेशनल हाईवे, स्टेट हाईवे जो हम आगे पढ़ने वाले हैं। समझ में आया क्वेश्चन कैसे बनेंगे? तो क्वेश्चन माथा देख के तिलक करना, क्वेश्चन का एस्पेक्ट समझना कि वो पूछना क्या चाह रहा है क्वेश्चन, ठीक है। चलो, तो major road development project linking Delhi, Kolkata, Chennai, Mumbai and Delhi by 6 lane super highways, ठीक है। It consist of the north south corridor. अब इसी में आप देखोगे ना तो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल तो है, लेकिन इसमें दो क्या है, दो नॉर्थ साउथ, मतलब एक ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर है और एक नॉर्थ साउथ कॉरिडोर है, दो कॉरिडोर और दौड़ लगा रहे हैं, ठीक है। तो अब जैसे अगर आप देखोगे यहाँ पे नॉर्थ साउथ कॉरिडोर, तो नॉर्थ से लगा के साउथ तक का एक पूरा का पूरा कॉरिडोर है, एक पूरा का पूरा रोड है, ठीक है। तो ये गोल्डन क्वाड्रिलेटरल का पार्ट है। तो यहाँ पे नॉर्थ साउथ कॉरिडोर की अगर बात करोगे तो कहां से कहां तक है, श्रीनगर, जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है, मतलब अब कश्मीर, तो श्रीनगर कश्मीर से लगा के कन्याकुमारी तमिलनाडु तक, तो ऊपर से नीचे तक इंडिया को जोड़ दिया किसने, नॉर्थ साउथ कॉरिडोर ने। क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में ये आ सकते हैं कि north south corridor is linking which two major cities, तो श्रीनगर से लगा के कन्याकुमारी तक। वैसे अगर आप ईस्ट वेस्ट का ध्यान रखोगे तो ईस्ट में यहाँ पे असम सिलचर जो है, ठीक है, सिलचर आसाम से लगा के पोरबंदर गुजरात जो है, तो यहाँ पे क्या है, ईस्ट से वेस्ट तक भी इस तरह से एक पूरा का पूरा स्ट्रेच है किसका, ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर का, ठीक है। तो नॉर्थ साउथ और ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर जो है वो भी क्या है, गोल्डन क्वाड्रिलेटरल का पार्ट है। गोल्डन क्वाड्रिलेटरल में बहुत सारी चीजें ध्यान रखना, चार मेगा सिटीज को जोड़ता है, उसके अंदर क्या है, दो कॉरिडोर है, नॉर्थ साउथ और ईस्ट वेस्ट, फाइन। उसके बाद में अगर ऑब्जेक्टिव देखा जाए कि क्यों इतने रोड बनाए सर, ठीक है, तो इसका ऑब्जेक्टिव सिंपल सा है, to reduce the time and distance between the mega cities of the India, ठीक है। अब ये ऐसा थोड़ी ना कि सिर्फ दिल्ली से सीधे मुंबई ऊपर ऊपर गया होगा हवा में, रोड है ना, जमीन से गया होगा, तो और भी दूसरी सिटीज को कनेक्ट करते हुए गया होगा। साथ ही साथ क्या है कि मेगा सिटीज के लिए क्या है, सीधा हाईवे, मेगा सिटीज के लिए सीधा हाईवे, तो ये इसका ऑब्जेक्टिव है, to reduce the time and distance between the mega cities of India. These highway, highway projects are being implemented by the National Highway Authority of India, and you have to remember this NHAI, ठीक है, National Highway Authority of India जो है तो वो क्या करती है, National Highway Authority of India जो है वो इसे, इस प्रोजेक्ट को मेंटेन करती है, कंस्ट्रक्ट करती है, सारी चीजें करती है। ध्यान रखना कौन किस प्रकार के रोड को, क्लासिफिकेशन तो पढ़ रहे हो आप, गोल्डन क्वाड्रिलेटरल पढ़ोगे, नेशनल हाईवे पढ़ोगे, स्टेट हाईवे, भैया किसको कौन संभाल रहा है ये भी ध्यान रखना। और ठीक है, तो पहला क्या है, National Highway Authority of India जो है तो वो इसे मेंटेन करती है, कंस्ट्रक्ट करती है। अब आते हैं किस पे, अब आते हैं नेशनल हाईवेज पे, ठीक है। हाईवे देखा है, तो अब हाईवे की अगर हम बात करें यहाँ पे, तो नेशनल हाईवे जो है तो आपको most visible road network country में देखने को मिल जाएंगे, ठीक है, which are spread all across the country, ठीक है, पूरी कंट्री में जाल की तरह फैला हुआ है नेशनल हाईवे, ठीक है, नेशनल हाईवे नंबर 1 2 3 4 इस तरह से बहुत सारे हैं ना। तो अब अपनी अपनी सिटी से कौन सा नेशनल हाईवे निकल रहा है, चलो एक एक्सरसाइज करते हैं, अपनी अपनी सिटी से बताओ कि कौन सा नेशनल हाईवे निकलता है आपके शहर से, वो कमेंट सेक्शन में बताना आप मुझे, ठीक। अब अगर नेशनल हाईवेज की बात करें तो national highways link extreme part of the country, these are primary road system and are laid and maintained by Central Public Works Department. CPWD, Central Public Works Department जो है तो वो नेशनल हाईवे को मेंटेन करती है, ले डाउन करती है, ठीक है। तो national highways link extreme parts of the country, these are primary road system and are laid and maintained by Central Public Works Department, CPWD.
Spread all over the country, पूरे देश में जाल की तरह ये फैला हुआ है, मैंने बताया, ठीक है। अब इसे देखो क्या है नेशनल हाईवे, तो extreme part of the country, major cities जो उनको सबको कनेक्ट करके रखते हैं, कंट्री के हर कोने तक पहुँचे हुए हैं। कौन मेंटेन कर रहा है? सेंट्रल पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट। ध्यान रखना, पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट और सेंट्रल पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट अलग अलग चीजें हैं। स्टेट के public work department state highways को संभालेंगे, नेशनल हाईवेज को सेंट्रल गवर्नमेंट के जो पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट है वो संभालते हैं, ठीक है। पूरी कंट्री में फैले हुए हैं। और आप जैसे इसमें देखोगे तो इसमें एक रूट के बारे में बताया गया है, हिस्टोरिकल शेर शाह सूरी मार्ग। शेर शाह सूरी को कौन लोग जानते हैं? जिसने क्लास सेवंथ की हिस्ट्री ईमानदारी से पढ़ी थी वो बता देगा, हाँ सर मुझे ध्यान है, ध्यान है। तो हुमायूं आया था, हुमायूं को मारपीट के भगा दिया था एक बार। तो शेर शाह सूरी का जो सूरी डायनास्टी रूल करी थी एक टाइम पीरियड में थोड़े समय के लिए, तो उस समय पे एक रूलर थे शेर शाह सूरी, ठीक है। तो शेर शाह सूरी ने क्या किया है, शेर शाह सूरी ने एक पूरे ग्रैंड ट्रंक रोड को भी डेवलप किया था। तो खैर उन्होंने तो वो रोड पूरा यहाँ से यहाँ तक बनाया था। तो इंडियन गवर्नमेंट ने क्या है, शेर शाह सूरी मार्ग का नाम दिया है, कहां से, दिल्ली से अमृतसर, इतना पार्ट जो है दिल्ली से अमृतसर तक का हाईवे जो है, जिसे नेशनल हाईवे वन कहा, कहा जाता है, नेशनल हाईवे वन को शेरशाह सूरी मार्ग के नाम से जाना जाता है। और वो एक ग्रैंड ट्रंक रोड का पार्ट है जो पूरा अफगानिस्तान, जो ब्रिटिश टाइम पीरियड में हमारे था ना सब, तो अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, इन सारे देशों को जोड़ के रखा हुआ है ग्रैंड ट्रंक रोड, ठीक है,
उसी का पार्ट है शेरशाह सूरी मार्ग। शेरशाह सूरी मार्ग is known as national national highway number one, NH one, ठीक है। तो ध्यान आ गया, सारी चीजें ध्यान रहेगी, फैक्चुअल डिटेल से कुछ। ये नेशनल हाईवेज हो गए। अब स्टेट हाईवेज की बात करते हैं, हाईवे, ठीक है। तो अब स्टेट हाईवे की अगर हम बात करें तो स्टेट हाईवे मतलब जो एक स्टेट तक सीमित वहाँ के रोड्स हैं, ठीक है, स्टेट हाईवेज हैं। तो road linking state capital with different district headquarters. तो अब जैसे आपने देखा नेशनल हाईवे का काम क्या था, कंट्री के अलग अलग जो कॉर्नर से उन्हें जोड़ के रखना एक जाल की तरफ फैला हुआ है। स्टेट हाईवेज का जो इंपॉर्टेंट रोल रहता है वो ये रहता है कि स्टेट कैपिटल जो है, स्टेट कैपिटल को अलग अलग सेंटर्स के साथ जोड़ के रखना, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल महाराष्ट्र का स्टेट कैपिटल क्या है, मुंबई। तो मुंबई को अलग अलग जगह पे अलग अलग मुंबई के अलग अलग सिटीज जो है, जैसे अमरावती हो गया, नागपुर हो गया, जाएगा जलगांव हो गया, नासिक हो गया, पुणे हो गया, तो इनसे जोड़ के रखने का काम कौन करता है, स्टेट हाईवेज करते हैं, ठीक है। समझ में आ गया स्टेट हाईवेज का ऑब्जेक्टिव क्या है। देखो कुछ बच्चे बोलते सर वो क्लासिफिकेशन ध्यान नहीं होते, क्यों ध्यान नहीं होते? एक पैटर्न बनाओ ना। पैटर्न क्या बनाना है आपको, पैटर्न ये बनाना है चीजों को पढ़ने का कि क्लासिफिकेशन अगर ध्यान रखने की बारी आए, समझो अच्छे से, क्लासिफिकेशन अगर ध्यान रखने की क्वेश्चन आएगा, बारी आएगी, तो आपको ये ध्यान रखना है कि कौन कौन से रोड है पहले, तो आपको पता है गोल्डन क्वाड्रिलेटरल है, नेशनल हाईवेज है, स्टेट हाईवेज है, ठीक है, ये ये ध्यान रख लेना। अब इसके अंदर कंटेंट क्या ध्यान रखना है, तो हर हाईवे का, हर क्लासिफिकेशन का ऑब्जेक्टिव क्या है, ठीक है, ऑब्जेक्टिव क्या है, कौन मेंटेन करता है, ठीक है, और कोई की पॉइंट अगर है उसमें तो, जैसे आपने देखा क्या है गोल्डन क्वाड्रिलेटरल में की पॉइंट ये था कि उसमें north south corridor, east west corridor है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव ये था, objective objective in the sense कि ऑब्जेक्टिव या फिर इसको ऐसे कह लो ऑब्जेक्टिव या फिर कनेक्टिविटी, ठीक है, कनेक्टिविटी ज्यादा सही शब्द रहेगा कि किसको जोड़ रहा है ये। तो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल मेगा सिटीज को जोड़ता है, नेशनल हाईवेज क्या करता है, कंट्रीज के अलग-अलग पार्ट्स को ऑल अक्रॉस द कंट्री उन्हें जोड़ के रखता है, ठीक है। स्टेट हाईवेज जो है तो स्टेट कैपिटल को स्टेट के अंदर जो दूसरी सिटीज है उनसे जोड़ता है, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिविटी या कनेक्टिविटी एक पॉइंट सबका ध्यान रखना, कौन मेंटेन करता है, तो एनएचएआई गोल्डन क्वाड्रिलेटरल को, सीपीडब्ल्यूडी नेशनल हाईवेज को, स्टेट हाईवेज का पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट। आगे ना समझ, तो पैटर्न बनाया करो पढ़ते समय, पैटर्न में पढ़ोगे एक तो चीजें क्या है रटना नहीं पड़ेगी, प्रेशर नहीं रहेगा सिर पे। तो ये हो गया हेडक्वार्टर को अलग-अलग क्या करता है, मतलब डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर से जोड़ता है। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर मतलब कि अलग-अलग जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनके साथ अलग-अलग सिटीज के साथ जोड़ देता है स्टेट हाईवे। फिर अगर हम बात करें तो these roads are connect, uh, constructed and maintained by state public work department, ठीक है। वो सेंट्रल पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट है नेशनल हाईवे, तो ये कौन संभाल रहा है, state public work department SPWD, ठीक है, in states and union territories. Clear हो गया स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज में। अब आगे बढ़ते हैं अगर, तो अगला क्या है, district roads. The name itself is explaining कि स्टेट के बाद डिस्ट्रिक्ट, तो वो रोड जो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर को डिस्ट्रिक्ट के अलग-अलग पार्ट से जोड़ता है। से फॉर एग्जांपल क्या है कि ये एक डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है, ये एक डिस्ट्रिक्ट है, मान लो मध्य प्रदेश का एक डिस्ट्रिक्ट है हरदा, ठीक है। तो अब क्या हो गया कि मध्य प्रदेश का एक डिस्ट्रिक्ट है हरदा, तो ये हरदा का जो, हरदा क्या हो गया, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हो गया। इसको अलग-अलग जो तहसील है, जो गाँव है, या फिर जो कह सकते हैं अलग और सिटीज है इस डिस्ट्रिक्ट के अंदर, उनसे जोड़ने का काम करता है डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट रोड, ठीक है। डिस्ट्रिक्ट रोड इस तरह से काम करते हैं, समझ में आया। तो these roads connect the district headquarter with other places of district, ठीक है। तो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर को डिस्ट्रिक्ट के अदर प्लेसेस से, तो वो ऑब्जेक्टिव और कनेक्टिविटी वाले, ऑब्जेक्टिव क्या है, कनेक्टिविटी वाले पॉइंट में ये लिख दोगे। मेंटेन कौन कर रहा है, तो जिला परिषद, ठीक है। जिला परिषद जो होता है, तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे अगर आप अर्बन लोकल बॉडीज को पढ़ते हो, ध्यान करो कौन सा वाला चैप्टर, फेडरलिज्म वाला। अगर यहाँ भूल गए ना तो अच्छा पिटाई कर दूँगा, पूछ दूँगा क्या हो रहा है यहाँ पे। आपने पढ़ा था क्या, रिकॉल करो फेडरलिज्म में कि ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत के ऊपर क्या होता है, ग्राम पंचायत के ऊपर ब्लॉक या फिर मंडल या फिर परिषद, और सारे मंडल परिषद को मिला के सबसे ऊपर क्या जाता है, जिला परिषद। ध्यान आया, who is the head of जिला परिषद, बताएँगे आप कमेंट सेक्शन में। <laughs> सर बोलोगे सर कहाँ का कहाँ ले आते हो। तो जिला परिषद जो होता है, तो जिला परिषद क्या होता है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आपको देखेंगे तो रूरल लोकल बॉडी का हाईएस्ट फॉर्म है, रूरल लोकल बॉडी का हाईएस्ट फॉर्म है जिला परिषद। तो डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो भी रोड्स वगैरह कंस्ट्रक्ट होना है, डिस्ट्रिक्ट हाईवेज जो है, तो डिस्ट्रिक्ट हाईवेज की देखरेख करता है जिला परिषद, ठीक है, जिला परिषद। अब डिस्ट्रिक्ट रोड्स के बाद में अदर रोड्स आ गए हैं, क्लासिफिकेशन बहुत बड़ा हो गया है, तो आगे पार्ट पीछे सपाट मत रखना, रिकॉल करो। Golden quadrilateral, national highway, state highways, district roads, और लास्ट में क्या है आपका ये पांचवा जो है वो, अ, अदर रोड्स। तो अब इसके अलावा जो रोड्स हैं कैसी, तो इनका ऑब्जेक्टिव या इनकी कनेक्टिविटी क्या होती है, तो मान लो क्या है रूरल रोड हो गए, जो गाँव में रोड बनाए गए हैं, ठीक है, which connect rural areas and villages with towns. तो गाँव को शहर की तरफ, मतलब गाँव को शहर ले जाती जो सड़कें हैं, ठीक है, वो रूरल रोड कहलाती है। तो रूरल रोड्स हो गई, ठीक है, villages with towns are classified under this category, ये अदर रोड्स के अंदर आ जाएँगे अन्य, ठीक है। तो अन्य सभी प्रकार की सड़कें जो है वो
अदर रोड्स में आ गई। फिर क्या है, these roads received special impetus, special impetus, ठीक है, स्पेशल इंप्यूटस अंडर दी प्रधानमंत्री ग्राम, ग्रामीण सड़क योजना। ये जो रोड रहती है ना, अदर रोड्स, इन्हें कौन कंस्ट्रक्ट मेंटेन करता है? तो इन रोडों को मेंटेन करने के लिए, कंस्ट्रक्ट करने के लिए क्या होता है, पैसा आता है। कहां से पैसा आता है? तो प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना। ऐसा आपने बोर्ड देखे होंगे ना जगह जगह, जब आप थोड़ा सा रूरल लैंडस्केप में एंटर करते हैं तो आपको ऐसे बोर्ड दिख जाएंगे, प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना, उसमें सब ठेकेदार का नाम वाम लिखा रहता है और लिखा रहता है इतनी इतनी लागत से ये रोड बनाया गया है। फिर क्या होता है कि जो लोकल सरपंच वगैरह होते हैं उसकी रिबन काट देते हैं, बोलते हैं दौड़ाओ इस पे बैलगाड़ी, ठीक। तो उस तरह से क्या है, प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के अंतर्गत इन सड़कों को, ठीक है, अदर रोड्स को, रूरल रोड्स को इंपेटस मिलता है, पैसा मिलता है। समझ में आया? Constructed to increase the connectivity between village and town by all season motorable road. और ये बनाना क्यों जरूरी है? क्योंकि गांव शहर से वैसे ही दूर है, हमें क्या करना है, शहर को गांव तक पहुंचाना है, गांव को शहर तक पहुंचाना है। ऐसा नहीं कि उठा के चिपका दो दोनों को, मतलब फैसिलिटीज पहुंचाना है। तो वो फैसिलिटीज कब हो पाएगी? जब कनेक्टिविटी होगी, जब लाइफलाइंस होंगी दोनों के बीच में। तो इन दोनों के बीच में लाइफलाइंस क्या है, गांव और शहर के बीच में अदर रोड्स जो है। तो ऑब्जेक्टिव सिंपल सा यही है कि एक ऑल वेदर मोटरेबल रोड बना दिया जाए, ऑल सीजन मोटरेबल रोड बना, रोड बना दिया जाए, मतलब जिसपे बारिश हो, गर्मी हो, कुछ भी हो, आदमी आराम से पहुंच सके। नहीं तो पहले क्या होता था पता है, पहले चौमासा चलता था कि एक बार आप किसी गांव में चले गए और बारिश होने लग गई तो आप चार महीने की वेकेशन उसी गांव में बनाओगे। क्यों? क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन बहुत डिफिकल्ट हो जाता है, क्योंकि मेटल रोड नहीं हुआ करते थे पहले। ठीक है, ये एक कैटेगरी हो गई। एक और कैटेगरी है क्लासिफिकेशन में, पांच पढ़ लिया था ना, फाइव प्लस वन की स्कीम है यहाँ पे। छठवां जो है वो क्या है, बॉर्डर रोड्स। तो आपने देश के अंदर तो सारे कनेक्टिविटी कर ली है, लेकिन देश के बाहर भी तो आपको क्या करना पड़ेगा, कनेक्टिविटी डेवलप करना पड़ेगा। तो सर रोड से चले जाएं क्या हम अमेरिका? नहीं जाओगे, डूब जाओगे रास्ते में। अमेरिका जाने की बात नहीं कर रहे हैं, जो इंडिया के बॉर्डर पे रोड्स है ना, अब वो किसी ठेकेदार को तो दे नहीं सकते हो आप ठेका। क्यों? क्योंकि उसने जमीन इधर भी एक आध दो इंच इधर उधर कर दी कि दंगे हो जाएंगे, तो उसके चलते क्या, और वो जाएंगे भी नहीं ठेकेदार वहां तक बॉर्डर्स पे रोड बनाने। तो इसके लिए आप देखेंगे तो बॉर्डर रोड जो होते हैं बड़ा सेंसिटिव होता है, स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि बॉर्डर्स पे स्विफ्ट मूवमेंट भी जरूरी है। अगर बॉर्डर्स पे स्विफ्ट मूवमेंट नहीं होगी, समझो इस चीज को, तो जो थ्रेट है, और हमारे साथ तो बहुत बड़ा थ्रेट है क्या, कि वो चाइना बैठे ही है जमीन कब्जाने के लिए, तो उस तरह से क्या है, बॉर्डर पे स्विफ्ट मूवमेंट जरूरी है। और जो बॉर्डर बॉर्डरिंग एरियाज पे रोड बनाए जाते हैं वो बॉर्डर रोड्स की कैटेगरी में आते हैं। ठीक है, तो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ब्रो, ठीक है, यहाँ पे बीआरओ जो है, तो बीआरओ जो है it was established in 1960, a government of India undertaking constructed and maintains border roads. Sikkim के लिए रोड रातों रात बना दिया था उन्होंने, क्योंकि जवाहरलाल नेहरू को जाना था और वहां रोड नहीं था। ठीक है, तो ब्रो जो हमारे काम पे लगे बीआरओ, तो उन्होंने फटाफट रोड बनाया। तो इसी तरह से आप जैसे देखोगे border roads organisation established in 1960, a government of India undertaking constructs and maintain border road. तो बॉर्डर रोड क्या है? Roads which are created on the bordering areas of the country, construct और मेंटेन कौन करता है? बीआरओ, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, roads made in the bordering areas. Clear हुआ? अब बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन जो है, तो it was established in 1960 for the development of road of strategic importance in northern and north eastern border areas. ठीक है, तो ब्रो के ऊपर अगर क्वेश्चन आ जाता है कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन क्या है तो आप ये बता देना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, इंडिया का अंडरटेकिंग है, जिसका काम क्या है, मतलब आप जैसे देखेंगे तो इसमें आपको बहुत सारे
आर्मी पर्सनल्स जो है वो आपको सुपरवाइज करते हुए देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो स्ट्रेटेजिक लोकेशंस पे रोड बनाने का काम, बॉर्डरिंग एरियाज पे रोड बनाने का काम बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन को होता है। These roads have improved accessibility in area of difficult terrain and have helped in the economic development of these areas. अब और एक चीज ये भी है, अब जैसे बॉर्डरिंग रीजन में आप लद्दाख चले जाओ तो लद्दाख में वैसे ही क्या, लद्दाख आप जैसे देखेंगे तो नेचुरली थोड़ा सा डाइसेक्टेड है, किस तरह से सेपरेटेड है नेचुरली कि हिमालयाज आ जाते हैं बीच में, लेकिन वहां इंटीग्रल पार्ट है ना लद्दाख हमारा, ठीक है, अभिन्न अंग है हमारे देश का। तो उस तरह से जैसे अगर आप देखोगे तो वहां तक कनेक्टिविटी, वहां तक आप जैसे देखोगे तो उन रीजन्स के डेवलपमेंट के लिए आपको वहां पे क्या करना पड़ेगा, पहुंचना पड़ेगा, तभी तो विकास कर पाओगे। तो इस सेंस में क्या है, बॉर्डर रोड्स ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा है, ठीक है, in creating connectivity in the distance land, distant lands, ठीक है, या फिर areas on the borders. Clear हुआ? ये हमने क्या कर रहे हैं, ये क्लासिफिकेशन पढ़ लिया, classification of roads on the basis of, on the basis of connectivity और या फिर कह सकते हैं on the basis of who maintains them. Basis हमने अभी ये रखा था। अब वैसे ही अगर आप देखोगे तो रोड्स का एक और क्लासिफिकेशन, ये लास्ट है पक्का, ठीक है, एक और क्लासिफिकेशन है, तो classification on the basis of types of material used, ठीक है, आपने कौन कंट्रोल कर रहा है, कौन ऑपरेट कर रहा है, ठीक है, कहां कनेक्ट कर रही है वो रोड, उस हिसाब से देख लिया। गोल्डन क्वाड्रिलेटरल, नेशनल हाईवेज, ठीक है, नेशनल हाईवेज के बाद में state highways, district roads, other roads, उंगली कम पड़ गई, और बॉर्डर रोड्स, ठीक है। तो ये आपने इतना देख लिया। क्या क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन बेसिकली पूछा जाएगा तो आप ये छह पॉइंट लिख के आ जाओगे, मुझे विश्वास है। और अगर स्पेसिफिक पूछ लिया कि नेशनल हाईवे के ऊपर लिखो तो वो भी लिख के आ जाओगे, इतना भी विश्वास है। अब एक क्लासिफिकेशन ये भी आ सकता है, दो नंबर में छुटपुट छुटपुट में पूछ लिया कि classification of roads on the basis of material used. Roads can be classified into two categories on the basis of material used. तो वो दो कैटेगरी कौन कौन सी है यहाँ पे, एक है मेटल्ड रोड्स और दूसरी है अनमेटल्ड रोड्स, ठीक है। मेटल्ड रोड्स में ऐसा नहीं है कि आयरन आयरन लगा के बना दिया मेटल का, ठीक है, शब्दों पे मत जाना, भावनाओं को समझो। मेटल मतलब जो cement, concrete, even bitumen of coal, डामर वाला जो रोड रहता है ना, तो ये मेटल रोड की कैटेगरी में आ जाएगा, ऐसा एकदम चकाचक वाला, ठीक। तो मेटल रोड पक्का रोड टाइप हो गया, ठीक है। ऑल वेदर रोड होता है, इसको आप हर समय इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे पानी गिर रहा हो, धूप गिर रही हो, ठंड गिर रही हो, कुछ भी हो, ठीक है। अब अगर हम दूसरे कैटेगरी की बात करें तो on the basis of material use some roads are unmetalled roads, मतलब ये कच्चा रोड होते हैं, ठीक है, made up of mud and sand. Mud और सैंड से जब बने हैं तो क्या है कि बारिश जब होगी तो बस छुट्टी है, अब उस रोड पे जाना ही नहीं, क्यों जाओगे तो गड़ जाओगे। तो इस तरह से क्या है, go out of use in rainy season, तो बारिश के समय पे जो रोड इस्तेमाल नहीं किया जा सकता वो अनमेटल रोड की कैटेगरी में आ जाते हैं। तो कच्चा रोड जो होते हैं वो इस तरह के अनमेटल रोड कहलाते हैं, जो क्या होते हैं, जो गुड वेदर कंडीशंस में ही मोटरेबल होते हैं, उसके अलावा नहीं, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, आपने क्लासिफिकेशन ये भी देख लिया on the basis of material used. Topic होता है हमारा यहाँ कंप्लीट। तो Lifelines of national economy में ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसपोर्टेशन में रोडवेज, रोडवेज एक चीज पढ़ लिए, अभी लैंड, लैंड ट्रांसपोर्टेशन बचा है और, तो लैंड ट्रांसपोर्टेशन में रेलवेज, पाइपलाइन, दो चीजें और पढ़ना है। नेक्स्ट वीडियो में हम रेलवेज के बारे में पढ़ेंगे, इसी तरह से सब कुछ एक साथ। समझ में आया? तो मैं उम्मीद करता हूं आपको चीजें यहां तक क्लियर हुई है। ठीक, अभी के लिए साइन ऑफ करते हैं। Till then stay connected, keep learning, signing off with this together we can, we will. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Social School. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम रेलवेज के बारे में पढ़ेंगे, अनदर मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन। अभी तक हमने क्या पढ़ा है? तो देखिए, मैंने आपको lifelines of national economy में ट्रांसपोर्टेशन की बात करी, ठीक है। ट्रांसपोर्टेशन की जब हम बात करी तो ट्रांसपोर्टेशन में क्या होता है, अलग-अलग मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन होते हैं। लैंड होता है, ठीक है, land as a means of transportation होता है। लैंड के बाद में आप जैसे क्या देखोगे तो यहाँ पे आपको water as a means of transportation देखने को मिल जाएगा, air as a means of transportation देखने को मिल जाएगा, और ये कहीं ना कहीं देश को जोड़े रखते हैं, ठीक है, लाइफलाइंस की तरह काम करते हैं। अब लैंड ट्रांसपोर्टेशन को अगर हम सब डिवाइड करें तो आप रोडवेज पिछले वीडियो में पढ़ चुके हो, ठीक है, रोडवेज आप पिछले वीडियो में पढ़ चुके हो। इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं रेलवेज के बारे में। फाइन, तो ये आपको टॉपिक कनेक्ट हो गया कि रेलवेज क्यों पढ़ रहे हैं हम। क्लियर हुआ? रेलवेज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। इसके बाद में लैंड ट्रांसपोर्टेशन में एक पाइपलाइन और पढ़ेंगे। समझ में आई चीजें यहां तक? तो आई होप अब आप चीजों को कनेक्ट कर पाएंगे। तो railways as a means of transportation क्या है, इसके क्या एडवांटेजेस है, क्या चैलेंजेस है, ये सारी चीजें इस वीडियो में जानेंगे, समझेंगे। टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जरूर से ज्वाइन कर लेना। नोट्स वगैरह वहां पे मिल जाते हैं, कब कौन सा सेशन आने वाला वो सारी अपडेट्स मिलती रहती है। तो we will be connected by this link, Telegram channel join कर लेना। साथ ही साथ Unacademy ऐप जरूर डाउनलोड कीजिए, क्योंकि यहां पर आपको ढेर सारे एक्साइटिंग फीचर्स मिलते हैं, जैसे स्पेशल क्लास होती है, क्विज होता है, पोल्स होते हैं, बहुत सारे स्कॉलरशिप एग्जाम्स होते हैं, और ये सब कुछ एब्सोल्युटली फ्री है, ठीक है। तो explore all these features using the code DIGRAJ Digraj for free. Fine, इस कोड के इस्तेमाल से आप ऐप पे सारे फीचर्स एक्सप्लोर कर सकते हैं। अब बारी आती है रेलवेज की। तो रेलवेज जो है, railways is a principal mode of transportation for freight and passengers in India. Freight and passengers की अगर हम बात करें ना, फ्रेट मतलब क्या है, सामान, और पैसेंजर्स यानी क्या है, सामान को ले जाने वाले इंसान, ठीक। तो आप जैसे देखेंगे मालगाड़ी भी चलती है और यात्री वाहन भी चलते हैं, ठीक है। मालगाड़ी में क्या होता है, सामान जाता है तो पैक हो गया, आप देखते होंगे ना वो लाल कलर के डब्बे जो रहते हैं। तो रेलवे से जो प्रोडक्ट्स की बात करें हम, फ्रेट की बात करें, तो बहुत ज्यादा अमाउंट में क्या होता है, कंट्री में over the long distance goods को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट किया जाता है। तो उस सेंस में रेलवेज एक प्रिंसिपल मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है, ठीक है, प्रिंसिपल मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है फॉर फ्रेट एंड पैसेंजर्स। अब पैसेंजर्स की भी अगर बात करें तो देखो लैंड ट्रांसपोर्टेशन से क्या है, शॉर्ट डिस्टेंस के लिए चीजें बहुत सही रहती है,
लेकिन लॉन्ग डिस्टेंस के लिए अगर आपको जाना है तो एयरवेज से जाएंगे ना सर, जल्दी पहुंचेंगे, लेकिन हर इंसान की पहुंच में एयरवेज होता नहीं है, ठीक है। तो आप इसे देखेंगे तो लोगों की connectivity over the long distance जो है इकोनॉमिकल वे में रेलवेज कनेक्ट करवाता है, ठीक है, रेलवेज कनेक्ट करवाता है। तो इस सेंस में principal mode of transportation for freight in passenger in India कौन है? रेलवेज आ गया। It is useful for multifarious activities. Multifarious activities की अगर हम बात करें, मल्टीफेरस एक्टिविटीज की बात करें तो बिजनेस हो गया, साइट सीइंग हो गया, पिलग्रिमेज हो गया, along with transportation goods over long distance, ठीक है। तो ये एक पॉइंट भी आपको ध्यान रखना होगा कि रेलवेज मल्टीफेरस एक्टिविटीज के पर्सपेक्टिव से क्या है, रेलवेज मल्टीफेरस एक्टिविटीज के पर्सपेक्टिव से जाना जाता है कि सिर्फ सामान और यात्री जो है उन्हें ही एक जगह से दूसरी जगह नहीं पहुंचाता है। बिजनेस के पर्सपेक्टिव से आप जैसे देखते होंगे ना तो बहुत सारे, अ, मतलब ट्रेडेड जो मटेरियल है, अ, गुड्स है, तो बहुत सारे बिजनेसेस क्या करते हैं अपने मटेरियल को ट्रांसपोर्ट कहां से करवाते हैं, रेलवे से। साइट सीइंग, तो कहीं वेस्टर्न, अ, मतलब हिमालयन रेलवेज की अगर बात करें हम, वेस्टर्न घाट में जो रेलवेज है, कभी इन रेलवे लाइन में, ठीक है, इन, इन ट्रैक्स पे आप कभी ट्रैवल करना, बस यूं ही फ्री बैठे हो क्या करना है तो इन एरियाज में चले जाना, ठीक है। Observe the beauty of the nature, तो साइट सीइंग के पर्सपेक्टिव से, पिलग्रिमेज अलग-अलग, जैसे अगर आप देखेंगे तो क्या होता है अलग-अलग फेस्टिवल्स के पर्सपेक्टिव में, जैसे कुंभ मेला लगता है तो स्पेशल ट्रेन चलने लगती है, ठीक है। तो पिलग्रिमेज के हिसाब से transportation of goods over longer distance, तो एक तरह से आप क्या देख रहे हैं, रेलवेज मल्टीफेरस एक्टिविटीज के लिए क्या कर रहा है, यूज किया जा रहा है। Railways in India bind the economic life of country as well as accelerate the development of industry and agriculture, ठीक है। तो यहां पे रेलवेज का एक बहुत बड़ा योगदान है कि कंट्री की इकोनॉमिक एक्टिविटी, जो इकोनॉमिक लाइफ जो उसको बांध के रखा हुआ है रेलवेज ने, बिजनेस के पर्सपेक्टिव से सामान इधर से उधर हो रहा है, ठीक है। फिर क्या हो रहा है, फिर जैसे आप देखेंगे इंडस्ट्री और एग्रीकल्चर दोनों ही कंटेक्स्ट में, मान लीजिए कि एक किसान, एक किसान ने क्या किया, अपनी फसल प्रोड्यूस कर ली, प्रोड्यूस कर ली, उसने तो अपने नजदीकी गल्ला मंडी में बेच दी। अब जरूरी थोड़ी नहीं कि उसने जहां प्रोड्यूस करा सब लोग वहीं के खाएंगे, इसे आप कहीं दूसरे स्टेट में पहुंचा रहे हैं, ठीक है, जहां पे डेफिसिट होगा किसी चीज की कमी का, मान लो दिल्ली है तो अब दिल्ली में कौन खेती कर रहा है, लेकिन वहां पे जनसंख्या इतनी कि सबको खाने के लिए चाहिए। तो, अ, फॉर एग्जाम्पल क्या हो रहा है कि प्रोड्यूस कहां हुआ, मध्य प्रदेश में प्रोड्यूस हुआ वीट, अब वो वीट को दिल्ली तक पहुंचाना है तो सिर पर उठा के थोड़ी ले जाओगे आप, रेलवेज का इस्तेमाल करोगे। तो इस सेंस में हमारी कंट्री में agriculture development, industrial development, economic life जो है पूरी की पूरी उसे बांध के रखा हुआ है रेलवेज ने। समझ में आई चीजें? The Indian Railways is the largest public sector undertaking in the country. Country की अगर बात करें तो कंट्री के अंदर लार्जेस्ट पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग में आता है इंडियन रेलवेज, ठीक है। तो Indian Railways is the largest public sector undertaking in the country. The first train steamed off from Mumbai to Thane in 1853। अब ये आपको कुछ फैक्ट्स इन्हें ध्यान रखना होगा। पब्लिक अंडरटेकिंग का मतलब समझते हैं क्या होता है कि गवर्नमेंट जो है, गवर्नमेंट ने अलग-अलग क्या करके रखे हैं, गवर्नमेंट ने अलग-अलग तरह से इंडस्ट्रीज में अपने हाथ आजमा के रखे हैं। तो गवर्नमेंट जैसे आप देखेंगे बीएचईएल हो गया, steel authority limited of India हो गया, तो वैसे ही रेलवेज जो है तो लार्जेस्ट गवर्नमेंट अंडरटेकिंग है। और हम ये कह सकते हैं कि गवर्नमेंट अंडरटेकिंग का एक ऐसा एक ऐसा पीएसयू हो गया, एक पब्लिक सेक्टर यूनिट हो गया जो कहीं ना कहीं थोड़ा सा क्या दिखता है, थोड़ा सा वेल ऑर्गेनाइज्ड, थोड़ा सा प्रॉफिटेबल दिखता है, ठीक है। कारण क्या है? कारण यह है कि उसकी कनेक्टिविटी जो पूरे देश को बांधे रखी हुई है। और ये आज का अंडरटेकिंग नहीं है, आज का अंडरटेकिंग इन द सेंस कि ये गवर्नमेंट के पास में ब्रिटिश टाइम पीरियड से ही था। जैसे आप देखेंगे 1953 इस टाइम पीरियड, टाइम पीरियड में ब्रिटिशर्स हुआ करते थे इंडिया में। तो ब्रिटिशर्स के टाइम पीरियड में पहली the first train steamed off from Mumbai to Thane in 1853, covering a distance of 34 kilometre. चली थी 34 किलोमीटर ही, लेकिन पहला तो पहला ही होता है ना, उस टाइप की यहाँ पे कहानी है। The Indian railway is now reorganised into 16 zones, और this is controversial, controversial in the sense कि एनसीईआरटी से अपडेट नहीं कर रही है, लेकिन मैं आपको बता देता हूं 16 जोन्स के अलावा भी जैसे अगर आप देखोगे सेवनटीन्थ भी है और एटीन्थ बनाने की बात चल रही है आंध्र प्रदेश वाला, ठीक है। तो इस तरह से 16 जोन्स यहां लिखे हैं, लेकिन ध्यान रखना कि 17 मतलब क्वेश्चन आता है तो बुक में क्योंकि 16 मेंशन किया गया तो आप 16 के साथ आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन इस तरह की जो डिटेल्स रहती है जो over the period of, over the period of time change होती है ना, ये कम पूछी जाती है, लेकिन फिर भी जस्ट फॉर योर नॉलेज मैं आपको बता दे रहा हूं। क्लियर हो गया? जोन क्या होते हैं? तो जोन में इस तरह से क्या होता है कि पूरी कंट्री को आप क्या कर देते हैं, पूरी कंट्री को आप इस तरह से अलग अलग जोन्स में डिवाइड किए होंगे। जैसे आपने सुना होगा ना western railways, central western railways हो गया, ठीक है, तो वो अलग अलग जोन्स रहते हैं, नदर्न रेलवेज। तो इंडिया, इंडिया जो है, इंडिया को इस तरह से क्या है, सेवनटीन, 16 जोन में डिवाइड किया एनसीईआरटी का अकॉर्डिंग, 17 जोन्स हैं, एटीन्थ जोन बनाने की बात चल रही है आंध्र प्रदेश वाले एरिया में। क्लियर हुआ? चलो, तो ये कुछ फैक्चुअल डिटेल्स है, ध्यान रखना। तो आई होप आपको रेलवेज के ऊपर एक मिर्च मसाला मिल गया कि रेलवेज क्या है। रेलवेज एक मल्टीफेरस एक्टिविटीज को सपोर्ट करने वाला क्या है, मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है, जिसमें आप बिजनेस, साइट साइट सीइंग, पिलग्रिमेज, ठीक है, और ये सारे एस्पेक्ट्स को देखते हैं। फिर क्या होता है, फिर जैसे अगर आप देखेंगे government undertaking, largest government undertaking है रेलवेज, फाइन, पहली ट्रेन मुंबई से थाने तक चली थी, ये सारे पॉइंट्स। अब अगर रेलवेज की एक और इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट को समझा जाए तो रेलवेज का डिस्ट्रीब्यूशन जो है ना वो पूरी कंट्री में एक जैसा जाल नहीं फैला रेलवेज का। जैसे रोड्स की, रोड्स की भी अगर हम बात करें तो रोड्स कहीं कहीं पे क्या है, बहुत डेंस है। रोड डेंसिटी एक टॉपिक हुआ करता था पहले, अब हटा दिया गया है। मतलब क्या है, दी किलोमीटर, ठीक है, the kilometre of road in per 100 square kilometre length, मतलब कितनी लेंथ है टोटल पर 100 स्क्वायर किलोमीटर में। मान लो कि ये एरिया में इतनी रोड है और ये एरिया में इतनी रोड है, तो रोड डेंसिटी क्या होगी, इस एरिया की ज्यादा होगी, इस एरिया की कम होगी। तो पहले रोड डेंसिटी का एक टॉपिक हुआ करता था, एनसीईआरटी में उसे एलिमिनेट कर दिया, लेकिन फिर भी मैं आपको समझा देता हूं। तो जैसे रोड डेंसिटी की हम बात करते हैं वहां पे रोडवेज में, वैसे ही रेलवेज की अगर बात करोगे तो रेलवेज भी हर जगह इवनली स्प्रेडेड नहीं है। कहीं पे रेलवेज का डिस्ट्रीब्यूशन ऐसा है कि हाँ डेंसली, मतलब कैसे डेंस रेलवे नेटवर्क है, अच्छी कनेक्टिविटी है, कहीं पे उतनी अच्छी कनेक्टिविटी नहीं है। क्या कारण होगा? तो कारण मल्टीपल है, इकोनॉमिक रीजंस है, ठीक है, जियोग्राफिकल रीजंस है, ठीक, तो ये सारे रीजंस भी हम समझेंगे। डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न ऑफ रेलवेज जो है it is largely influenced by physiographic, economic and administrative factors, ठीक है। तो डिस्ट्रीब्यूशन जो है it is largely influenced by physiographic, मतलब क्या है कि वहां पे पहाड़ है, प्लेटू है, प्लेन है, रिवर्स है, क्या है, तो इस हिसाब से ये फिजियोग्राफिक फैक्टर्स क्या कर रहे हैं कि वहां पे रेलवे ट्रैक होगा या नहीं होगा। फॉर एग्जांपल सोचो क्या हो रहा है कि बहुत ज्यादा, अ,
बहुत ज्यादा माउंटेन्स हैं, तो बहुत ज्यादा माउंटेन्स में रेलवे ट्रैक बनाना कितना कॉस्टली होगा, और इसी कारण क्या होता है रेलवेज रोडवेज से लड़ाई में हार जाता है। हमने पढ़ा था ना पिछले वीडियो में कि roadways have advantage over railways. क्यों? क्योंकि roadways can negotiate higher gradient of slope, ठीक है। तो it is easy to construct roadways in undulating and, uh, कह सकते हैं अंडुलेटिंग और, uh, कह सकते हैं डाइसेक्टेड टोपोग्राफी जो वहां पे रोडवेज बनाना बेहतर है कंपेयर, कंपेरेटिवली रेलवेज के। तो इस तरह से रेलवेज जो है ना, तो रेलवेज का डिस्ट्रीब्यूशन फिजियोग्राफिक फैक्टर पे डिपेंडेंट होता है, इकोनॉमिक फैक्टर पे। मान लो कि आपने बहुत अच्छा ट्रैक बनाया, आपने बहुत अच्छी ट्रेन चलाई, वहां बैठने वाले लोग ही नहीं है, पॉपुलेशन नहीं है। अरुणाचल प्रदेश में जैसे पॉपुलेशन डेंसिटी कम है, वहां रेलवे लाइन आपने बना दी बहुत बेहतरीन, ठीक है। पहली बात तो माउंटेनियस एरिया तो दिक्कत तो जाएगी, साथ में क्या, लेकिन अब आप बना भी लोगे तो वहां इकोनॉमिकल नहीं होगा ना, इतनी ज्यादा इंडस्ट्री है ना इतनी ज्यादा पॉपुलेशन है, ट्रेन में बैठेगा कौन, ठीक है, खाली ट्रेन चलाने से क्या मतलब। तो उस तरह से क्या है, मतलब ये रहता है ना कि जैसे बस रूट्स वगैरह भी जब तय किए जाते हैं तो ये देखा जाता है कि क्या पोटेंशियल है, ठीक है। मेट्रोज आप सोच रहे होंगे कि कंट्री के हर शहर में मेट्रो होना चाहिए, लगा तो दोगे मेट्रो, लेकिन क्या उस शहर में उतनी पॉपुलेशन भी है जो उस मेट्रो में बैठेगी? समझ में आ रही है मेरी बात? तो physiographic, economic and administrative factor जो है, एडमिनिस्ट्रेटिव फैक्टर्स की अगर हम बात करें तो administrative factor in the sense क्या है कि वो जो एरियाज है उन एरियाज की कुछ सिग्निफिकेंस, जैसे दिल्ली एडमिनिस्ट्रेटिव पर्सपेक्टिव से एक इंपॉर्टेंट सेंटर हो जाता है, ठीक है, लोग जाते हैं, नेता जाते हैं, काम होते हैं वहां पे, तो उस हिसाब से वहां रेलवे ट्रैक्स का होना डिस्ट्रीब्यूशन एसेंशियल हो गया। तो there are multiple factors which are influencing the distribution pattern of railways. अब अगर हम कंट्री वाइड अगर समझें तो नदर्न प्लेन्स की अगर हम बात करें, ये रहा हमारा नदर्न प्लेन, ठीक है, ज्योग्राफी में पढ़ा है नदर्न प्लेन, तो अब ज्योग्राफी तो पढ़ रहे हैं, नाइन्थ में पढ़ के आए होंगे। नदर्न प्लेन की अगर हम बात करें तो ये नदर्न प्लेन वाला जो हमारा एरिया है, तो it is a vast level land, ठीक है, high population density and rich agricultural resources provided the most favourable condition for their growth, ठीक है। तो नदर्न प्लेन की अगर बात करें तो यहां पे आपको ये देखने को मिलेगा, लेवल लैंड है पूरा, पॉपुलेशन डेंसिटी भी यहां ज्यादा है, एग्रीकल्चरल रिसोर्सेज भी यहां ज्यादा है, ठीक है। तो इस सेंस में देखो एग्रीकल्चरल रिसोर्सेज है तो इस सामान को इधर उधर उठा, उठाने के लिए, पटकने के लिए क्या लगेगा, रेलवेज लगेंगी लगेंगी। पॉपुलेशन डेंसिटी है तो लोग क्या है रेलवेज में बैठ के घूमने जाएंगे ना, मतलब यहां से लोग ज्यादा ट्रैवल करेंगे। लेवल लैंड है तो एज सच कोई वो भी नहीं कि टनल बनाना पड़ रही है आपको, माउंटेन से तो बहुत ज्यादा खर्चा आ रहा है, बराबर एरिया है, गिट्टी डालो, ट्रैक डालो, दौड़ा दो ट्रेन को, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, सारे फैक्टर जो है फेवरेबल है, और इसी कारण से आप देखेंगे तो नदर्न प्लेन में आपको रेलवेज देखने को मिलेगी, ठीक है, रेलवेज का डिस्ट्रीब्यूशन अच्छा देखने को मिलेगा। एक चैलेंज जो है, तो एक चैलेंज क्या है देखो यहाँ पे, a large number of rivers requiring construction of bridges across their wide beds posed some obstacles, ठीक है। क्या हो रहा है कि नदर्न प्लेन को आप अगर देखोगे तो ये पॉइंट भी ध्यान रखो कि नदर्न प्लेन में रिवर्स है, कैसे रिवर्स है, गंगा है, यमुना है, ठीक है, उनकी ट्रिब्यूटरीज है, डिस्ट्रीब्यूटरीज है बहुत सारी। तो इन सारी रिवर्स जो है, इन सारी रिवर्स का बेड भी बड़ा है, क्योंकि प्लेन में आके क्या होती है, रिवर्स अपना बेड फैला लेती है। ज्योग्राफी को रिकॉल करो क्लास 9 की, प्लेन एरिया में आके रिवर क्या करती है, रिवर एक्सपैंड करती है अपने बेड को, तो ये
रिवर्स है बहुत सारी, और इन बहुत सारी रिवर्स को क्रॉस करने के लिए आपको ब्रिज बनाना पड़ेगा, तो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट हाई हो जाता है। ऑब्स्टिकल्स आते हैं रेलवेज के कंस्ट्रक्शन में इन नदर्न प्लेन्स, ठीक है, क्यों? क्योंकि नदर्न प्लेन्स में बहुत सारे क्या देखने को मिल रहे हैं आपको, रिवर्स देखने को मिलते हैं। तो उन रिवर्स को क्रॉस करने के लिए ऐसा तो नहीं कि ट्रेन पानी के अंदर से तैर के निकल जाएगी, ठीक है, वहां पे आपको क्या करना पड़ेगा, ब्रिज बनाना ही पड़ेगा। तो ये एक ऑब्स्टिकल है।
अब जो पॉइंट मैं आपको बताना चाह रहा हूं, देखो क्वेश्चन क्या बनेगा रेलवेज के ऊपर, explain the distribution pattern of railway railway network in India. तो आप वो डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न समझाएंगे कि नदर्न प्लेन में रेलवे है, ठीक है, पेनिनसुला रीजन में है, हिमालयाज में, हिमालयाज में क्या है, पेनिनसुला रीजन में क्या है, ये सारी चीजें तो आप बता देंगे बहुत अच्छी तरह से। अब अगर स्पेसिफिकली क्वेश्चन दो नंबर में पूछ लिया ऐसा क्या कि explain the distribution of railways in northern plains, fine, why it is favourable to create, why it is favorable to construct railway tracks in northern plain and what are the challenges, obstacles in this process. तो अब समझ रहे हो, क्वेश्चन पिन डाउन करके कहीं से भी पूछ ले, अगर आप टॉपिक बहुत अच्छे से पढ़ रहे हो तो आपको बनेगा, बनेगा, ठीक है, मुस्कुरा दो एक बार। तो इस तरह से क्या है, नदर्न प्लेन्स का हमने एक डिस्ट्रीब्यूशन देखा। दूसरा डिस्ट्रीब्यूशन है पेनिनसुला रीजन का। पेनिनसुला रीजन कहां पे है? तो पेनिनसुला रीजन जो है हमारा, वो पेनिनसुला रीजन ये वाला है, ये पेनिनसुला रीजन है पूरा का पूरा, ठीक है, ये पेनिनसुला रीजन है। तो हिली एरियाज, ठीक है, hilly areas railway tracks are laid through low hills, gaps और टनल्स। तो जो हिली एरियाज होते हैं यहां पे आप कैसे, मतलब इन हिली एरियाज में आप किस तरह से, पेनिनसुला रीजन जो है, चलो मैं आपको हिली एरिया समझा दूं, क्या कलर दिख रहा है ये वाला, ठीक है, येलो नहीं दिख रहा, ब्लू लेना पड़ेगा। तो देखो हिली एरियाज जो है, हिली एरियाज में क्या, इधर वेस्टर्न घाट है, ध्यान करो थोड़ा, इधर ईस्टर्न घाट है, ठीक है, इधर ईस्टर्न घाट है, बीच में प्लेटू है। तो ये पूरा का पूरा जो टेरेन है, जो टोपोग्राफी रिलीफ फीचर है यहाँ पे माउंटेनियस है, ठीक है, अनड्यूलेटिंग है। अब क्या होता है, यहाँ रोडवेज रिलेटिवली आसान होगा कंपैरिजन टू रेलवेज, लेकिन फिर भी अब लोगों को जोड़ना तो पड़ेगा ना, क्योंकि इधर देखो पहली ट्रेन इधर चली थी थाने से मुंबई, ठीक। तो इस कंटेक्स्ट में क्या, इस कंटेक्स्ट में यहां पे जो रेलवे ट्रैक डिस्ट्रीब्यूटेड है, जिस तरह से उसे कंस्ट्रक्ट किया गया, तो due to the hilly hilly nature of this area, peninsula region का, ठीक है, railway tracks are laid through low hills, gaps और टनल्स। तो आप जब कभी भी मुंबई जाते हो सेंट्रल इंडिया से, फाइन, या फिर आप सेंट्रल इंडिया से मुंबई जाते हो, या फिर इधर कह सकते हैं सदर्न जो जोन है, ठीक है, रेलवे जोन, तो यहाँ पे जब आप देखेंगे तो बहुत सारी टनल्स आती है, गुफा में से निकलते हैं, लोगों को डर लगता है कि गुफा में ट्रेन की लाइट बंद मत रहने दो, तो चोरी हो जाएगी, ठीक। तो इस तरह से क्या होता है कि वो जो टनल्स वगैरह बनाई गई तो शौक के लिए नहीं बनाई गई है, क्यों? क्योंकि वहां की टोपोग्राफी ऐसी है कि आपको अगर क्या करना है, वहां की टोपोग्राफी ऐसी है कि अगर आपको क्या करना है, वहां पे रेलवेज का डिस्ट्रीब्यूशन इंक्रीज करना है, रेलवेज का कंस्ट्रक्शन करना है, तो the only options which you have, economic option कि आप कैसे कंस्ट्रक्ट करें कि दो माउंटेन्स के बीच में जो गैप्स हैं तो गैप्स में से टनल निकाल, वो निकाल दो, एक रेलवे ट्रैक निकाल दो, ठीक है। तो घाट आते हैं बार बार, ठीक है, आपने सुना होगा पाल घाट, भोर घाट, इस तरह से क्या होता है घाट वाले स्टेशन आते हैं यहाँ पे, क्यों? क्योंकि वो माउंटेन्स के उसमें बनाए गए हैं, किसमें? माउंटेन्स के गैप्स में बनाए गए हैं, या तो टनल कंस्ट्रक्ट की गई है या फिर लो हिल्स जो है उनके ऊपर से रेलवे ट्रैक्स को निकाला गया है, ठीक है। ये पेनिनसुला रीजन हो गया। अगला क्या है, हिमालयन रीजन। हिमालयन रीजन में, हिमालयन रीजन किधर है, तो जैसे अगर आप ये टनल वगैरह बनाई जाती है ना, अब हिमालयन रीजन की अगर बात करें हम तो हिमालयाज जो है हमारी कंट्री में, जैसे फॉर एग्जांपल क्या है कि ये वाला जो एरिया है, अब हिमालयाज में पता है रेलवे ट्रैक्स जो है, रेलवेज का डिस्ट्रीब्यूशन जो हिमालयाज में, it is one of the most beautiful railway track in the world. जी हाँ, सच कह रहा हूं। तो हिमालयन रीजन में जो रेलवे ट्रैक है वो बहुत वादियों में से निकलता हुआ खूबसूरती से ले जाता है सारी चीजें, लेकिन जो जितना बेहतरीन दिख रहा होता है ना उसको बनाना उतना डिफिकल्ट होता है, ठीक है। जो जितना बेहतरीन दिख रहा होता है उसे बनाना उतना डिफिकल्ट होता है। तो यहां पे वही दिक्कत आती है कि unfavourable for construction of railway line due to high relief, sparse population and lack of economic opportunities. पहली चीज तो क्या है, डिफिकल्ट टेरेन आपको देखने को मिलेगी कि हिमालयन रीजन में आप जब रेलवे कंस्ट्रक्ट करने जाओगे तो आपको बहुत समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। बहुत समस्याओं का सामना कैसे करना पड़ेगा कि हिमालयन रीजन में, ठीक है, हिमालयन रीजन में क्या है, हिमालयन रीजन में जैसे आप देखोगे तो सबसे पहली चीज तो क्या, हाई रिलीफ फीचर है, माउंटेन बहुत बड़े बड़े हैं, आप ऊपर से ट्रेन नहीं निकाल सकते, एक बार ट्रेन ऊपर चले गई तो नीचे नहीं आएगी फिर, ठीक है, इतने ऊपर बड़े बड़े माउंटेन है, टनल कंस्ट्रक्ट करना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है, ठीक है। फिर उसके बाद में फ्रजाइल जोन है, फ्रजाइल जोन है मतलब अर्थक्वेक वगैरह बहुत आते हैं, क्योंकि फॉल्ट लाइन पे ध्यान करो क्लास नाइन ज्योग्राफी में, तो यूरेशियन प्लेट और इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट टकराई है तो वो फॉल्ट लाइन है, तो वहां अर्थक्वेक वगैरह आते हैं। साथ ही साथ चलो इन सारे ऑड्स के अलावा भी आपने क्या कर दिया, बहुत मेहनत करके रेलवे ट्रैक बना दिया, तो वहां बैठने के लिए लोग नहीं है, पॉपुलेशन स्पार्स है, ठीक है, तो कम पॉपुलेशन और lack of economic economic opportunities. सेब ही आ सकते हैं भर भर के ट्रेन में, ठीक है, क्यों, क्योंकि जैसे कश्मीर से आप बहुत सारे सेब ले आओगे ट्रेन में भर के, लेकिन उसके अलावा जो है तो उसके अलावा ज्यादा इंडस्ट्रीज नहीं है, उसके अलावा ज्यादा इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज नहीं है। तो यहां पे आप जैसे देखेंगे तो जो रेलवेज का कंस्ट्रक्शन है वो अनफेवरेबल है। समझ में आया? तो now let us recall the topic, the distribution pattern of the railways. Railways का अगर डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न की बात करें तो नॉर्दर्न प्लेन, पेनिनसुला रीजन और हिमालयन रीजन, ठीक है। यहां पे आपको क्या देखने को मिलता है, यहां पे आपको रेलवेज का डिस्ट्रीब्यूशन देखने को मिलता है, ठीक है। हर एक रीजन का, आ, हर एक रीजन में रेलवेज का डिस्ट्रीब्यूशन अलग तरीके का है, अलग फैक्टर्स जो है वो इन्फ्लुएंस करते हैं। बाकी बेसिकली कंट्री में इस तरह से रेलवेज जो है वो डिस्ट्रीब्यूटेड है, ये मैंने आपको समझा दिया, ठीक है, ये मैंने आपको क्लियर कर दिया। अब what are the challenges faced by railways, अब रेलवेज किन चैलेंजेस को फेस करता है हमें ये चीज देखना होगा। अगेन एक क्वेश्चन यहां पे सीधा सा सटीक सा ये बनेगा, what are the challenges faced by railways. Railways किन चैलेंजेस से जूझ रहा है, क्या क्या चैलेंजेस रेलवेज फेस करता है। तो difficulties to lay railway line in area such as, अब क्या है देखो एक पॉइंट ये हो गया, चार पॉइंट ये हो गया, तो टोटल मिला के पांच पॉइंट हो गए। क्वेश्चन सीधा पांच नंबर में आएगा, what are the challenges faced by Indian railways, ठीक है। तो अब आपको ये चारों पांचों पॉइंट को समझाना होगा। क्या होता है ना कि मैंने आपको बताया रेलवेज का डिस्ट्रीब्यूशन डिपेंड करता है फिजियोग्राफी पे। तो एक सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि कंट्री का हर एरिया रेलवेज के लिए फेवरेबल नहीं है, ठीक है। There are some difficulties to lay down railway lines in area such as, जैसे कौन कौन से क्षेत्र हो गए, Sandy plains of Rajasthan, ठीक है, तो सैंडी प्लेन्स ऑफ राजस्थान मतलब क्या है? सैंडी का मतलब यहाँ पे क्या होता है कि रेतीली जमीन है ना, पूरी रेतीली जमीन है, आप ट्रैक डाल के चले जाओगे। फिर क्या होता है, जैसे एक तरह से देखेंगे तो सैंड ड्यून्स जो रहते हैं, सैंड ड्यून्स जो रेत के टीले रहते हैं ना, वो रात में यहाँ आए, कल उड़, उड़ के कहीं और चले जाएंगे, क्योंकि रेत है वो, तो हवा तेज चलेगी तो पूरा का पूरा टीला रेत का उड़ के कहीं और चले जाएगा, ट्रैक बंद कर देंगे वो, ठीक है, ट्रैक पे बैठ गए हड़ताल पे, हम सैंड, सैंड ड्यून बोल देंगे कि हम यहीं बैठे रहेंगे जब तक हवा नहीं आएगी फिर नहीं उड़ेंगे, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, ट्रैक्स जो है वो बंद हो जाते हैं, ठीक है, रेलवे ट्रैक्स बंद हो जाते हैं, सैंडी प्लेन्स जो है तो उसमें रेलवे लाइन कंस्ट्रक्ट करना बहुत डिफिकल्ट है। Swamps of Gujarat, swamps of Gujarat मतलब क्या, रण ऑफ कच्छ वगैरह वाला जो एरिया है, ठीक है, तो वो स्वाम्पी एरिया है यहाँ पे, ठीक है, दलदल है, तो स्वाम्पी एरिया में आप ट्रैक दबाओगे, वो अगले दिन देखने जाओगे मिलेगी नहीं, कहां गई, धस जाएगी ना, ठीक है, धस जाएगी। और रेलवे जैसा भी नहीं कि हल्की फुल्की है बाईसाइकिल की तरह, वजन है उसमें, लोग बैठे हैं बहुत सारे, तो वो ट्रैक्स जो है उनका धसने का डर रहता है। स्वाम्प्स ऑफ गुजरात हो गया। Forested tracts of Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Orissa and Jharkhand. Central India में वैसे तो रेलवे की कनेक्टिविटी बेहतरीन है, लेकिन फिर भी आप जैसे देखेंगे तो मध्य प्रदेश हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, उड़ीसा हो गया, झारखंड हो गया, तो ये कुछ ऐसे स्टेट्स है जहां पे आ, क्या कहते हैं कि फॉरेस्टेड ट्रैक्स ज्यादा हैं, ठीक है। अच्छा रिकॉल करो, यही तो देखो, यही तो पढ़ना है, और आपको आपने पढ़ के आए हैं चैप्टर वन में क्या कि which state have the highest, कह सकते हैं हाईएस्ट फॉरेस्ट कवर, मध्य प्रदेश। और डेंसिटी किस स्टेट में सबसे ज्यादा है, मतलब डेंसिटी इन द सेंस कि forest cover area in proportion to the total area, ठीक है, ये किस एरिया, किस स्टेट में सबसे ज्यादा है, चैप्टर वन में पढ़ा था आपने, बताना मुझे कमेंट सेक्शन में, क्लियर हुआ। तो अब जैसे अगर हम देखें कि एक डिफिकल्टी ये भी होती है कि जो फॉरेस्टेड ट्रैक है तो वहां पे जंगलों के बीच से ट्रैक निकालना, कितना आप बायोडाइवर्सिटी को नुकसान पहुंचाओगे, और फिर आपको क्या करना पड़ेगा, जंगलों में तो सब कुछ वैसे ही व्यवस्थित करना पड़ेगा ना, तो उस तरह से क्या है फॉरेस्टेड ट्रैक्स में कंस्ट्रक्ट करना एक डिफिकल्टी होती है। Stretches of Sahyadri could be crossed only through gaps and passes. Sahyadri मतलब क्या है, सह्याद्री मतलब वेस्टर्न घाट। तो वेस्टर्न घाट की अगर हम बात करें तो वेस्टर्न घाट को अब आप कैसे पार करोगे, ऐसा तो नहीं कि आपकी ट्रेन जो है बाइक की तरह चढ़ा दी पहाड़ पे उतार देंगे वापस, माउंटेन बाइक तो नहीं ना है। वहां पे आपको ये जो स्ट्रेच ऑफ सह्याद्री है कंटिन्यूस है जो कि, तो वो सिर्फ गैप्स, टनल्स और पासेस से ही वहां पे रेलवे ट्रैक निकाले जा सकते हैं। तो this is one of the difficulty, ठीक है, ये एक समस्या होती है। So there are multiple difficulties to lay railway lines in such areas. In areas में रेलवे लाइंस को ले डाउन करने में बहुत सारी डिफिकल्टीज है। समझ में आया? Shrinking of track in some stretches and landslides. अब कुछ कुछ स्ट्रेचेस जो हैं, ठीक है, कंट्री का कुछ पार्ट ऐसा भी एक चैलेंज ये है कि जहां पे ट्रैक जो है श्रिंक हो जाते हैं, डूब जाते हैं, ठीक है, और लैंडस्लाइड्स वगैरह आ जाती है, जैसे वेस्टर्न घाट हो गया, हिमालयन रीजन हो गया। तो क्यों कहा है कि हिमालयन रीजन में अनफेवरेबल है to lay down the railway tracks, ठीक है, क्यों? क्योंकि वहां पे लैंडस्लाइड फ्रीक्वेंट है, वहां पे अर्थक्वेक फ्रीक्वेंट है, तो उसके चलते क्या होगा, ठीक है, जैसे इधर देखो ये है, तो इस तरह से क्या है कि आप ऐसे रीजन में अगर मान लो रेलवे ट्रैक निकलता है तो लैंडस्लाइड आ जाएगी तो पूरा का पूरा रेलवे ट्रैक खत्म, खराब, ठीक। तो ये चैलेंजेस रहते हैं, shrinking of tracks in some stretches and landslides. Many passengers travel without tickets, ये एक सबसे बड़ी समस्या है, ठीक है। आधा देश जो है फ्री में घूम रहा है रेलवेज में, तो रेलवेज लॉस में चली जाएगी ना ऐसे में तो। और होता ही है कि आप कितना टीसी बेचारे जो है, तो मतलब हमने क्या करा है कि एक प्रॉपर पोस्ट बनाई है टिकट कलेक्टर की, कि जो क्या करते हैं, जो यही देखते हैं कि बिना टिकट के कौन घूम रहा है, समझ में आया? तो
Understand the seriousness of this problem कि एक डिफिकल्टी, एक चैलेंज ये है कि लोग बिना टिकट के घूम रहे हैं, ठीक है, बिना टिकट के घूम रहे हैं, many passengers travel without tickets. फिर क्या है, thefts and damaging of railway property has not yet stopped completely. This is again one of the major challenge. क्या कि जो रेलवे प्रॉपर्टी है ना, उसकी चोरी होना और उसको डैमेज करना, लोग इस चीज से बाज नहीं आते हैं, ठीक है। रेलवे प्रॉपर्टी में रेलवे ट्रैक से लगा के जो रेलवे टॉयलेट में मग रहता है वो तक चोरी करके ले जाते हैं लोग, ठीक। तो इस तरह से क्या है, थेफ्ट और डैमेजिंग ऑफ रेलवे प्रॉपर्टी, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है इंडियन रेलवेज के सामने। फाइन, ये एक डिफिकल्टी हो गई, ये एक चैलेंज हो गया। People stop trains, pull the chain unnecessarily and in this cause heavy damage to, uh, and this cause
causes heavy damage to railways. ये एक बड़ी समस्या है। कुछ लोग तो आउट ऑफ एक्साइटमेंट ही चेन खींच देते हैं। चेन कैसे खींच देते हैं कि यार ये चेन है क्या चीज, एक छोटी सी चेन से इतनी बड़ी ट्रेन कैसे रुक जाएगी, सोचा है कभी? खींच मत देना तो ये पुलिस पकड़ के ले जाएगी अब तुम्हें। तो इस तरह से क्या होता है, एक चैलेंज ये भी कि people stop trains, pull the chain unnecessarily. देखो बहुत कोई इमरजेंसी केस होता है ना, उसके लिए वो एक क्या दिया, हर, हर एक बोगी में आपको क्या दिया गया है, एक इमरजेंसी सपोर्ट सिस्टम दिया गया है कि चेन खींच देना। अब लोग क्या बोलते हैं कि भैया वो मैं बिस्किट का पैकेट लेना भूल गया था इसलिए चेन खींच दी, बहुत मारती है पुलिस फिर, पता है। तो इस तरह से क्या है, इस तरह से आपको ये भी चीज समझना होगा, ये भी एक चैलेंज है कि people are not aware of their, uh, activities. वो चेन खींच देना, अननेसेसरी डिलेज होते हैं, उससे लॉस कैसे होता है ना, ट्रेन लेट चलती है, ठीक। अब इतने लोग बैठे हैं, हजा-, हजारों लोग, अगर सब ट्रेन की चेन खींचेंगे अपने अपने काम के हिसाब से तो डिलेज कितने होंगे, समझ में आया। तो इसीलिए प्रोविजन है कि आप जस्टिफाई करो आपने चेन क्यों खींची है। People stop the train, pull the chain unnecessarily and this cause heavy damage to railway, late होती है ट्रेन, समझ में आया। तो these are some of the challenges, these are some of the challenges faced by railways, ठीक। और पॉपुलेशन भी एक बहुत बड़ा समस्या है। देखो फैसिलिटीज बहुत अच्छी है इंडिया में, अगर आप देखेंगे तो इंडिया में रिलेटिवली आप क्या कर रहे हैं कि डेवलपमेंटल साइड पर जब देखोगे तो गवर्नमेंट इज ट्राइंग कि फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाए। समस्या लेकिन ये आ जाती है कि फैसिलिटीज प्रोवाइड करोगे तो कितनों को करोगे, पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, ठीक है, पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है और कम पैसे में अच्छी फैसिलिटी प्रोवाइड करने में ये दिक्कत हो जाती है, ठीक है, ये दिक्कत हो जाती है क्या कि कम पैसे में सभी, जैसे अगर आप देखेंगे तो फिर क्या हो जाता है कि मासेस जो है वो उमड़ पड़ती है और वो उस पूरे के पूरे सिस्टम को क्या कर देती है, बिगाड़ा देती है। तो इसके चलते एक चैलेंज ये भी आता है, क्या एक चैलेंज ये भी आता है कि, अ, जो पॉपुलेशन है कंट्री की वो रेलवेज की फंक्शनिंग को एक तरह से डिसरप्ट कर देती है। समझ में आया? So this was the story about railways. Land transportation में रोडवेज कंप्लीट हो गया, रेलवेज। एक और लैंड ट्रांसपोर्टेशन है पाइपलाइंस, जिसे हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। मैं उम्मीद करता हूं चीजें आपको यहां तक समझ में आई। अभी के लिए stay connected, keep learning, signing off with this together we can, we will. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Social School. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे pipelines as a means of transportation.
पिछले वीडियोस में हम लोगों ने means of transportation, specifically land transportation में रोडवेज को पढ़ा, रेलवेज को पढ़ा। रोडवेज के डिस्ट्रीब्यूशन को समझा, मतलब क्लासिफिकेशन को, रेलवेज को पढ़ा तो रेलवेज के डिस्ट्रीब्यूशन को, क्या चैलेंजेस रेलवेज फेस करता है, वो सारी चीजें पढ़ ली हमने। अब एक और means of transportation, specifically bracket में लैंड ट्रांसपोर्टेशन की अगर बात करें तो वो है pipelines. Pipelines as a means of transportation क्या है, कैसे है, उन सभी चीजों को हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। तो देखिए, आप सोच रहे होंगे काफी सारे लोग कि पाइपलाइन में कौन ट्रैवल करता है सर। तो देखो, पाइपलाइन ट्रैवलिंग का मतलब या फिर ट्रांसपोर्टेशन का मतलब, स्पेसिफिकली मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन की अगर बात करें तो ट्रांसपोर्टेशन का मतलब सिर्फ ये नहीं होता है कि लोगों का इधर से उधर जाना, सामान का भी इधर से उधर जाना ट्रांसपोर्टेशन ही होता है, ठीक है। तो और आज की स्थिति में आप पाइपलाइन में ट्रैवल नहीं कर रहे हो, लेकिन भविष्य में देख लेना कि आपको पाइपलाइन में ट्रैवल करवाया जाएगा, इधर से घुसोगे तो वही निकलोगे फिर सीधे उस एंड पे, ठीक है। अच्छा है ना कि बीच में कोई डिस्ट्रप्शन नहीं, कोई ट्रैफिक नहीं है। तो फॉर एग्जाम्पल जैसे बोरिंग कंपनी हो गया, फॉर एग्जाम्पल जैसे हाइपरलूप वगैरह जब डेवलप हो जाएंगे, बहुत नॉर्मल हो जाएगी चीजें, तो हम पाइपलाइन में ही ट्रैवल कर रहे होंगे, ठीक। तो अभी जो हम बात कर रहे हैं वो बात कर रहे हैं किस चीज की, अभी बात कर रहे हैं मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन में पाइपलाइंस की। चलिए इसे समझते हैं। टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो लिंक से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, आपको वहां पर नोट्स मिल जाएंगे, कब कौन सा सेशन आने वाला है, वन टू वन कनेक्टेड रहेंगे, सारे अपडेट्स मिलते रहेंगे। साथ ही साथ Unacademy ऐप जरूर डाउनलोड कीजिए, यहाँ पे बहुत सारे एक्साइटिंग फीचर्स है, जैसे स्पेशल क्लास होती है, ठीक है, क्विज होती है, टेस्ट होते हैं, बहुत सारे स्कॉलरशिप एग्जाम्स होते हैं और ओपन हाउस सेशन भी होता है जहां पे हम बातचीत कर पाते हैं। तो ये सारे फीचर्स जो हैं आप फॉर फ्री क्या कर सकते हैं, एक्सप्लोर कर सकते हैं using the code D I G R A J DIGRAJ, ठीक है। इस कोड का इस्तेमाल करिए और ये सारे फीचर्स को आप एक्सप्लोर कर सकते हैं एब्सोल्युटली फॉर फ्री। अब पाइपलाइंस की अगर बात करें तो it is considered as the new means of transportation. Again transportation में सिर्फ इंसानों का मूवमेंट नहीं, सामान का मूवमेंट भी। पहले सामान कैसे मूव होता था, तो जैसे new found means of transportation क्यों लिखा है, क्योंकि पाइपलाइन से ट्रांसपोर्ट करना चीजों को ये न्यूली इमर्ज्ड आइडियाज है। जैसे अगर आप देखेंगे एंशिएंट टाइम से क्या होता था, एंशिएंट टाइम से जैसे आप देखोगे तो लोग समुद्र के रास्ते चले जाते थे, जमीन के रास्ते सबसे पहले जाते थे, ठीक। एयरवेज भी रिलेटिवली क्या है, न्यू मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है, ठीक है। तो जैसे अगर आप यहां देखेंगे तो उन सभी के कंपैरिजन में ट्रांसपोर्टेशन में पाइपलाइंस का आना भी एक new found means of transportation की कैटेगरी में आएगा, ठीक है। अब pipeline as a means of transportation अगर नजर दौड़ाई जाए इस चीज पे, तो in the past these were used to transport water to cities and industries. पहले सिर्फ वाटर जो था, पानी जो था, तो पानी को पाइपलाइन की मदद से पहुंचाया जाता था। दिखती बात थी कि नदी कहीं बहुत दूर है, तालाब कहीं बहुत दूर है, तो वहां से लोगों के घर तक पानी कैसे आएगा। पहले तो जब पाइपलाइन नहीं थे लोग घर खुद जाते थे तालाब तक। फिर क्या है, फिर टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन से हमने गड़ा के लिए आए पाइपलाइन को जमीन के नीचे नीचे, जमीन के ऊपर किसी भी तरह से, और लोगों के घरों तक पानी पहुंचा दिया, ठीक है। ये बहुत अच्छी बात है। इंडस्ट्रीज और सिटीज तक हमने पहले पाइपलाइन का इस्तेमाल जो किया पास्ट टाइम में, वो वाटर ट्रांसपोर्ट के लिए किया था, ठीक है, वाटर को ट्रांसपोर्ट करने के लिए किया था। फिर क्या हो गया, now these are used for transporting crude oil, petroleum products and natural gas fields to refineries and fertilizers, ठीक है। अब क्या हो रहा है, लेकिन अब पाइपलाइंस को
और भी मल्टीपर्पज के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, जैसे क्रूड ऑयल जो होता है, मतलब जहां पे ड्रिलिंग हो रही है ऑयल की और रिफाइनरी कहीं दूर है तो टैंकर में भर भर के ले जाओगे, बार बार ट्रक में लोड करो अनलोड करो। बेहतरीन क्या है कि जहां पे रिफाइनरी है वहां तक सीधे पाइपलाइन के थ्रू क्या कर दो, उस क्रूड ऑयल को पहुंचा दो। समझ आ रही चीजें? तो इस तरह से अब क्या हो रहा है, अब पाइपलाइन का इस्तेमाल क्रूड ऑयल को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करने के लिए, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हो गए, नेचुरल गैस हो गया, तो नेचुरल गैस के लिए एचवीजे पाइपलाइन, ध्यान करो आपने वहां पे पढ़ के आया हो मिनरल्स एंड एनर्जी रिसोर्सेज वाले चैप्टर में, ठीक है। तो इस पर्पज से फ-, अ, क्या किया जाता है, पाइपलाइन का as a means of transportation इस्तेमाल किया जाता है। Fertiliser factories and big thermal power plant, तो कहां पहुंचाएंगे, तो जो रिफाइनरीज हो गई, फर्टिलाइजर फैक्ट्रीज हो गई जिन्हें नेचुरल गैस की रिक्वायरमेंट होती है, बड़े-बड़े थर्मल पावर प्लांट हो गए जिन्हें क्रूड ऑयल पेट्रोलियम की जरूरत होती है। तो अब इन जगह तक आप कैसे पहुंचाएंगे ये सारे प्रोडक्ट्स, ठीक है, मतलब रिफाइनरीज तक, फर्टिलाइजर फैक्ट्रीज तक, थर्मल पावर प्लांट तक आप, अ, पेट्रोलियम को, नेचुरल गैस को, क्योंकि पाइपलाइन के थ्रू पहुंचाया जा सकता है, तो कैसे पहुंचाओगे? इनफैक्ट अब जैसे अगर आप देखेंगे तो अब क्या होता है कि दिल्ली हो गया और भी कुछ बहुत सारे शहर हो गए, तो जहां पे क्या होता है जो, अ, एलपीजी गैस है तो वो घर तक आ रही है, और घर तक कैसे आ रही है, तो पाइपलाइन की मदद से आ रही है। तो ये भी ट्रांसपोर्टेशन ही है ना, ये भी एक ट्रांसपोर्टेशन है। तो इस तरह से पाइपलाइन का इस्तेमाल किया जा रहा है। Solid can also be transported through a pipeline when converted into slurry. अब सॉलिड जो होता है ना, सॉलिड मतलब क्या है कि जैसे फॉर एग्जांपल समझाता हूं मैं आपको, ठीक है, थोड़ा सा चीजों को रिकॉल करते चलना पीछे जाके, पीछे जाके इन द सेंस क्या है कि
आपने कहां पे पढ़ा था, आपने पढ़ा था मिनरल्स एंड एनर्जी रिसोर्सेज वाले चैप्टर में। कनेक्ट करो, देखो मैंने इसलिए वहां पे भी बताया था क्या कि यहां पे जैसे देखोगे कुद्रेमुख माइन है, पास में मारमा गांव पोर्ट है, ठीक है। तो कुद्रेमुख माइन से जितना भी आयरन ओर निकलता है उस पूरे आयरन ओर को क्या कर दिया जाता है, एक्सपोर्ट के पर्पज से मारमा गांव पोर्ट तक पहुंचा दिया जाता है। तो कैसे पहुंचाया जाता है, तो थ्रू पाइपलाइन पहुंचाया जाता है। तो पाइपलाइन आप नहीं गए, आपने आपका ट्रैक्टर भी नहीं पहुंचाया, ट्रॉली भी नहीं पहुंचाई, ट्रक भी नहीं पहुंचाया, सामान पहुंच गया। कैसे? पाइपलाइन की मदद से। तो सॉलिड जो है ना, अब आयरन ओर क्या है, सॉलिड है, खींच के मारोगे लगेगी जोर से, लेकिन उसको आप पाइपलाइन में कैसे ट्रांसपोर्ट करोगे, तो आप स्लरी में कन्वर्ट कर देते हो। स्लरी समझते हो, ये मनी हाइस्ट देखिए, वो स्लरी बना के पहुंचाते हैं ना सामान। तो वैसे ही क्या है ये, वैसे ही अगर आप जैसे देखेंगे तो सॉलिड जो है, तो सॉलिड को भी हम क्या कर देते हैं, सॉलिड को भी पाइपलाइन के थ्रू ट्रांसपोर्ट करवा सकते हैं by converting it into slurry. Slurry मतलब एक तरह का सेमी लिक्विड टाइप पानी मिला के सॉलिड को जाने दो। अब इसमें क्या है, तो आयरन ओर वगैरह पहुंचा सकते हैं, जो चीजें खराब ना हो पानी से उन्हें, ठीक है। तो पाइपलाइन जो है तो क्या कह सकते हैं, इमर्जिंग मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन के लिए इस्तेमाल की जा रही है, मेनली फॉर ट्रांसपोर्टिंग गुड्स, ठीक है, प्रोडक्ट्स हो गए अलग अलग। अब पाइपलाइन जो है ना, तो पाइपलाइंस का इनिशियल कॉस्ट ऑफ एस्टेब्लिशमेंट जो होता है वो हाई होता है। अब अगर हम कॉस्ट, कॉस्ट इफेक्टिव बात करें चीजों की, तो जैसे रोड ट्रांसपोर्टेशन क्या रिलेटिवली हर चीज में सस्ता है, लेकिन पाइपलाइन का, पाइपलाइन के थ्रू चीजों को ट्रांसपोर्ट करना इनिशियल कॉस्ट जो है, इनिशियल कॉस्ट ऑफ एस्टेब्लिशमेंट जो है हाई है। मतलब आप पाइप्स लाएंगे बड़े बड़े, ठीक है, ठीक है, रीजनल लैंग्वेज में से क्या कहा जाता है, बम्बा, ठीक है, तो बड़ा सा बम्बा आप क्या करोगे, दबाओगे, फाइन। अब उसमें क्या होगा, उसमें आप जैसे इस, आ, ऐसा भी नहीं कि, कि इतना बस इतना दस फीट, दस फीट में या फिर दस मीटर में आपको खत्म कर देना है, वो तो आपको एक डेस्टिनेशन से दूसरी डेस्टिनेशन तक पूरी कनेक्टिविटी डेवलप करना पड़ेगी। बहुत तोड़ा फोड़ी होगी, रोड खुदेंगे, ठीक है, ये पाइप्स को क्या करेंगे, अंडरग्राउंड आप ले जा रहे हो तो दबाओगे, सारी चीजें करोगे, तो उसमें इनिशियल कॉस्ट ऑफ एस्टैब्लिशमेंट जो होता है पाइपलाइंस में वो हाई होता है, ठीक, लेकिन सब्सिक्वेंट रनिंग कॉस्ट जो होता है ना वो मिनिमल हो जाता है, बहुत कम हो जाता है। इसका एक एग्जाम्पल देता हूं मैं आपको। आपने कोई सा भी दूसरा मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन उठाओ, जैसे आपने रोडवेज उठाया, रेलवेज उठाया, तो रोडवेज में क्या आपको वो ट्रक की, जैसे ट्रक से आप चीजों को पहुंचा रहे हो तो उसकी सर्विसिंग, उसके ड्राइवर का खर्चा, कहीं एक्सीडेंट हो गया, कहीं ड्राइवर ने ट्रक पलटा दिया है, बड़ी समस्याएं हैं, ठीक है। तो क्या होता है, रनिंग कॉस्ट जो रहता है ना दूसरे मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन में हाई रहता है, रनिंग कॉस्ट आता ही आता है। रेलवेज भी है तो रेलवेज में भी क्या सत्रह समस्याएं हैं, बिना टिकट के घूम रहे लोग, रनिंग कॉस्ट बहुत हाई आता है। फिर साथ में क्या होता है, ट्रांसशिपमेंट लॉसेज और डिलेज भी होते हैं दूसरे मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन में। जैसे वही डिलेज कैसा हो रहा है कि मान लो कहीं पुलिस वाले ने किसी ट्रक को रोक लिया है, चेकिंग चल रही है, कहीं एक्सीडेंट हो गया है, कहीं क्या कह रहे हैं कि ट्रक जो है तो ट्रक ड्राइवर जो है तो उसको कुछ काम ध्यान आ गया तो वो कुछ दिनों के लिए छुट्टी पे चले गया तो आपका सामान वहीं रुक गया। सत्रह समस्याएं हैं, ठीक है। तो ट्रांसशिपमेंट लॉसेज और डिलेज भी होते हैं अदर मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन में। लेकिन अगर pipeline as a means of transportation के एडवांटेजेस पूछे जाए ना तो ध्यान रखना, एडवांटेजेस में आप ये बता देना कि initial cost of establishment high होता है, मान रहे हैं, लेकिन जो सब्सिक्वेंट रनिंग कॉस्ट होता है वो मिनिमल होता है। इसमें कोई ट्रांसशिपमेंट लॉसेज नहीं होता है, एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने में कोई लॉस नहीं होता है। अगर आपने इधर से क्या किया है, अगर आपने मान लीजिए सौ क्विंटल का आपने स्लरी इसमें इधर से इनपुट दिया है इस एंड पे, तो उधर सौ क्विंटल ही निकलेगा, बीच में कहीं रुकेगा नहीं, ठीक है, वो चीज रहती है। कोई डिलेज नहीं होते हैं, डिलेज नहीं होते इन द सेंस कि कोई बीच में ट्रैफिक वाला नहीं है यहाँ पे कि ट्रैफिक लग जाएगा तो आपका सामान पाइपलाइन के अंदर ही रुक जाएगा, ठीक है, किसी प्रकार से कोई एक्सीडेंट और ये वो सारी समस्याओं, मतलब इन सारी समस्याओं से आप मुक्त हो, समझ में आया, इन सारी समस्याओं से मुक्त हो। इधर से डालोगे ना तो वो उधर ही निकलेगा उस एंड पे। Pipelines as a means of transportation में ये एक एडवांटेज है, ठीक है, ये एक एडवांटेज है, ध्यान रखना। अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो what are the important networks of pipeline transportation. हाँ जी, कुछ बच्चों का मुझे इनपुट मिला था सर ये याद नहीं होते हैं, एक ये और एक वाटरवेज वाला। चलो कोशिश करते हैं, देखो कैसे याद नहीं होते हैं। ये वाला मैप देखा आपने बुक में, ये वाला मैप है, तो इसमें आपको क्या दिया गया है, एक इंपॉर्टेंट कंट्री का जो सबसे इंपॉर्टेंट पाइपलाइन नेटवर्क है कौन सा है, एच वी जे जो है, तो हजीरा, विजयपुर और जगदीशपुर जो है इसके बारे में बताया गया। हजीरा, विजयपुर, जगदीशपुर, ये वाली पाइपलाइन के बारे में बताया गया है, ठीक है। तो नेचुरल गैस वगैरह को ट्रांसपोर्ट करने के लिए पाइपलाइन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। कंट्री में आपको तीन important network of pipeline transportation बताए गए हैं। सुनो मेरी बात, ऐसा नहीं कि इससे क्वेश्चन आएगा ही आएगा, याद ही करके जाओ, एकदम रट के जाओ, लेकिन छोड़ के भी क्यों जाए, आ जाए तो ठीक है, छोड़ के भी क्यों जाए, अगर आ गया तो, तो उस पर्सपेक्टिव से एक ड्रोन आई पर्सपेक्टिव जो है ना, मतलब ड्रोन आई अप्रोच जो है वो आपको रखना पड़ेगा, समझ में आया। तो अपर आसाम टू कानपुर, अब रिलेट करो, कनेक्ट करो, याद करो, रटो मत, समझो चीजों को। क्या हो रहा है कि आपने पढ़ा था मिनरल्स एंड एनर्जी रिसोर्सेज में कि ऑयल फील्ड्स की अगर हम बात करें तो सबसे पहली ऑयल जो ऑयल फील्ड थी सबसे पुरानी वो दिग्बोई आसाम में है। अब यहाँ पुरानी ऑयल फील्ड है तो यहाँ से दिग्बोई से, दिग्बोई के अलावा भी जैसे आप देखोगे तो नेचुरल गैस वगैरह के भी क्या है रिजर्व्स हैं यहाँ पे, ठीक है, तो नेचुरल गैस वगैरह के भी रिजर्व्स हैं। तो ये दिग्बोई हो गया, नहरकटिया हो गया, समझ में आ रहा है। तो ये सारे एरिया से जो नेचुरल गैस है, क्रूड ऑयल है, इसे ट्रांसपोर्ट तो करना पड़ेगा, इसे ट्रांसपोर्ट तो करना पड़ेगा। तो क्या होता है कि आसाम से कानपुर जो है, आसा, कानपुर का है उत्तर प्रदेश, आसाम से कानपुर तक का एक जो पहला आप क्या देख रहे हैं पाइपलाइन नेटवर्क है हमारे देश का, ठीक है सर, याद करें क्या, तो हाँ इसको ऐसे ध्यान रखो ना कि हाँ पहला जो है नॉर्थ ईस्ट में आसाम से कानपुर तक का हमारा क्या एक पाइपलाइन नेटवर्क है। फाइन, दिग्बोई ऑयल फील्ड से कनेक्ट करो कि हाँ क्योंकि नॉर्थ ईस्ट में ऑयल फील्ड है तो वहां से तो ट्रांसपोर्ट करना ही पड़ेगा। तो अब जब आप आसाम से निकलोगे कानपुर तक आओगे, ठीक है, कानपुर उत्तर प्रदेश तक आओगे, तो अब आपको क्या लगेगा, रास्ते में क्या पड़ेगा, रास्ते में आसाम पड़ेगा, आसाम की कैपिटल गुवाहाटी हो गया, ठीक है। तो इस तरह से वाया गुवाहाटी होते हुए आता है ये, ठीक है, वाया गुवाहाटी होते हुए ये पाइपलाइन आती है। और एक चीज और, इसमें मैंने एक गलती क्या कर दी कि बांग्लादेश निकाल दी, तो दूसरे के देश में क्यों जाएंगे, अपने देश से आएंगे ना, अपने देश से आएंगे। तो इस तरह से क्या है, ये ये वाली पाइपलाइन है देखो, ठीक है, दिग्बोई से आप ये देख रहे हैं गुवाहाटी से होता हुआ क्या बरूनी, ठीक है, कानपुर, ये हमारा कौन सा पाइपलाइन हो गया, बरूनी इलाहाबाद, इस तरह से, ठीक है। तो ये हमारा आ, कौन सा पाइपलाइन हो गया, पहला इंपॉर्टेंट अपर असम तो कानपुर वाला लाइन हो गया, समझ में आया ना। तो इलाहाबाद तक कानपुर तक यहां पे आपको कनेक्टिविटी देखने को मिलेगी और वाया गुवाहाटी, गुवाहाटी से होते हुए आता है ये, क्लियर हुआ। फिर दूसरा जो है, दूसरा पाइपलाइन जो है, और इनमें सबसे इंपॉर्टेंट पाइपलाइन ये है Hazira in Gujarat to Jagdishpur in Uttar Pradesh, ठीक है। तो ये हजीरा इन गुजरात, ठीक है, हजीरा विजयपुर, विजयपुर मध्य प्रदेश और जगदीशपुर उत्तर प्रदेश, ये जो पाइपलाइन है, तो ये पाइपलाइन इंडस्ट्रीज को सपोर्ट करती है कंट्री में। जो इंपॉर्टेंट एक पाइपलाइन है वो H V J natural gas pipeline है। और ये जो दोनों पाइपलाइन है तो क्रूड ऑयल के लिए जानी जाती है, क्रूड ऑयल के लिए जैसे आसाम से कानपुर वाली हो गई, और from Salaiya in Gujarat to Jalandhar in Punjab, Salaiya in Gujarat, ठीक है, ये Salaiya in Gujarat, Salaiya in Gujarat to, ठीक है, मथुरा होते हुए जाती है जलंधर पंजाब में, ये तीसरी पाइपलाइन है, ठीक है। तो तीन पाइपलाइन आपको ध्यान रखना है, पहली आसाम हो गई, अब दूसरी जो दो है गुजरात से है। तो अब यहां पे भी याद रखने का क्या तरीका है, अब आपको पता है क्या कि गुजरात वाला रीजन है, तो यहां पे कालोर हो गया, अंकलेश्वर हो गया, ये क्या है, ये क्रूड ऑयल रिजर्व्स है, कालोल, अंकलेश्वर, फिर मुंबई हाई बेसिन वगैरह, खैर ये तो क्या है ऑफशोर ड्रिलिंग सेंटर्स है। लेकिन अगर हम देखें तो गुजरात में क्या हो गया, कालोल हो गया, अंकलेश्वर हो गया, तो ये इंपॉर्टेंट क्या है, ये important crude oil producing areas हैं। यहां से आप देखेंगे अब जो प्रोड्यूस हुआ तो उसको सप्लाई भी करना पड़ेगा ना, तो गुजरात में से ही क्या निकलती है, एक पाइपलाइन जो निकलती है तो हजीरा विजयपुर जगदीशपुर निकलती है, ये हो गया, ठीक है। अब ये हजीरा विजयपुर जगदीशपुर जा रही है तो ये विजयपुर कोटा सहारनपुर बाबराला यहां से होते हुए निकल रही है। अब ये सारे नाम याद रखना है क्या, नहीं, लेकिन एक रेफरेंस के लिए ध्यान रख लेना कि हाँ कि विजयपुर से जगदीशपुर तक जाती है तो रास्ते में क्या पड़ जाएगा, उसे कोटा पड़ जाएगा, ठीक है, शाहजहांपुर, शाहजहांपुर पड़ जाएगा, ये सारे बाबराला पड़ जाएगा, ये सारे पार्ट्स आ जाएंगे। कनेक्ट हुआ। फिर अगर आप बात करते हैं किस चीज की, फिर जो बीच में जो पाइपलाइन लिखी है from Salaiya in Gujarat to Jalandhar in Punjab, तो अगेन गुजरात से जा रही है। अब ये वाली क्या है, तो अब आपको पता है कि दिल्ली में बहुत ज्यादा जरूरत है, क्यों, क्योंकि इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट ये सारा सब कुछ है। तो यहां पे आप जैसे देखेंगे ये एक जो पाइपलाइन है हमारा, ये कौन सा है, सलैया इन गुजरात, तो ये मथुरा होते हुए कहा जाती है, जलंधर पंजाब तक जाती है, ठीक है। तो क्या हो गया,
वीरमगाम, मथुरा, दिल्ली, सोनीपत इधर से होते हुए जाती है। तो ये ये वाला जो एक्सटेंशन दिखाया गया है ना, ये वाला एक्सटेंशन, ठीक है, ये वाला एक्सटेंशन इस पाइपलाइन का ये Salaiya in Gujarat to Jalandhar in Punjab वाली पाइपलाइन का है। समझ में आया? सोनीपत, दिल्ली, ये मथुरा, ये वाला जो एरिया है ये कनेक्ट करती है सेकंड वाली पाइपलाइन। तो तीन पाइपलाइन जो है, तीन इंपॉर्टेंट नेटवर्क ऑफ पाइपलाइन हमारी कंट्री के ये थे, मैंने आपको समझाया। उम्मीद करता हूं चीजें कनेक्ट हो पाई है। क्लियर हुआ? बताना कमेंट सेक्शन में। नेक्स्ट वीडियो में अब हम क्या करेंगे, लैंड ट्रांसपोर्टेशन कंप्लीट हो गया हमारा, अब water transportation, another means of transportation में वाटर ट्रांसपोर्टेशन को हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। क्लियर? तो अभी के लिए साइन ऑफ करते हैं। Correct, stay connected, keep learning, signing off with this together we can, we will. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.
Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Social School. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे वाटरवेज के बारे में। What do you understand by waterways? Means of transportation की बात कर रहे हैं तो मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन में लैंड ट्रांसपोर्टेशन में आप क्या-क्या पढ़ चुके हो अभी तक के वीडियोस में, कनेक्ट करते चलो तो चीजें याद रहेगी। रोडवेज के बारे में पढ़ा, रेलवेज के बारे में पढ़ा, पाइपलाइंस के बारे में पढ़ा, लैंड ट्रांसपोर्टेशन कंप्लीट। अब हम अनदर मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन की अगर बात करते हैं तो वो है वाटरवेज। वाटरवेज क्या है, किस तरह से वाटरवेज एक इंपॉर्टेंट मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, इसके क्या एडवांटेजेस है। जैसे नेशनल हाईवेज के बारे में आपने सुना है, वैसे नेशनल वाटरवेज भी है। कौन कौन से वाटरवेज हैं, ये सारी चीजें हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, जानने वाले हैं, समझने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, मैं ये चीज बताऊं उससे पहले एक इंपॉर्टेंट पार्ट ये है कि आप टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी जहां पर आपको नोट्स वगैरह मिल जाएंगे। ठीक है, कौन सा सेशन आने वाला है उस चीज पे अपडेट मिल जाएंगी। साथ ही साथ Unacademy ऐप जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा, तो वहां पर स्पेशल क्लासेस होती हैं, क्विज होता है और भी मल्टीपल फीचर्स हैं, जैसे ओपन हाउस सेशन में हम बातचीत कर सकते हैं। तो ये सारे फीचर्स आप क्या कर सकते हैं, एक्सप्लोर कर सकते हैं using the code D I G R H Digraj. ठीक है, तो explore all these features for free using the code Digraj. अब अगर हम आगे बढ़े तो यहां पे आपके सामने कहानी है वाटरवेज की। India, India is considered as one of the seafaring country. Seafaring country, seafaring मतलब क्या होता है, मल्लाह के लिए यूज किया जाता है शब्द, मतलब जो the person who use to travel through the sea routes very often, ठीक है, तो उसे हम क्या कहते हैं, सी फेयरिंग कहते हैं। तो उस तरह से इंडिया की अगर हम बात करें ना, तो हमारा समुद्र के साथ में रिश्ता छोटा मोटा नहीं है। ठीक है, अगर जैसे आप बात करेंगे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में भी, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में जैसे अगर देखेंगे तो जो दूसरी कंट्रीज है उनकी अपेक्षाकृत India is the country having the longest coast line in the Indian subcontinent. Indian subcontinent में सबसे बड़ी कोस्ट लाइन अगर किसी देश की है तो वो इंडिया की है। अब इतनी बड़ी कोस्ट लाइन है तो उसका अचार नहीं डालते हम, ये हमें सी रूट्स के थ्रू कनेक्ट करवाती है। ठीक है, ये तो क्या हो गया, ये तो सी रूट्स की बात हो गई। उसके अलावा भी जैसे अगर आप देखोगे तो उसके अलावा हमारे देश के अंदर इतनी सारी नदियां हैं, इतनी सारी नदियां हैं, उन नदियों के ऊपर क्या होता है, मतलब जैसे आप कहेंगे तो क्या हो गया, एक तो सी सी कनेक्टिविटी होगी सी रूट्स के थ्रू, दूसरा क्या है इंटरनली भी क्या है वाटरवेज जो है वो डेवलप्ड है। ठीक है, तो डोमेस्टिक वाटरवेज की जो हम बात करते हैं तो डोमेस्टिक वाटरवेज भी हमारी कंट्री में डेवलप्ड है नेशनल वाटरवेज के नाम से, वो भी पढ़ेंगे। इस सेंस में
India is considered as a seafaring country. समझ में आया? तो its seamen sailed far and near the scaring and spreading Indian commerce and culture. ठीक, तो सी फेयरिंग वो जो समुद्र के रास्ते हम बहुत हद तक जुड़े हुए, कैसे? क्योंकि जो हमारे क्या है, जो हमारे सीमैन है, जो हमारे सेलर्स हैं, तो they travelled far and near, दूर दूर तक आप जैसे देखेंगे तो सी रूट्स के थ्रू कनेक्टिविटी आपको देखने को मिलती है। And this makes India a seafaring country. तो what makes India seafaring country, तो आप ये पॉइंट लिखेंगे कि सी रूट कनेक्टिविटी हमारी बेहतरीन है, ठीक है, हमारे सीमेंस जो है they sailed far and near the scaring and spreading the idea of commerce and culture from India. समझ में आया? ये चीज हो गई है। अब अगर वाटरवेज की बात करें तो waterways is considered as the cheapest means of transportation. ये बन गया question, which means of transportation is considered as the cheapest means of transportation? Waterways. जी हाँ, आप लोगों को ऐसा लग रहा है सर ये कैसे हो सकता है, हम तो लैंड ट्रांसपोर्टेशन की बात कर रहे थे अभी, तो लैंड ट्रांसपोर्टेशन में भी रोडवेज जो है ना, तो शॉर्ट डिस्टेंस पे वो थोड़ा सा आपको क्या लगता है, शॉर्ट डिस्टेंस पे वो इकोनॉमिकल होता है, ठीक है। लेकिन अगर बात की जाए in general cheapest means of transportation कौन सा है, तो वो है वाटरवेज। और इसी कारण से आप क्या देखेंगे, इसी कारण से आप जैसे देखेंगे तो जो ह्यूज अमाउंट में सामान एक जगह से दूसरी जगह, एक जगह से दूसरी जगह का मतलब ये नहीं कि आपके सिटी से बाजू वाली सिटी की बात कर रहे हैं, ठीक है, मतलब एक देश से दूसरे देश, यूएसए से जो सामान आता है, तो आपने इकोनॉमिक्स में पढ़ा था ना क्या, ग्लोबलाइजेशन में इंटरकनेक्टिविटी, अब यहां कनेक्ट करो, ठीक है, तो इंटरकनेक्टिविटी के लिए टेक्नोलॉजिकल इंप्रूवमेंट बहुत जरूरी था, तो जो कार्गोज वगैरह बने, ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन में कार्गोज का इस्तेमाल किया जा, जाने लगा, तो कार्गोज तैर के नहीं आते ऐसे समुद्र में छोड़ नहीं देते आपकी जाओ इंडिया पहुंच जाना। क्या होता है, बड़े बड़े जो पानी के जहाज होते हैं ना, उसमें आप क्या कर सकते हो, उसमें आप बहुत सारा सामान रख के एक साथ एक जगह से दूसरी जगह, एक देश से दूसरे देश पहुंचा सकते हो वाया, वाया सी रूट, ठीक है। और वो क्या पड़ता है, जब इतना सारा सामान आप एक शिप के थ्रू लाते हैं तो वो सस्ता बैठता है। आप उसे अगर किसी भी दूसरे मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन से उतना, उतना बल्क में सामान पहुंचाने की कोशिश करोगे तो महंगा ही पड़ेगा, चाहे वो लैंड ट्रांसपोर्टेशन हो चाहे वो एयर ट्रांसपोर्टेशन हो। लैंड ट्रांसपोर्टेशन में ट्रक कितना बड़ा बनाओगे, एक लिमिटेशन रहेगी, रोड के साइज के हिसाब से ही बनाना पड़ेगा ट्रक भी। लेकिन सी रूट के थ्रू जब ट्रांसपोर्टेशन किया जाता है गुड्स का, तो आप ह्यूज अमाउंट में बल्क में जितना एक कह सकते हैं कि पूरे के पूरे मार्केट, छोटे छोटे जो शहर में मार्केट नहीं होता, जितना एक शहर के मार्केट में सामान होता है उतना पूरा सामान एक बार में ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है। And this makes waterways the cheapest means of transportation, ठीक है। हैवी और बल्कि गुड्स के लिए चीपेस्ट मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है, क्योंकि दूसरे मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन आप सोचो कि एयरवेज से पहुंचा देंगे कुछ हैवी और बल्कि गुड, तो आपका कह सकते हैं एरोप्लेन ही नीचे आ जाएगा। समझ में आया? तो उस कंटेक्स्ट में cheap, चीपेस्ट मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है for heavy and bulky goods. क्या? Waterways. Waterways is the cheapest means of transportation. It is a fuel efficient and environment friendly mode of transportation. Waterways की अगर हम बात करते हैं तो वाटरवेज क्या है? फ्यूल एफिशिएंट है, एनवायरमेंट फ्रेंडली है। फ्यूल एफिशिएंट ऐसे है क्योंकि क्या होता है कि वाटरवेज
As a means of transportation जब ऑपरेट करता है ना तो उसे बॉयंसी फोर्स जो है समुद्र का वो मदद कर देता है। ठीक, चप्पू से नाव चल जाती है तो उसमें तो आप क्या देख रहे हो, आप उसमें फ्यूल लग ही नहीं रहा है। ठीक है, अब ये नहीं बोल रहा कि बड़े बड़े समुद्र में जो जहाज है वो भी चप्पू से चलेंगे, लेकिन मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं। तो इस तरह से क्या हो रहा है कि फ्यूल एफिशिएंट है, दूसरे मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन की अपेक्षाकृत वाटरवेज में आपको कल कम फ्यूल की खपत होती है। साथ ही साथ क्या environment friendly means of transportation भी है। एनवायरमेंट फ्रेंडली ऐसा है कि एनवायरमेंट फ्रेंडली कैसा है, जैसे दूसरे जब क्योंकि फ्यूल ज्यादा खाएंगे दूसरे मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन तो ज्यादा पॉल्यूटेंट्स भी रिलीज करेंगे, लेकिन क्योंकि ये फ्यूल एफिशिएंट है, फ्यूल कम खा रहा है, तो यहाँ पे एनवायरमेंट फ्रेंडली भी रहेगा। फाइन। और जैसे अगर आप देखेंगे भी ना क्या हो रहा है कि अब हमारा कल्चर हमें बताता है क्या कि आजकल से नहीं, हमारे जैसे अगर आप वो देखेंगे, क्या देखेंगे, हमारे ग्रंथ देखेंगे तो उसमें भी आपको देखने को मिल रहा है कि लोग ट्रांसपोर्टेशन के लिए क्या करते थे, नाव का इस्तेमाल करते थे। अब जब वो नाव चल रही है, नदी पार कर रहे हैं आप, तो जब केवट क्या करता है भगवान श्री राम को नाव से पार उतरवाता है, तो वो क्या है, वो फ्यूल एफिशिएंट एनवायरमेंट फ्रेंडली ना एक तरह से। वहां पे ऐसा थोड़ी ना कि डीजल के बिना नाव नहीं चली थी, आज चीजें बदल गई है, लेकिन मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूं, समझ में आया। तो इस तरह से वाटरवेज जो है, वाटरवेज एक इंपॉर्टेंट मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन की कैटेगरी में आता है, जो कि चीपेस्ट है, ठीक है, for heavy and bulky goods, जो कि क्या है, फ्यूल एफिशिएंट है, एनवायरमेंट फ्रेंडली है। Is that clear? यहां तक चीज समझ में आई? तो India has inland navigation waterways of 14,500 kilometre. India का इनलैंड नेविगेशन की अगर हम बात करें, इनलैंड नेविगेशन मतलब क्या है कि अंदर अंदर जो हमारे देश के इनलैंड नेविगेशन ऑफ वाटरवेज की अगर बात करें तो 14,500 किलोमीटर लेंथ का है, ठीक। Out of these only 5685 are navigable by mechanised vessels, ठीक है। अब यहां पे दो चीजें मैं बता रहा हूं आपको, जैसे इंडिया के अंदर उन्होंने क्या कह दिया कि 14,000, ठीक है, 14,500 किलोमीटर का इनलैंड नेविगेशन रूट है, मतलब इतनी नदियां हैं कि टोटल अगर एक किलोमीटर मिला दोगे आप तो ये टोटल किलोमीटर कितना हो जाएगा, 14,500 हो जाएगा, ठीक है। तो ये टोटल किलोमीटर हो जाएगा आपका 14,500। लेकिन ये पूरे के पूरे वाटर मतलब इनलैंड नेविगेशन रूट पे आप हैवी वेसल्स नहीं चला सकते हो, मैकेनाइज्ड वेसल्स नहीं चला सकते हो। क्यों? क्योंकि कुछ नदियां छोटी है, वहां पे छोटे छोटे कह सकते हैं कि जो डुग्गे चलते हैं ना, नाव छोटी वाली जो चलती है चप्पू से, वही चला सकते हो, बड़े बड़े मैकेनाइज्ड वेसल्स नहीं चला सकते हो, ठीक। लेकिन क्या होता है, लेकिन अगर उसमें से भी अगर आप देखोगे तो 5685 किलोमीटर का रूट ऐसा है, 5085, 5865 है ना, हाँ, 5685 किलोमीटर का रूट ऐसा है जिसपे जिसपे हैवी मैकेनाइज्ड वेसल्स चल सकते हैं। हैवी मैकेनाइज्ड वेसल्स मतलब क्या है कि जिसमें आप बड़े बड़े कह सकते हैं बड़े बड़े बोट्स जो हैं वो चला सकते हैं। आप जहाज मत उतार देना, यहाँ पे हैवी मैकेनाइज्ड मतलब जो मैकेनिकली ऑपरेटेड रहते हैं वो वो कह सकते हैं शिप्स वगैरह, शिप्स या फिर कह लो बड़ी बोट्स हो गई, उन्हें आप क्या कर सकते हो, ट्रांसपोर्टेशन के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। तो इनका रूट भी बड़ा होगा, मतलब नदी भी गहरी होगी, नदी का बेड भी बड़ा होगा, नदी में पानी भी ज्यादा होगा, तभी मैकेनाइज्ड वेसल्स चल पा रहे हैं। तो जी हाँ, कौन से ऐसे नदी है, कौन से ऐसे वाटरवेज हैं, तो वो अब हम यहाँ पे सीखेंगे, ठीक है। और जहां पे ये मैकेनाइज्ड वेसल्स चल रहे होते हैं तो उन्हें क्या कहा जाता है, नेशनल वाटरवेज कहा जाता है। नेशनल वाटरवेज की एक मैं कहानी बता देता हूं, ठीक है, थोड़ी सी। ऐसा है कि हमारी कंट्री में ऑन रिकॉर्ड आप देखोगे तो 111 नेशनल वाटरवेज हैं, आप पांच ही पढ़ रहे हो। और ये 111 में से भी क्या है, 106 जो है 2016 में बने हैं। 2016 में क्या है, मतलब जो कह सकते हैं ना छोटे छोटे inland, inland waterway, waterways navigation channels जो थे, तो उनको नेशनल वाटरवे के नाम से फिर घोषित कर दिया गया। तो 2016 में गवर्नमेंट ने 106 नेशनल वाटरवेज को, अ, नामांकन करके बोलते हैं कि ये भी नेशनल वाटरवे आज से। लेकिन आप देखोगे तो पांच जो मेजर नेशनल वाटरवेज हैं वो पांच मेजर नेशनल वाटरवेज यहाँ पे दिए गए हैं आपको। तो national waterway number 1, national waterway number 2, national waterway number 3, national waterway number 4, national waterway number 5, ये पांचों को समझो। कुछ बच्चों ने मुझे बताया भी था क्या कि सर हमें इन्हें याद रखने में दिक्कत जाती है। चलो याद नहीं रखना है, आप विजुअलाइज करना मेरे साथ। आप कंट्री में मैंने आपसे पूछा नदी, रिवर बोला, सबसे पहले कौन सी रिवर ध्यान आएगी आपको? ईमानदारी से बताना, सबसे पहले आपको गंगा ध्यान आई, ठीक है, आई ना? तो सबसे पहले आपको गंगा ध्यान में आई तो उसको फर्स्ट बना दो। नेशनल वाटरवे नंबर 1 जो है वो गंगा रिवर पे है, ठीक है। We are just trying to connect the things कि जैसे याद हो जाए हमसे। नदी सबसे पहले गंगा ध्यान आती ना आपको, तो उसी तरह से हमने क्या कर दिया, नेशनल वाटरवे नंबर 1 किस पे बनाएंगे, गंगा पे बनाएंगे, ठीक है। तो the national waterway number 1 is on Ganga river between Allahabad and Haldia, ठीक है। तो इलाहाबाद एंड हल्दिया जो है, तो इलाहाबाद ये रहा आपका प्रयागराज, यहां से आप चले जाओ हल्दिया वेस्ट बंगाल तक, तो इलाहाबाद से हल्दिया तक नेशनल वाटरवे नंबर 1 है, नेशनल वाटरवे नंबर 1, ठीक। ये रहा आपका नेशनल वाटरवे नंबर 1, अ, 1620 किलोमीटर का है, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल, इन राज्यों से ये बहता हुआ आता है पानी, मतलब नदी जो है ना गंगा नदी, गंगा नदी के ऊपर चलेगा, क्या चलेगा, तो मैकेनाइज्ड बोट्स वगैरह जो हैवी वेसल्स जो है आपके वो यहाँ चल जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से क्या हो रहा है, इस तरह से नेशनल वाटरवे नंबर 1 आपको गंगा रिवर पे देखने को मिलता है। देखो ये मैप प्लॉटिंग पे नहीं आएगा, मैप प्लॉटिंग पे नहीं आएगा। आप बोलोगे सर आप प्लॉट करवा लेते, हम भी जरा प्लॉट कर लेंगे, छूट ना जाए। प्लॉट व्लॉट मत करो, लेकिन विजुअलाइज जरूर कर लो, ठीक है। ये नोट्स आपको मैं दे दूंगा वैसे तो, तो आप विजुअलाइजेशन के लिए चीजें आसान रहेगी, लेकिन विजुअलाइज करके रखना कि हाँ गंगा रिवर पे है, कहां से उत्तर प्रदेश से लगा के वेस्ट बंगाल तक नेशनल वाटरवे नंबर 1 है, तो इलाहाबाद से हल्दिया वेस्ट बंगाल तक नेशनल वाटरवे नंबर 1 हो गया, ठीक है। नेशनल वाटरवे नंबर 2, अब देखो क्या है, दूसरी रिवर क्या ध्यान आती है, तो दूसरी रिवर हो सकता है सबको अलग अलग ध्यान है, लेकिन मैं जो ध्यान दिलवा रहा हूं वो, तो आपने इंडिया के कह सकते हैं कि नदन पार्ट में अगर आप जिस देखोगे, ऐसे कर लो, नदन पार्ट में आपने क्या करा, पहली जो बड़ी रिवर थी वो गंगा आपको ध्यान नहीं थी, तो नेशनल वाटरवे नंबर 1 आपने यहां बना दिया, नेशनल वाटरवे नंबर 1 बना दिया। अब आ जाओ हमारे इंडिया के दूसरे पार्ट में, दूसरा पार्ट हो गया नॉर्थ ईस्ट हो गया और फिर साउथ हो गया, तो साउथ मतलब साउथ में भी आपको जो रिवर ध्यान आएगी वही आएगा। अब नॉर्थ ईस्ट में कौन सी रिवर ध्यान आती है आपको, ब्रह्मपुत्र आई ना, ईमानदारी से बताना, ब्रह्मपुत्र आई तो उसको सेकंड नंबर दे दो, ठीक है। तो सेकंड नंबर क्या हो जाएगा, नेशनल वाटरवे नंबर 2 जो है हमारा वो ब्रह्मपत-, ब्रह्मपुत्रा रिवर पे है, ठीक है, ब्रह्मपुत्रा रिवर पे, ब्रह्मपुत्रा रिवर पे नेशनल वाटरवे नंबर 2 है, ठीक। तो नेशनल क्या हो गया, नेशनल वाटरवे नंबर 2 जो है वो ब्रह्मपुत्रा रिवर पे है, कहां से कहां तक है, तो जैसे आप देखोगे सादिया टू धुबरी, ठीक है, सादिया टू धुबरी जो है तो असम, वेस्ट बंगाल, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, इन राज्यों से ब्रह्मपुत्रा बहते हुए जा रही है और इन राज्यों पे ये जो नेशनल वाटरवे नंबर 2 है ये इन रूट्स को कनेक्ट करता है, फाइन। और ब्रह्मपुत्रा जो है उसका बेड भी बहुत बड़ा है, बेड बहुत बड़ा है उस रिवर का, तो आराम से उसमें बड़े-बड़े मैकेनाइज्ड वेसल्स जो है वो चल सकते हैं। तो national number, national waterway number 2
891 किलोमीटर का, कहां से कहां तक, सादिया टू दुबरी, ठीक है, सादिया टू डुबरी ब्रह्मपुत्रा रिवर पे, ठीक है। तो यह आपका क्या हो गया, नेशनल वाटरवे नंबर 2 हो गया। कनेक्ट किया, याद रहेगा ना हमेशा। तो यहां पे आप जिसे देखेंगे the Brahmaputra river between Sadiya to Dhubri, तो ये दो तो याद हो गए होंगे, मैं गारंटी ले रहा हूं आपकी, ठीक है। दो मतलब याद क्या होगा, समझ में आ गए, हाँ ये गंगा पे, दूसरा ब्रह्मपुत्रा पे, इलाहाबाद से हल्दिया, सादिया टू डुबरी, ठीक है, ब्रह्मपुत्रा रिवर पे दूसरा था नेशनल वाटरवे नंबर 1 और 2 ध्यान हो गए। अब 3 की कहानी क्या है देखो, तो साउथ इंडिया छूट गया हमारा। अब साउथ इंडिया में आप सबको अलग अलग रिवर ध्यान आएगी, तो इसके लिए मैं जो ध्यान करवा रहा हूं वो ध्यान करना, ठीक है। साउथ इंडिया की अगर हम बात करें तो ये west coast canal in Kerala, ठीक है, तो अब यहाँ पे कोट्टापुरम, कोल्लम, ठीक है, उद्योग, उद्योग मंडल, ठीक है, उद्योग मंडल चंपकारा कैनाल्स 205 किलोमीटर का स्ट्रेच है। ये क्या है, तो बेसिकली आप जिसे देखेंगे तो जो बैकवाटर चैनल्स वगैरह है, ठीक है, यहां पे जो पूरा का पूरा आप जिसे देखेंगे तो ये क्या हो रहा है, केरला जो स्टेट है हमारा, ठीक है, केरला जो स्टेट है, तो केरला स्टेट में आपको वेस्ट कोस्ट कैनाल जो है, ठीक है, वेस्ट मतलब वेस्टर्न साइड हो गया ना हमारा, तो वेस्ट कोस्ट कैनाल पे आपको यहाँ पे क्या कोल्लम टू कोट्टापुरम जो है, तो ये बीच में कौन कौन से स्टॉप्स लेती है, वैसे चौराहे नहीं रहते कि आप मान लो क्या आप दिल्ली से कहाँ जा रहे हैं, दिल्ली से आप जा रहे हैं फॉर एग्जाम्पल मुंबई, तो बीच में आपको क्या पड़ जाएगा जयपुर वगैरह, इस तरह से आपकी बस रूट जाती है। तो वैसे ही क्या है कि वैसे जैसे अगर आप देखोगे तो वेस्ट कोस्ट कैनाल जो है तो कोट्टापुरम से कहां तक है, चंपकारा तक है, कोट्टापुरम से, ठीक है, चंपकारा, कोट्टापुरम कोल्लम उद्योग मंडल चंपकारा कैनल्स 205 किलोमीटर का स्ट्रेच है, ठीक। बेसिकली ये नाम सेकेंडरी चीज हो जाएगी याद रखने की कहां कहां जा रही है। बाकी आपको वेस्ट कोस्ट कैनाल ध्यान रखना है, वेस्ट कोस्ट कैनाल केरला में नेशनल वाटरवे नंबर 3 हो गया, ठीक है, नेशनल वाटरवे नंबर 3 हो गया। अब फोर्थ वाला जो प्लॉट करना है आपको, तो देखो फोर्थ वाला जो प्लॉट करना है तो ये आपने नॉर्थ और north east national waterway number 1 और 2 कर लिया। अब जो बचे तीन है वो तीनों के तीन साउथ इंडिया में है, बचे तीन जो है तो वो तीनों के तीनों साउथ इंडिया में आपको लगाना है। एक आपने वेस्ट कोस्ट कैनाल केरला, केरला वाला लगा लिया, ठीक है, केरला बोल रहा हूं मैं, केरला वाला लगा लिया। फिर अगला क्या है, फिर अगला जो है तो नेशनल वाटरवे नंबर 4 जो है ना, नेशनल वाटरवे नंबर 4 भी साउथ इंडिया में है। अब ये कहां पे है, तो साउथ इंडिया की कौन कौन सी रिवर्स रह गई है ध्यान करो। तो आप बोलोगे सर इंपॉर्टेंट रिवर गोदावरी और कृष्णा की तो बात ही नहीं करी आपने। तो गोदावरी और कृष्णा जो है ना, तो कुछ पार्ट जो है गोदावरी और कृष्णा का कवर करती है ये रिवर्स, मतलब नेशनल वाटर नंबर 4। और उसके बाद में काकीनाडा से पुडुचेरी तक, काकीनाडा से पुडुचेरी तक ये एक क्या है कोस्टल स्ट्रेच जो है, पूरा कोस्टल स्ट्रेच जो है वहां पे आपको नेशनल वाटरवे नंबर 4 देखने को मिल जाएगा। तो किस तरह का है नेशनल वाटरवे नंबर 4 देखो, तो नेशनल वाटरवे नंबर 4 को तीनों मैं आपको यहां पे समझा देता हूं। तो वेस्ट कोस्ट कैनाल केरला में आप यहां पे लगा दो, ठीक है, ये आपने लगा दिया उद्योग मंडलम, उद्योग मंडलम से आ, कोलम तक, ये हो गया। फिर उसके बाद में ये आपका नेशनल वाटरवे नंबर क्या हो गया, नेशनल वाटरवे नंबर 3 हो गया। अब 4 की जो बात कर रहे हैं ना, तो 4 में आपको ध्यान रखना होगा इंपॉर्टेंट रिवर गोदावरी और कृष्णा है, तो गोदावरी और कृष्णा का कुछ स्ट्रेच, इतना इतना स्ट्रेच, ठीक है, तो गोदावरी का स्ट्रेच, कृष्णा का स्ट्रेच, उसके बाद में क्या है काकीनाडा से पुडुचेरी तक का ये पूरा स्ट्रेच, काकीनाडा से पुडुचेरी तक का ये पूरा स्ट्रेच, ठीक है, इतना, ठीक है। तो ये जो है नेशनल वाटरवे नंबर क्या हो गया, नेशनल वाटरवे नंबर, इसका कलर और बदल दे क्या, ब्लू कलर से कर देता हूं। नेशनल वाटरवे नंबर में आपको
नेशनल वाटरवे नंबर 4, ठीक है। तो national waterway number 4 stretches of Godavari, stretches of Krishna and Kakinada to Puducherry, ठीक है। तो काकीनाडा टू पुडुचेरी, यहां पे पुडुचेरी, काकीनाडा टू पुडुचेरी, ये आपका national waterway number, national waterway number 4 हो गया। समझ में आई चीजें? नेशनल वाटरवे नंबर 4 हमने लगा लिया। साउथ इंडिया में 3 लगाना है, 2 तो हमने नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट में कर दिए, तो यहां पे आपका नेशनल वाटरवे नंबर 3 भी हो गया, 4 भी हो गया। अब नेशनल वाटरवे नंबर 5 की अगर बात करें तो नेशनल वाटरवे नंबर 5 भी साउथ इंडिया में ही है। ये कहां लगाओगे? तो देखो ये specified stretch of Godavari Krishna along with the Kakinada Puducherry stretch of canal, ठीक, किलोमीटर कितना है? 1700, 1078 किलोमीटर, फाइन। अब अगर हम नेशनल वाटरवे नंबर 5 की बात करें तो ये आपको इसी के ऊपर देखने को मिलेगा। ये मिटा नहीं रहा हूं क्योंकि वो विजुअलाइजेशन के लिए आसान रहेगा। तो specified stretches of river Brahmani along with Matai river, delta channel of Mahanadi and Brahmani river and the east coast canal, ठीक है। तो एक वेस्ट कोस्ट कैनाल हो गया, अब ईस्ट में लगाओगे तो ईस्ट कोस्ट कैनाल हो जाएगा, ठीक है। तो आप क्या कर रहे हैं यहाँ पे, तो जैसे ब्राह्मणी रिवर और उसके बाद में delta stretch of Mahanadi river, तो महानदी रिवर कहां आ रही है? देखो आपकी महानदी रिवर इधर से आती है, ये ये महानदी रिवर आती है उड़ीसा से, ठीक है, छत्तीसगढ़ से ओरिजिनेट होती है, उड़ीसा में बहते हुए आती है और यहाँ डेल्टा बनाती है ये, ठीक है। महानदी रिवर यहाँ डेल्टा बनाएगी आपका, ठीक है, महानदी रिवर यहाँ डेल्टा बनाती है ये ऐसा। तो ये कहां पे है? नेशनल वाटरवे नंबर 5 जो है तो वो ईस्ट कोस्ट पे है आपके, तो ध्यान रखना ये ईस्ट कोस्ट कैनाल हो गया, ईस्ट कोस्ट कैनाल हो गया। ब्राह्मणी रिवर जो है तो ब्राह्मणी रिवर का कुछ पार्ट हो गया, ब्राह्मणी रिवर का कुछ पार्ट हो गया, उसके बाद में मताई रिवर का, और ये डेल्टा चैनल जो है, ठीक है, तो ये पूरा का पूरा डेल्टा चैनल जो है ये आपको देखने को मिल जाएगा नेशनल वाटरवे नंबर 5 में, ठीक है। महानदी रिवर का जो डेल्टा बनता है वहां पे नेशनल वाटरवे नंबर 5 हो गया आपका, नेशनल वाटरवे नंबर 5 हो गया। बेसिकली आपको ध्यान क्या रखना है, चलो अब जरा एक बार में सारे पांचों के पांचों नेशनल वाटरवेज को याद कर लेते हैं। गंगा रिवर पे पहला है, ठीक है, गंगा रिवर और ब्रह्मपुत्र रिवर पे पहला और दूसरा, ये ध्यान रहेगा आपको हमेशा। इलाहाबाद से हल्दिया, सादिया टू धुबरी, ये आपका नेशनल वाटर नंबर 1 और 2 हो गया। 3 4 5 जो है साउथ इंडिया में तीनों लगाना है। 3 से स्टार्ट करते हैं, नीचे से ऊपर चलेंगे, ठीक है। तो पहला वेस्ट कोस्ट कैनाल केरला हो गया, ठीक है, तो नेशनल वाटरवे नंबर 3 वेस्ट कोस्ट कैनाल केरला हो गया। नेशनल वाटरवे नंबर 4 जो है तो वो आपका कहां जाएगा, स्ट्रेचेस ऑफ गोदावरी और कृष्णा रिवर, बड़ी बड़ी रिवर तो वही है, stretches of Godavari and Krishna river, उसके बाद में काकीनाडा से पुडुचेरी तक का एक स्ट्रेच हो गया, नेशनल वाटरवे नंबर 4 हो गया। और नेशनल वाटरवे नंबर 5 की अगर बात करें तो delta stretch of Mahanadi river लिख देना, ठीक है, फिर ब्राह्मणी रिवर, माताई रिवर के स्ट्रेचेस पे आपको नेशनल वाटरवे नंबर क्या देखने को मिल जाएगा, 5 देखने को मिल जाएगा। ये पूरी कहानी है नेशनल वाटरवेज की, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं आपको waterways as a means of transportation समझ में आया। अभी खत्म नहीं हुआ वीडियो, ठीक है। Waterways as a means of transportation समझ में आया, उसकी इंपॉर्टेंस समझ में आई, चीपेस्ट है, ठीक है, एक एनवायरमेंट फ्रेंडली है, और ये सारे ब्ला ब्ला वाले पॉइंट्स, फाइन। उसके बाद में अब बात करें तो हमारी कंट्री में क्या है, इतना बड़ा इनलैंड नेविगेशन रूट जो है, तो उसमें से कुछ एरिया ऐसा है कि which, which can be operated by heavy mechanised vessels. तो नेशनल वाटरवे नंबर 1 2 3 4 5 है। यहाँ पे बड़ी बड़ी नाव चलती है, ठीक है, मैकेनाइज्ड वेसल्स चलते हैं। अब अगर हम बात करें तो इसके अलावा जो और भी इनलैंड वाटरवेज हैं, जैसे मैंने बताया ना गवर्नमेंट ने तो 111 नेशनल वाटरवेज को रिकॉग्नाइज करके रखा है, तो और जो भी छोटे-छोटे इनलैंड वाटरवेज है, तो inland waterways on which substantial transportation takes place. अब आप बोलोगे हाँ सर हमारे गांव के पास भी एक नदी है, वहां पे भी क्या है, इधर इस पार से उस पार नाव से उतारते हैं, तो वो भी तो वाटरवेज ही हो रहा है, ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है ना एक तरह का, ठीक है। और एक बात बताऊं मैं, तो जैसे I am giving you the example of my village, तो वहां पे जो नदी है तो उस नदी में इस पार से उस पार उतारने के लिए नाव चलती है, और उन लोगों का टर्नओवर पता है लाखों में होता है। जी हाँ, तो वो भी क्या है, वो भी क्या है, इनलैंड वाटरवेज है जिसपे सब्सटैंशियल ट्रांसपोर्टेशन होता है। तो कुछ एग्जांपल में जैसे क्या दिया गया, मांडवी दिया गया, ज्वारी दिया गया, ठीक है, कुंबरेजा दिया गया है, सुंदरबन, सुंदरबन बराक बैकवाटर्स ऑफ केरला, तो जैसे मांडवी, जोराई, कुंबरेजा, तो ये पूरा वेस्टर्न घाट में ये रिवर्स यहाँ पे ये, ठीक है, यहाँ पे ये वाटरवेज आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है, रिवर मांडवी, जुराई और कुंबरेजा वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स हैं। फिर उसके बाद जैसे देखोगे सुंदरबन डेल्टा होता है, तो सुंदरबन डेल्टा किधर गया, ठीक है, ये सुंदरबन डेल्टा, यहाँ पे भी आप देखेंगे तो सुंदरबन डेल्टा में भी क्या है, सब्सटैंशियल अमाउंट में ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है। फिर Barak and backwaters of Kerala, Barak कहां पे पता है, बराक है ये मणिपुर वगैरह में, यहाँ पे बराक रिवर है, यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है नॉर्थ ईस्ट में। फिर उसके बाद में बैकवाटर्स ऑफ केरला, तो नेशनल वाटर नंबर 3 जो है, तो वहां पे भी और, और भी ट्रांसपोर्टेशन केरला में आपको बैकवाटर्स ऑफ केरला में देखने को मिल जाएगा। तो इस तरह से कुछ इनलैंड वाटरवेज जो है, तो कुछ इनलैंड वाटरवेज के बारे में बताया गया है, कुछ प्रोमिनेंट रिवर्स के ऊपर बताया गया है। ये तो इनलैंड हो गया, लेकिन वाटरवेज सिर्फ कंट्री के अंदर तक सीमित थोड़ी ना है। वाटरवेज ऐसे मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन का तो सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि आप देश के बाहर, ठीक है, बल्क में ह्यूज क्वांटिटी में गुड्स को एक जगह से दूसरे का मूव करवा सकते हो सस्ते में। तो जो हम बात करने वाले हैं वो क्या है, वो कितनी बड़ी कोस्ट लाइन है, तो इतनी बड़ी कोस्ट लाइन से हमारा जो गुड्स का ट्रांसपोर्टेशन होता है, जो ट्रेड हो रहा होगा, वो आ, कह सकते हैं ओवरसीज ट्रेड कितना होता है, ओवरसीज ट्रेड कितना होता है। तो India's trade with foreign countries is carried from ports located along the coast. तो इंडियन कोस्ट लाइन जो है उस पर जितने सारे पोर्ट्स हैं, अभी सबके बारे में पढ़ेंगे और वो मैप पे भी आएगा आपका, ठीक है। तो जितने सारे पोर्ट्स हैं हमारे, उन सभी पोर्ट्स पे जैसे अगर आप देखोगे तो उन सभी पोर्ट्स पे क्या होता है, सब्सटैंशियल अमाउंट में ट्रेड होता है, ठीक है, सब्सटैंशियल अमाउंट में ट्रेड होता है। 95% ऑफ कंट्रीज ट्रेड वॉल्यूम, तो ट्रेड वॉल्यूम अगर सामान लाने की बात करो ना, तो देश में अगर मान लो 100, ठीक है, 100% प्रोडक्ट आ रहे हैं, तो 100% प्रोडक्ट में से 95% प्रोडक्ट जो है, ठीक है, in terms of volume number में अगर देखोगे तो 95% प्रोडक्ट समुद्र के रास्ते आते हैं हमारे देश में, ठीक है, समुद्र के रास्ते आते, आते हैं। और यही पैसे के टर्म्स में देखोगे तो 68% इन टर्म्स ऑफ वैल्यू, ठीक है, और ये 95% जो वॉल्यूम में दिख रहा है, इसका कम से कम जो रुपीस के टर्म्स में देखोगे कितना ट्रेड हो रहा है, तो 68% ट्रेड जो है समुद्र के रास्ते हो रहा है पैसों के टर्म्स में, वॉल्यूम के टर्म्स में 95 है। समझ में आया ना, कंफ्यूजन तो नहीं है। फिर अगर जैसे आप देखेंगे तो ये सारा सब कुछ समुद्र के रास्ते मूव करता है। तो
अब जो ओवरसीज ट्रेड है, समुद्र के रास्ते मूव हो रहा है प्रोडक्ट, ठीक है, ट्रेड समुद्र के रास्ते हो रहा है, तो ओवरसीज ट्रेड में पोर्ट्स इंपॉर्टेंट होंगे। कौन कौन से पोर्ट्स हैं सर, ठीक है, तो वो सारी चीजें हम क्या करेंगे नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, मेजर पोर्ट्स के बारे में कि कौन कौन से पोर्ट्स हैं, वो सारा सब कुछ हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं, जानने वाले हैं, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं यहां तक आपको चीजें समझ में आई है। Till then stay connected, keep learning, signing off with this just for now. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Together we can, we will. Thank you, thank you very much.
Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Social School. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे मेजर सी पोर्ट्स के बारे में। पिछले वीडियो में मैंने आपको समझाया कि waterways as a means of transportation है, क्या-क्या उसके एडवांटेजेस हैं, ये सारी चीजें हमने समझी। तो हमने चीपेस्ट मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन के बारे में समझा, इको फ्रेंडली होता है वो, ठीक है, फ्यूल एफिशिएंट होता है, और उसी बेसिस पे जिसे अगर आप देखोगे तो अलग-अलग कंट्री के अंदर क्या है, नेशनल वाटरवेज बने हुए हैं, नेशनल वाटरवे नंबर 1 2 3 4 5। अब एक सवाल ये था, या फिर कह सकते हैं जो लास्ट पार्ट पे हम टॉपिक को खत्म करके आए थे वो ये था कि आप देखेंगे तो इनलैंड नेविगेशन जो हो रहा है, मतलब अंदर समुद्र, अंदर समुद्र नहीं, अंदर नदियां, ठीक है, तो अंदर नदियों के ऊपर जो नेशनल वाटरवे बनाया है वो तो बहुत बढ़िया बात है, शाबाश, ट्रॉफी ऑफ ले लो उसके लिए। लेकिन उसके अलावा भी जैसे अगर आप देखेंगे तो कंट्री का 95% ट्रेड जो है, ओवरसीज ट्रेड जो है वो कैसे होता है, वाटरवेज के थ्रू होता है। पानी के बड़े-बड़े जहाज जो है वो सामान लेके आते हैं। When we are talking about the trade, तो 95% of the trade in terms of volume, ठीक है, is being taken care by sea transportation, ठीक है, सी ट्रांसपोर्टेशन या फिर कह सकते हैं सी रूट्स के थ्रू वो सारा ट्रांसपोर्ट होता है। तो अब हम इस वीडियो में वो सी ट्रांसपोर्टेशन होगा तो उसके लिए पोर्ट्स भी चाहिए रहते हैं ना, ऐसा थोड़ा ना कहीं भी ले जाके शिप अपना फंसा दोगे आप, ठीक। तो इसके लिए क्या है कि जो मेजर पोर्ट्स हैं उनके बारे में हम पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में, समझने वाले हैं। ये जो आपकी बुक का मैप है, ठीक है, तो यह जो आपकी बुक का मैप है India major ports and some international airports, इस मैप को, अ, मतलब इस मैप के एक जेरोक्स निकलवा के तकिए के नीचे लगा के सो जाना। क्यों? क्योंकि इस चैप्टर से यही मैप आना है, मतलब मेजर पोर्ट्स, सी पोर्ट्स और मेजर एयरपोर्ट्स, ये दोनों चीजें मैप वर्क में आना है एग्जाम में, ठीक है। बोर्ड एग्जाम में आपका जो चैप्टर 7 है lifelines of national economy, उसका मैप वर्क इस ही मैप से आना है, ठीक है। तो वो प्रैक्टिस भी कर लेंगे हम इन दिस प्रोसेस। तो जितने मेजर सी पोर्ट्स बताऊंगा मैं आपको, कुछ कुछ डिटेल्स बताते चलूंगा उनकी, आपको मैप पर प्लॉट भी करवाते चलूंगा, और साथ में फिर जब क्या होगा, जब हम एक लाइव मैप प्लॉटिंग सेशन लेंगे तो वहां पे भी चीजें डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो बेसिकली अभी फोकस करना है कि आप मेजर सी पोर्ट्स का कंटेंट जो है वो समझ पाओ, फाइन। अब अगर हम सी, मेजर सी पोर्ट्स की बात करते हैं तो India have, uh, India have a coast line of 7516.6 kilometre, ठीक है, बहुत बड़ा फिगर है। यहां से अगर जोड़ोगे तो यहां से देखो चलते चले जाओ, चलते चले जाओ, ठीक, इतना बड़ा हमारा कोस्ट लाइन है, इतना बड़ा हमारा कोस्ट लाइन है 7516.6 kilometre, including the, uh, including the islands, ठीक है, तो आइलैंड्स की भी कोस्ट लाइन को मिला लेना, तो इतना हमारा कोस्ट लाइन है। अब इतनी बड़ी कोस्ट लाइन पे बहुत सारे सी पोर्ट्स हैं, बहुत सारे सी पोर्ट्स हैं, कितने सारे, तो जैसे अगर आप देखोगे तो 200 नोटिफाइड नॉन मेजर पोर्ट्स हैं और 12 मेजर पोर्ट्स हैं। 12 मेजर पोर्ट्स इतने बड़े हैं कि गांव के बराबर है। ये जो 12 मेजर पोर्ट्स की बात कर रहे हैं ये
ह्यूज पोर्ट्स की कैटेगरी में आते हैं। और बाकी छुटपुट छुटपुट जो है ना, तो छुटपुट छुटपुट वाले पोर्ट्स भी बहुत सारे 200 नोटिफाइड नॉन मेजर पोर्ट्स है, ठीक है, माइनर और इंटरमीडिएट पोर्ट्स जिन्हें कहा जाता है, जो छोटे पोर्ट होते हैं ना रिलेटिवली वो। तो ये जो बड़े बड़े मेजर पोर्ट्स हैं इनके बारे में हम क्या करेंगे इस पूरे के पूरे वीडियो में जानने वाले हैं, समझने वाले हैं। These major ports handle 95% of India's foreign trade, और इंडिया का जो पूरा टोटल फॉरेन ट्रेड होता है उसका 95% ये जो नौ, ये जो 12 मेजर पोर्ट्स के बारे में आप पढ़ोगे वो हैंडल करता है 95% ट्रेड, ठीक है। तो ये पूरा कंटेंट है, ये हम टॉपिक में पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। मैं उम्मीद करता हूं आपको चीजें यहां तक क्लियर हो गई है। आप टेलीग्राम चैनल जो है, ठीक है, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, तो उसे जरूर ज्वाइन कर लेना, वहां से नोट्स डाउनलोड कर लेना, कब कौन सा सेशन आने वाला है उस चीज पे अपडेट मिलती रहेगी आपको। हम वन टू वन कनेक्टेड रहेंगे बेहतरीन तरह से, ठीक है। तो टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको कहां मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उसे जरूर ज्वाइन करना। साथ ही साथ Unacademy ऐप जरूर डाउनलोड कीजिए आपको, ठीक है, आपको Unacademy ऐप पर बहुत सारे फीचर्स मिलेंगे, जैसे स्पेशल क्लास होती है, जैसे क्विज होते हैं, कम्युनिटी पे नोट्स वहां भी मिल सकते हैं, ओपन हाउस सेशन होता है। इन सभी फीचर्स को आप फ्री और फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सप्लोर कर सकते हैं using the code D I G R A J Digraj, ठीक है। तो please do download the Unacademy app and let us move ahead. तो अगर जो मेजर सी पोर्ट्स की बात करते हैं तो उन मेजर सी पोर्ट्स में पहला आप जो पढ़ने वाले हैं वो है कांडला पोर्ट, ठीक है। कांडला पोर्ट कहां पे है, चलो प्लॉट करो मेरे साथ, ठीक है। तो यहां पे आप जिस देखेंगे ये मैप जो है ना, इसको रेफरेंस के लिए लेके चलना, ठीक है, ये मैप को रेफरेंस लेके रेफरेंस के लिए लेके चलना, तो आपकी बुक में आपको दिख जाएगा सारा कि ये सारे पोर्ट्स कहां कहां है, क्योंकि मैप वर्क यही आना है इस चैप्टर से। कांडला पोर्ट ये रहा यहाँ पे गुजरात में, ठीक है। अब ये कांडला पोर्ट जैसे अगर आप देखोगे ना, तो आजादी से पहले क्या था, पाकिस्तान था यहाँ। अब पाकिस्तान और इंडिया एक ही था तब तो, तो हमारा पूरा का पूरा इस साइड का जो ट्रेड था वो कराची पोर्ट से हो जाया करता था, यहाँ कराची पोर्ट हुआ करता था, कराची पोर्ट से सारा काम चल जाता था, बढ़िया था। जैसे जरा ना एक घर में एक गाड़ी है तो एक गाड़ी से काम हो जा रहा है, अब वो घर वाले अलग अलग हो गए, पापा चाचा, अब पापा चाचा अलग हो गए तो उन्होंने बोला यार गाड़ी तो उधर चले गई, अब क्या करना पड़ेगा हमें, हमारे लिए क्या करना पड़ेगा, नई गाड़ी खरीदना पड़ेगी, ठीक है। तो वही चीज यहाँ पे रहती है क्या कि जब पार्टीशन हुआ तो पार्टीशन के बाद में हमें कांडला पोर्ट को डेवलप करना पड़ा था in the in the wake of the loss of Karachi port, ठीक है। तो first port developed soon after independence to ease the volume of trade on Mumbai port in wake of loss of Karachi port to Pakistan after the partition, ठीक है। जैसे ही पार्टीशन हुआ तो फिर इस कोस्टल एरिया पे हमारा जो अगला पोर्ट रह गया था बड़ा वो मुंबई था, और यहाँ का जो पूरा का पूरा ट्रैफिक था वो पूरा का पूरा ट्रैफिक कहाँ आ गया, मुंबई पोर्ट पे आ गया। मुंबई पोर्ट चिल्ला रहा था कि रहम करो, ठीक है। तो इस तरह से क्या है कि जो प्रेशर था, ठीक है, तो कह सकते हैं क्या कि जो volume of trade Mumbai port से हो रहा था पार्टीशन के बाद में जो प्रेशर उसके ऊपर बन रहा था, तो उसको थोड़ा रिलीज करने के लिए, ठीक है, and in the wake of the loss of Karachi port Kandla port was created soon after the independence. समझ में आया क्यों, ठीक है, इंडिपेंडेंस के बाद में ये बनाया गया। फिर उसके बाद में Kandla port is also known as Deendayal port, it is a title, title नहीं टाइडल पोर्ट, ठीक है। तो कांडला पोर्ट जो उसे दीनदयाल पोर्ट के नाम से भी जाना जाता है, ध्यान रखना। क्या हो जाता है कि ऐसे जो छोटे छोटे कह सकते हैं ना फिलर्स टाइप से रहते हैं, फैक्चुअल डिटेल्स रहती है, ये क्वेश्चन बन के आ जाती है और फिर हम ऐसा सोचते हैं क्या था ये, ठीक। तो इस तरह से दीनदयाल पोर्ट कौन सा है, कांडला पोर्ट को ही दीनदयाल पोर्ट कहा जाता है।
ये एक टाइडल पोर्ट है। टाइडल पोर्ट मतलब क्या है कि टाइड क्या होती है, रिदमिक राइज एंड फॉल, ठीक है, rhythmic rise and fall in the sea water, sea water में रिदमिक राइज एंड फॉल। तो सी वाटर नॉर्मल ये है, लेकिन जब हाई टाइड्स आती है तो सी वाटर क्या होता है, वाटर लेवल बढ़ता है, तो ये पानी जो यहाँ का था ये पूरा गश करके इधर चले जाएगा, और जब लो टाइड होगी तो वापस क्या होगा, पानी उतर भी जाएगा। तो इस तरह से क्या होता है, समुद्र का पानी बढ़ना और घटना, रिदमिक, ठीक है, rhythmic rise and fall in the sea water tides होती है। तो वो टाइड्स जब आती है तो टाइड्स के आने से क्या होता है कि पानी अंदर जाता है। तो अब यहाँ पे जो नाव वगैरह थी, जो शिप्स वगैरह थी, तो जब पानी अंदर गया तो वापस भी निकलेगा, तो जब पानी वापस निकलता है, रिट्रीट करता है, तो नाव वगैरह भी उसके साथ चलते थे कि चलो हम भी चल रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह से टाइडल पोर्ट्स टाइड्स पे ऑपरेट करते हैं, ठीक है। टाइड का जो पानी आता है उसका इस्तेमाल किया जाता है। तो इसी तरह का एक पोर्ट है कांडला पोर्ट, जो कि एक टाइडल पोर्ट है। समझ में आया? Fine. It caters to the conventional handling of exports and imports of highly productive granary and industrial belt stretching across the states of Jammu and Kashmir, Himachal Pradesh, Punjab, Haryana, Rajasthan and Gujarat. इस पोर्ट की सिग्निफिकेंस समझो। सिग्निफिकेंस क्या है कि अब देखो ये पोर्ट है कहां से है, ये जो पूरा का पूरा हमारा ग्रीनरीज वाला एरिया है ना, मतलब starting from the Jammu and Kashmir हो गया, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड हो गया आपका, पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, दिल्ली हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, ठीक है, राजस्थान हो गया, गुजरात हो गया। तो इतने एरिया में जितना भी जो भी प्रोड्यूस होता है एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट, और अगर इसे एक्सपोर्ट करना होगा तो एक्सपोर्ट करने के लिए आप क्या है, सी रूट के थ्रू ही जाएंगे, बल्क में, वॉल्यूम में। अगर आपको चीजों को एक्सपोर्ट करना है तो cheapest means of transportation waterways है, पढ़ के आया पिछले वीडियो में हम, ठीक है। तो अब सबसे नजदीक पोर्ट जो होगा वहीं ले जाएंगे ना, ऐसे थोड़ी घूम के चक्कर खा के मुंबई जाएंगे। तो इसके लिए मुं-, ये कांडला पोर्ट जो है तो कन्वेंशनल, मतलब आप जैसे कहोगे तो convention handling of exports and imports, ठीक है, कन्वीनियंट, कन्वेंशनल पढ़ रहा हूं मैं, वही सोच रहा हूं मैं क्या पढ़ रहा हूं, कन्वीनियंट, ठीक है। तो it caters to the convenient handling of exports and imports of highly productive granary. तो ये पूरा जो ग्रेनरी वाला रीजन है, यहां से जितना भी प्रोड्यूस हो रहा है उस प्रोड्यूस को कन्वीनियंटली हैंडल करने का काम कौन संभालता है, कांडला पोर्ट। समझ में आया, कांडला पोर्ट। तो ये जि-, जितने भी स्टेट्स हैं यहाँ से जो भी सेब से लगा के गेहूं तक, दाल तक जो भी प्रोड्यूस हो रहा है सब कुछ यहां से एक्सपोर्ट किया जाता है। कांडला पोर्ट समझ में आया, प्लॉट कर लोगे, ये हो गया आपका कांडला पोर्ट। चलो अगला पोर्ट कौन सा है, मुंबई, ठीक है। तो मुंबई पोर्ट नाम ही काफी है। अब जैसे मुंबई पोर्ट जो है तो कंट्री का biggest port with a spacious natural and well sheltered harbour, ठीक है। तो मुंबई पोर्ट जो है कंट्री का सबसे बड़ा पोर्ट है, ठीक है, इन टर्म्स ऑफ वॉल्यूम में भी अगर जैसे कहो तो बहुत ज्यादा ट्रेड होता है यहां से, ठीक। ये आपका मुंबई पोर्ट हो गया, वेल शेल्टर्ड है, हार्बर है, मतलब बेहतरीन तरह से बना हुआ है। The Jawaharlal Nehru Port was planned with a view to decongest Mumbai Port, and here comes one of the important question. ठीक है, मुंबई पोर्ट को डीकंजेस्ट करने के लिए कौन सा पोर्ट बनाया गया, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट। तो ये आपका मुंबई पोर्ट है। इस मुंबई पोर्ट को डीकंजेस्ट करने के लिए इसी के बाजू में आप जैसे देखोगे तो जवाहरलाल नेहरू पोर्ट भी बनाया गया है। तो क्योंकि एक अलग पोर्ट कांडला बना दिया, उसके बाद भी इतना प्रेशर था कि एक और पोर्ट बनाना पड़ा कि भैया इसको थोड़ा सांस लेने दो, ठीक है। तो इस तरह से मुंबई पोर्ट जो है, ठीक है, मुंबई पोर्ट के ही बाजू में आपको क्या देखने को मिलता है, उसी को डिकंजेस्ट करने के लिए जवाहरलाल नेहरू जो है, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट बनाया गया। समझ में आया, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट बनाया गया। क्लियर हुआ? तो ये आप कोस्टल लाइन जो है, वेस्टर्न कोस्टल लाइन यहां से स्टार्ट करें, कांडला हो गया, मुंबई हो गया, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट हो गया। अब क्या है अगला, मार्मागांव पोर्ट। मार्मागांव पोर्ट कहां पे है? तो मार्मागांव पोर्ट जैसे अगर आप आ जाओगे तो गोवा, ठीक है, गोवा मार्मागांव, मार्मागांव जो है, मार्मागांव पोर्ट जो है गोवा में है। अगर आप ध्यान करोगे तो आयरन ओर बेल्ट पढ़ाए थे, ध्यान आ रहा है कुछ, आयरन ओर बेल्ट पढ़ाए थे, तो जो गोवा महाराष्ट्र वाला आयरन ओर बेल्ट है, ठीक है, ये गोवा महाराष्ट्र वाला आयरन ओर बेल्ट है, यहां से आयरन ओर एक्सपोर्ट करने का काम होता है। किस, मतलब यहां के आयरन ओर को एक्सपोर्ट करने का काम कौन करता है, मार्मागांव पोर्ट, ठीक है। तो Marmagao port the premier iron ore exporting port of the country, ठीक है, आयरन ओर एक्सपोर्ट होता है इस पोर्ट से अलग अलग जगह देश में, विश्व में। This port accounts for about 50% of India's iron ore export. India के जो टोटल आयरन ओर एक्सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है, तो उस टोटल आयरन ओर एक्सपोर्ट का 50% आयरन ओर, आयरन ओर जिस पोर्ट से एक्सपोर्ट होता है वो यही पोर्ट है, मार्मागांव पोर्ट, ठीक है, गोवा में मार्मागांव पोर्ट लगाया। तो मेजर पोर्ट से कोस्टल लाइन में बनाते चलना सारे, ठीक है। मार्मागांव पोर्ट के बाद में नीचे क्या है, न्यू मैंगलोर पोर्ट आ जाएगा। अब न्यू मैंगलोर पोर्ट कहां पे है, तो न्यू मैंगलोर पोर्ट आपका कर्नाटका में है, ठीक। फिर से रिकॉल करो, देखो आप बोल रहे हो सर इतना रिकॉल करवा रहे हो, इतना रिकॉल करवा रहे हो, ऐसा लग रहा है कि हम करण अर्जुन मोड पे चले जाएंगे, ठीक है। हर चीज क्योंकि आप पढ़ के आए हो, मिनरल्स एंड एनर्जी रिसोर्सेज वाले चैप्टर में पढ़ा है, अगर नहीं पढ़ा है तो पढ़ो उसे। अब क्योंकि वो बोर्ड एग्जाम में नहीं आ रहा, इस कारण से बहुत सारे बच्चों ने नहीं पढ़ा होगा, लेकिन मैंने वहां पे आपको कनेक्ट करवाई थी चीजें, क्या कि मार्मागांव पोर्ट जो हो गया, मार्मागांव के पोर्ट के नीचे क्या न्यू मैंगलोर पोर्ट है, न्यू मैंगलोर पोर्ट कर्नाटका में है। ध्यान करो कुद्रेमुख माइंस बताया था, तो कुद्रेमुख माइन का पूरा का पूरा जो आयरन ओर रहता है उसे स्लरी बना के, अभी थोड़ी देर पहले फिर बताया था, स्लरी बना के इसी पोर्ट से विदाई दी जाती कि जाओ, ठीक है। तो न्यू मैंगलोर पोर्ट जो है, new Mangalore port located in Karnataka, caters to the export of iron ore concentrates from Kudremukh mines. तो ये कुद्रेमुख माइंस जो है यहाँ पे, तो कुद्रेमुख माइंस से जो आयरन ओर एक्सपोर्ट किया जाता है वो न्यू मैंगलोर पोर्ट से किया जाता है, वो न्यू मैंगलोर पोर्ट से किया जाता है। इज इट, इज इट मतलब is it, are you able to connect it connect it और नॉट, बताओ जल्दी से मुझे, सही, ठीक है, समझ में आ रहा है, इजी गोइंग है चीजें। जरूरी ये है बस कि हमने जो जो पढ़ा है ना उसे हम थोड़ा ध्यान रखें, बस दैट्स इट, ठीक। तो न्यू मैंगलोर पोर्ट हो गया, new Mangalore port, Kudremukh mines, Kudremukh mines के बाद में आते हैं कोच्चि पोर्ट पे। कोची पोर्ट कहां पे है? तो अब कोची पोर्ट में एक जो आपको कह सकते हैं ना, you are required to read between the lines, वो क्या है? वो ये है कि ये वेस्टर्न कोस्ट जो था हमारा, कांडला लगा लो, मुंबई लगा लो, जवाहरलाल नेहरू लगा लो, मार्मागांव लगा लो, न्यू मैंगलोर पोर्ट लगा लो, अब जो आखिरी सवारी रहेगी आपकी वो रहेगी कोची पोर्ट की। तो कोची पोर्ट जो है वेस्टर्न कोस्ट पे, ठीक है, साउथ वेस्टर्न कोस्ट पे, जो मतलब कहते हैं क्या यहां पे लिखा देखिए, south western port, extreme south western port हो गया, ठीक है। तो हमारी कंट्री का जो वेस्टर्न कोस्टल एरिया है, वेस्टर्न कोस्टल एरिया का एक्सट्रीम साउथ वेस्टर्न पोर्ट कौन सा है? तो एक्सट्रीम साउथ वेस्टर्न पोर्ट जो है आपकी कंट्री का वो है
कोच्चि, ठीक है। तो Kochi port is the extreme south western port, Kochi port ही हो गया आपका। क्लियर हुआ, समझ में आया क्या कहना चाह रहा हूं मैं? कोच्चि पोर्ट हो गया ये आपका। एक्सट्रीम नॉर्थ वेस्टर्न पोर्ट कौन सा है? तो एक्सट्रीम नॉर्थ वेस्टर्न पोर्ट आपका कांडला हो जाएगा। समझ में आ रहा है? तो डायरेक्शंस में कंफ्यूज मत होना, शब्द समझने की कोशिश करना क्या पूछा जा रहा है। एक्सट्रीम साउथ वेस्टर्न पोर्ट हो गया आपका कोची, ठीक। Located at the entrance of lagoon with a natural harbour, ठीक है। लगून मतलब क्या है? तो एक तरह से जैसे आप देखेंगे कि ऐसा एक, जो टाइड्स आती, वेव्स आती है, उससे प्रोटेक्ट करता हुआ एक अलग ही आपको क्या है सैंड बार देखने को मिल जाएगा। और ये आपकी मेनलैंड है, तो इस तरह से क्या है यहां पे लोकेटेड, मतलब कह सकते हैं कि प्रोटेक्टेड रहता है, नेचुरल हार्बर है एक तरह का, ठीक है। नेचुरल हार्बर है तो अपनी जो नाव वगैरह रहती है, शिप वगैरह रहती है, वो यहाँ पे आती है, ठीक है। तो लगून, लगून जो है, तो लगून पे लोकेटेड है कोच्चि पोर्ट आपका एक, ठीक है, केरला के बैकवाटर्स में अगर जैसे देखा जाए तो। समझ में आया, ये कोची पोर्ट हो गया। अब टूटीकोरिन, तो अब क्या है, अब आप इधर पैर बदल लो, पैर बदल लो इन द सेंस कि अभी आप क्या कर रहे थे, वेस्टर्न साइड पे चल रहे थे, अब आ जाओ आप ईस्टर्न साइड पे। तो अब ईस्टर्न साइड पे जैसे अगर आप देखेंगे तो ईस्टर्न साइड पे आपको जो पहला सबसे नीचे वाला पोर्ट दिखने को मिलेगा, मतलब एक्सट्रीम साउथ ईस्टर्न पोर्ट, समझ में आया ना। तो ये क्या है, साउथ है, साउथ का ये ईस्टर्न है, तो एक्सट्रीम साउथ ईस्टर्न पोर्ट जो है आपका वो कौन सा एक्सट्रीम साउथ ईस्टर्न पोर्ट है आपका, टूटीकोरिन, ठीक है। तो यहाँ पे टूटीकोरिन हो गया आपका, क्लियर हुआ। तो ये Tuticorin is the extreme south eastern port, Tuticorin. तो एक्सट्रीम साउथ ईस्टर्न पोर्ट है Tuticorin. This port has a natural harbour and rich hinterland, ठीक है। तो ये जो पोर्ट है, इस पोर्ट का, ये इस पोर्ट को जैसे अगर आप देखोगे तो नेचुरल हार्बर देखने को मिलेगा आपको। नेचुरल हार्बर मतलब क्या है कि नेचुरली जैसे लगून से बना हुआ, तो नेचुरली आपको इसी पार्किंग स्पेस देखने को मिल जाती है कि हाँ बस यहाँ पे ले जाके अपने अपने पानी के जहाज को अपने को टेकना है, ठीक है। तो उस तरह से क्या है, आप जैसे यहां देखोगे तो this port has a natural harbour and rich hinterland, it has a flourishing trade handling of large variety of cargoes or to even our neighboring countries like Sri Lanka, Maldives etcetera. अब ज्यादा ट्रैफिक नहीं है मुंबई, इतना खाली बैठे हैं, तो उन्होंने बोला लाओ आजू बाजू के देश जो है ना तो उनका भी हम क्या कर लेंगे, ट्रेड हैंडल कर लेंगे। तो जैसे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे श्रीलंका हो गया, ठीक है, मालदीव्स वगैरह हो गया, तो इन कंट्रीज के भी ट्रेड्स को हैंडल करता है हमारा टूटीकोरिन पोर्ट। अब अगर आपसे एक सवाल पूछा जाए, आप बताना कमेंट सेक्शन में, मैं नहीं बता रहा हूं, ठीक है, which is the extreme southern port, ठीक है, major port, which is the extreme southern, uh, southern major port of our country, sea port, ठीक है, which is the extreme, uh, major sea port, extreme southern major sea port of our country. Question frame करते करते मुझे तीन बार बोलना पड़ गया, ठीक है। तो अब आपको बताना है कि वो क्या होगा। अब आप सोच रहे होंगे या तो कोची होगा या टूटीकोरिन होगा, क्योंकि साउथ में सदर्न पोर्ट में यही एक वेस्ट पे एक ईस्ट पे, अब वो आप तय कर लेना, ठीक है। तो बताना कमेंट सेक्शन में, क्लियर हुआ। अब जैसे अब ईस्टर्न मार्जिन पे और आगे बढ़ते हैं, और आगे बढ़ते हैं तो टूटीकोरिन के बाद में क्या आता है, टूटीकोरिन के बाद में आता है चेन्नई पोर्ट, ठीक है। The oldest artificial ports of the country उसकी कैटेगरी में आ जाएगा चेन्नई, ठीक है। तो ओल्डेस्ट आर्टिफिशियल मतलब क्या होता है? आर्टिफिशियल मतलब कि ये ब्रिटिशर्स के टाइम पीरियड में बना है, ठीक है। तो ये बनवाया गया है, यहाँ पे पोर्ट था नहीं, जैसे नेचुरल हार्बर, नेचुरल हार्बर लिखा है ना कि नेचुरली वहां पे ऐसा है इनंडेशन है कि आप जाके अपनी शिप को पार्क कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जैसे अगर आप देखोगे तो ये नेचुरल नहीं है, आर्टिफिशियल है, and one of the oldest artificial port of the country है, ठीक है। It is ranked next to Mumbai in terms of volume of trade and cargo. तो जो बड़े-बड़े कार्गो आते हैं, ट्रेड होता है, तो मुंबई के बाद में किसकी बारी है? चेन्नई की बारी है, ठीक है। तो चेन्नई पोर्ट, अब देखिए उसका कारण भी है, कारण समझ लो कि वेस्टर्न कोस्ट से आप किधर जाओगे, वेस्टर्न कोस्ट से वेस्ट में जाओगे, इधर Africa, Mediterranean Sea, Central Asian countries उधर जाओगे, ठीक है। तो, अ, वेस्ट एशियन कंट्रीज वगैरह, ठीक है, सा-, उधर जाओगे सारा सब कुछ, अमेरिका, अमेरिका, अमेरिका भी इधर से कम जाएंगे, इधर से ज्यादा जाएंगे। तो वेस्टर्न कंट्रीज से डील करने के लिए मुंबई पोर्ट है, अब ईस्टर्न कंट्रीज से डील करने के लिए चेन्नई पोर्ट है हमारा, ठीक है, ऐसा समझ लेना। तो it is ranked next to Mumbai in terms of volume of trade and cargo. तो पूरा ईस्ट में जाना है ना इधर, ठीक है, ईस्ट में जाने के लिए चेन्नई से जाना होगा। जाना है क्या? अभी नहीं जाना है, अभी पढ़ लो पहले। फिर क्या है, विशाखापट्टनम पोर्ट इसके बाद आता है। अब इसके ऊपर चलोगे आप तो इसके ऊपर क्या है, चेन्नई हो गया। चेन्नई पोर्ट के ऊपर जाओगे तो आपको मिलेगा विशाखापट्टनम पोर्ट। विशाखापट्टनम पोर्ट कहां पे? आंध्र प्रदेश में है। विशाखापट्टनम पोर्ट की खासियत ये है, किधर गया, कि the deepest landlocked and well protected port है ये, ठीक है। वेल प्रोटेक्टेड और लैंडलॉक्ड मतलब क्या है, लैंडलॉक्ड का मतलब ये देखो कि ये बे ऑफ बंगाल, ये समुद्र है, ठीक है। तो कार्गो वगैरह सब यहाँ पे आएंगे तो बोल देंगे वेट करो, ठीक है। अंदर जाने के लिए क्या है, अंदर जाने के लिए पूरा का पूरा इस तरह से क्या बना हुआ है, इस तरह से एक स्ट्रक्चर बना हुआ है, जो कि इधर क्या है, ये पूरा जमीन है, तो इधर भी जमीन, इधर भी जमीन, इधर भी जमीन, तो एक लैंडलॉक्ड पोर्ट है, ठीक है। जो हैंडलिंग हो रही है, हैंडलिंग ऑफ कार्गोज वगैरह जो है वो सब अंदर होता है, लैंडलॉक्ड है तो सुनामी वगैरह भी आती है ना, तो इस पोर्ट पे ज्यादा इंपैक्ट नहीं होता। क्यों? क्योंकि बीच में जमीन है, यहाँ पे जमीन ने क्या करके रखा है, एक तरह का एक नेचुरल बैरियर बना के रखा है। तो इस सेंस में इसे क्या कहा जाएगा, देखो यहाँ पे ये दिख रहा है, ये रास्ते हैं ऐसे और ये लैंडलॉक्ड है, जमीन से बचा हुआ है, तो लैंडलॉक्ड पोर्ट है ये पूरा का पूरा, ठीक। Landlocked and well protected port, this port originally, ठीक है, conceived as an outlet for iron ore export. अब देखो यहाँ पे आयरन ओर एक्सपोर्ट क्यों, क्योंकि यहाँ पे जो बेल्ट है अलग अलग, जैसे छत्तीसगढ़ वाला हो गया, ये हो गया, तो यहाँ से भी आयरन ओर एक्सपोर्ट किया जा सकता है विशाखापट्टनम से। उसके साथ साथ में अब इसके बाद वाला जो पोर्ट है आपका ऊपर पैराद्वीप, ठीक है, ओडिशा, पैराद्वीप ओडिशा में ये जो पोर्ट है ये भी क्या है, port located in Odisha, specialize specializes in the export of iron ore, क्योंकि ये पूरा का पूरा छोटा नागपुर प्लेट्यू क्या है, यहाँ क्या प्रोड्यूस होता है। जिस तरह से आप बोल रहे हैं कि हाँ कांडला जो है तो क्या ग्रेनरीज के क्षेत्र के पास में फूड ग्रेन्स प्रोड्यूस होते हैं तो यहां से एक्सपोर्ट कर देंगे, वैसे भैया यहां प्रोड्यूस होता है बहुत सारा आयरन ओर, तो इस आयरन ओर को एक्सपोर्ट करने के लिए जो पोर्ट पास होगा वो क्या हो जाएगा, वो स्पेशलाइजेशन हासिल कर लेगा आयरन ओर के एक्सपोर्ट के लिए। तो यहां पे आपको कौन सा पोर्ट मिलेगा, नाम बताओ, यहां पे मिलेगा पैराद्वीप, ठीक है, पैराद्वीप पोर्ट यहां पे हो गया आपका पैराद्वीप पोर्ट, समझ में आया। पैराद्वीप पोर्ट के बाद अब आता है कोलकाता पोर्ट। चलो कोलकाता चलते हैं। कोलकाता कहां है? ऊपर। देखो सिंपल पैटर्न में हमने पढ़ा, यहां से एक बार फिर से एक बार कोलकाता पढ़ा दूं, फिर एक बार रिकॉल करेंगे, चलो ठीक है। तो अब यहां पे हम जैसे देखते हैं तो Kolkata port is an inland riverine port. Inland riverine port, एक एक शब्द, इनलैंड मतलब क्या अभी आपको बताएं, इनलैंड मतलब जो जमीन के अंदर हो थोड़ा, मतलब समुद्र से एकदम सटा हुआ ना हो, थोड़ा जमीन भी हो उसके पास में, ठीक है। तो ये वैसे ही इनलैंड पोर्ट है, रिवराइन पोर्ट है। रिवराइन पोर्ट मतलब क्या कि कोलकाता में कहां समुद्र मिल गया सर, लेकिन कोलकाता में जो, कोलकाता से जो नदी जा रही है ना, तो नदी मिलकर समुद्र में जाएगी, तो उस नदी में आपको भी अगर डुबा देंगे तो आप भी समुद्र में जाओगे। वैसे ही अगर क्या करेंगे, शिप को भी अगर पानी में डाल दोगे आप उस नदी के, तो वो तैरते तैरते कहां पहुंच जाएगी, समुद्र में पहुंच जाएगी, ठीक है। तो वो रिवराइन पोर्ट है, रिवर से सी तक कनेक्टेड है। कौन सी रिवर जाती है कोलकाता से? गंगा, ठीक है। तो यहाँ पे Kolkata is an inland riverine port. समझ में आया इनलैंड रिवराइन पोर्ट क्या होता है? तो इधर कोलकाता में हम क्या करेंगे, इनलैंड रिवराइन पोर्ट कोलकाता लगाएंगे और फिर उस रिवर के साथ में समुद्र में चले जाता है बे ऑफ बंगाल में। यहाँ कोलकाता लगा दिया आपने, समझ में आया? Kolkata, this port serves a very large and rich hinterland of Ganga Brahmaputra basin. Ganga Brahmaputra basin जो है ना, इधर से ब्रह्मपुत्रा रिवर आ रही है, तो गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन का एक बहुत बड़ा हिंटरलैंड जो है, तो अंदर के जो पूरे एरियाज हैं उसको कोलकाता पोर्ट कनेक्ट करवाता है। सामान कोलकाता पोर्ट पे आता है, यहां से फिर क्या होता है, वाटरवेज के थ्रू ही, क्योंकि नेशनल वाटरवे नंबर वन टू सब आसपास में है, ठीक है, तो वाटरवेज के थ्रू ही सारा डिस्ट्रीब्यूशन हो जाता है। क्लियर हो गया? तो हिंटरलैंड मतलब अंदरूनी हिस्सा जो है, तो this port serves a very large and rich hinterland of Ganga Brahmaputra basin. Ganga Brahmaputra basin जो है पूरा पूरा क्षेत्र है, तो यहां पे क्या है, यहां के सारे ट्रेड को, यहां के सारे कार्गोस को, यहां के सारे ट्रांसपोर्टेशन को कोलकाता पोर्ट संभालता है। कोलकाता पोर्ट क्या है, it is like a Mumbai port of the east, ठीक है, Mumbai port of the east है, और इसी को डिकंजेस्ट करने के लिए इसके पास भी एक पोर्ट बनाया जाएगा, ठीक है। तो this port serves as, uh, serves a very large and rich hinterland of Ganga Brahmaputra basin. Being a tidal port, it requires constant dredging of Hooghly. अब मैं वही कह रहा हूं ना, समुद्र से नहीं जुड़ा हुआ है तो पानी की कमी हो सकती है। इसके लिए क्या है, भागीरथी हुगली जो रिवर है उस रिवर से क्या होता है, कंटिन्यूसली इसको ड्रेजिंग होती रहती है, ड्रेजिंग होती रहती है, मतलब गंगा, भागी, गंगा की डिस्ट्रीब्यूटरी है, Ganga river in the sense कि गंगा रिवर की डिस्ट्रीब्यूटरी है हुगली, तो Kolkata is on Hooghly river. समझ में आया? तो अब जैसे आप देखेंगे तो गंगा रिवर की जो डिस्ट्रीब्यूटरी हुगली, उस हुगली रिवर से कंटिन्यूसली पानी मिल चाहिए रहता है इसको, क्योंकि टाइडल पोर्ट है। हाई टाइड के टाइम में तो चलो समुद्र का पानी थोड़ा अंदर आ जाएगा, लेकिन जब लो टाइड रहेगी तो वो, अ, हुगली रिवर जो उसके पानी से क्या होगा, शिप्स बह के जाएंगी। समझ में आया? तो being a tidal port it requires constant dredging of Hooghly river. Hooghly river से इसको पानी चाहिए ही रहता है। अब इसी पे जो प्रेशर है, उस प्रेशर को रिलीज करने के लिए कोलकाता पोर्ट के बाजू में हल्दिया पोर्ट आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो Allahabad to Haldia national waterway number, national waterway number one, और देखा हल्दिया से कोलकाता पोर्ट सब जुड़ा हुआ है आपस में, तो जैसे रोड्स नहीं जोड़ देते हैं नेशनल हाईवे से आपका लोकल कॉलोनी का रोड जाके मिल जाता है, वैसे सारी चीजें कनेक्टेड रहती है, तभी तो एक जाल बना पाती है, लाइफलाइंस वेन्स की तरह स्प्रेड कैसे हो पाती है, ऐसे ही, ठीक। तो Haldia port was developed as a subsidiary port in order to relieve growing pressure on Kolkata port. Kolkata port की भी सांसें भरने लगी थी, बहुत वॉल्यूम है, वॉल्यूम ऑफ ट्रेड है, तो इसकी उसी प्रेशर को रिलीव करने के लिए क्या है, हल्दिया पोर्ट बनाया गया, ठीक है, हल्दिया पोर्ट बनाया गया। तो वेस्ट बंगाल में ही हल्दिया पोर्ट आपको देखने को मिलेगा। चलो भैया,
कहानी यहां पे होती खत्म, ठीक है। अब जरा एक बार क्या करते हैं, रिकॉल करते हैं कौन कौन से पोर्ट्स पढ़े हमने। कांडला पोर्ट, कांडला पोर्ट के बाद मुंबई, मुंबई को डिकंजेस्ट करने के लिए जवाहरलाल नेहरू, नीचे मार्मागांव, मार्मागांव के नीचे फिर क्या आ जाएगा new Mangalore port, new Mangalore port के बाद में आ जाएगा क्या कोची, कोची के बाद में टूटीकोरिन, एक होमवर्क दिया मैंने आपको बताना, टूटीकोरिन के बाद में चेन्नई, चेन्नई के बाद में ऊपर विशाखापट्टनम, विशाखापट्टनम के बाद में पैराद्वीप ओडिशा में, पैराद्वीप के ऊपर क्या है कोलकाता, कोलकाता पोर्ट को डिकंजेस्ट करने के लिए हल्दिया। सिंपल, एक मिनट में याद हो गया जो इतना पूरा वीडियो हमने पढ़ा है, ठीक है। तो पूरा वीडियो जो आपने देखा पढ़ा, एक मिनट में याद हुआ नहीं हुआ, किस किस को याद हो गया इस पूरे वीडियो में ही बताना मुझे कमेंट सेक्शन में। अभी हम क्या करते हैं, चीजों को यहाँ पे रैप अप करते हैं। तो हमारा यार टॉपिक हमारा यहाँ पे होता है कंप्लीट। अब देखो मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन में लैंड ट्रांसपोर्टेशन कंप्लीट हो गया, वाटरवेज कंप्लीट हो गए। नेक्स्ट वीडियो में एयरवेज के बारे में पढ़ेंगे, जानेंगे, समझेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूं आपको चीजें यहां तक क्लियर है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एयरवेज के साथ। Till then stay connected, keep learning, signing off with this together we can, we will. Thank you, thank you. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Social School. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम एयरवेज के बारे में पढ़ेंगे। एयरवेज, अब यहां पे आपको चीजों को कनेक्ट करना और समझते चलना है। पिछले वीडियोस में हम लोगों ने मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन में रोड ट्रांसपोर्टेशन मतलब लैंड ट्रांसपोर्टेशन, वाटर ट्रांसपोर्टेशन पढ़ लिया है। तो लैंड ट्रांसपोर्टेशन में आपने क्या क्या कवर किया, रोडवेज के बारे में पढ़ा, ठीक है। रोडवेज के से अलग जाते हो तो रेलवेज भी लैंड जमीन पे चलती है ना ट्रेन, ठीक है। तो रेलवे, रेलवेज भी लैंड ट्रांसपोर्टेशन में आ जाएगा और पाइपलाइन भी पढ़ लिया, ठीक है। तो मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन में एक डोमेन आपने लैंड ट्रांसपोर्टेशन का देखा, दूसरा डोमेन वाटरवेज का देखा। तो waterways as a means of transportation क्या है, ठीक है, इनलैंड वाटरवेज के बारे में, मेजर सी पोर्ट्स के बारे में आप पिछले वीडियो तक पढ़ चुके हैं। अब जो तीसरा डोमेन है, तीसरा मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है, वो कौन सा है? वो जो तीसरा मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, तीसरा डोमेन है, वो है आपका एयरवेज। तो इस वीडियो में हम एयरवेज के बारे में पढ़ने वाले हैं, जानने वाले हैं, समझने वाले हैं। यहां तक चीजें क्लियर हो गई। तो आइए एयरवेज को समझते हैं। एयरवेज, ठीक है, airways is considered as the fastest, most comfortable and prestigious mode of transport, ठीक है। अब यहां पे जो शब्द लिखे ना उन्हें अच्छे से पढ़ना और फिर चीजों को आगे कनेक्ट करते चलना। बाकी आपको एक बड़ी पिक्चर समझ में आ गई है कि airways as a means of transportation पढ़ना है, जानना है, समझना है, ठीक है। इस चैप्टर के नोट्स आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे, लिंक आपको दी गई डिस्क्रिप्शन में। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करोगे, वहां से आसानी से फ्री में आप क्या कर सकते हो, ये पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। साथ ही साथ क्या है, साथ ही साथ जैसे अगर आप देखेंगे तो Unacademy ऐप जरूर डाउनलोड कीजिए, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे एक्साइटिंग फीचर्स हैं, जैसे स्पेशल क्लास होती है, स्पेशल क्लास के साथ साथ लाइव क्विज होती है, लीडर बोर्ड पे आप अपनी पोजीशन देख सकते हो कि आप कहाँ स्टैंड कर रहे हो, ओपन हाउस सेशन होता है जिसमें हम बात कर सकते हैं। तो ये सारे फीचर्स जो हैं, ये सारे फीचर्स आप क्या कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सप्लोर कर सकते हैं Unacademy ऐप पर using the code DIGRAJ। DIGRAJ इस कोड का इस्तेमाल करके आप इन सारे फीचर्स को एक्सप्लोर कर सकते हैं। यहां तक चीजें समझ में आई। अब अगर हम बात करें कि यहां पे fastest, most comfortable and prestigious mode of transport क्यों लिखा है एयरवेज के लिए, तो ये समझो।
देखो फास्टेस्ट तो आपको पता है, पलक झपकते आप क्या है किलोमीटर्स क्रॉस कर जाते हैं, बहुत तेजी से चलता है ना, दो घंटे में आप क्या है, दो घंटे में आप सेंट्रल इंडिया से बेंगलोर पहुंच जाओगे, ठीक है। तो इस तरह से क्या है 24 घंटे के अंदर अंदर, 24 घंटे से भी कम में, ठीक है, अगर डायरेक्ट फ्लाइट होती तो आप दुनिया का पूरा चक्कर मार के आ सकते हो। तो fastest means of transportation airways, no doubt ये ट्रॉफी इसको दे दो, ठीक है। मोस्ट कंफर्टेबल, मोस्ट कंफर्टेबल इसलिए कहा गया है कि अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे एयरक्राफ्ट कैरियर्स वगैरह जो ऐसे होते हैं, ठीक है, प्राइवेट जेट ऐसे होते हैं कि जिनके अंदर इंटीरियर ऐसा बना रहता है कि लोगों के घर नहीं होते हैं, ठीक है, तो मोस्ट कंफर्टेबल भी हो गया। प्रेस्टीजियस, अब यहां पे ये शब्द है प्रेस्टीजियस मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट, तो एयरवेज को प्रेस्टीजियस मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट से क्यों जोड़ा जा रहा है? मतलब आप अगर देश में, देश के आम जनता का आउटलुक देखोगे तो ऐसा होता है कि अगर कोई बाय प्लेन ट्रेवल करके आया है ना, तो पूरा गांव पहले तो उसके डिस्कशन करेगा कि भैया प्लेन से आया है वो, ठीक है। तो इस तरह से क्या बहुत प्रेस्टीज एसोसिएट किया जाता है किसके साथ में, एयरवेज के साथ में। तो ये जो मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है ये क्या है, ये लीग अपार्ट हो गया, फास्टेस्ट, ठीक है, most comfortable and prestigious means of transportation की तरह इसे कंसीडर किया जाता है, ठीक। It can cover very difficult terrains like high mountains, dreary deserts, dense forest and also long oceanic stretches with great ease, ठीक है। ये जो पार्ट है ना, इस चीज को भी समझना अच्छे से कि एयरवेज की जब हम बात करते हैं तो एयरवेज क्या है, it can cover very difficult terrains like high mountains, dreary deserts, dense forest and also long oceanic stretches with great ease. तो आप क्या देख रहे हैं ना कि रोड ट्रांसपोर्टेशन की प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है कि अब जब जहां जमीन खराब खत्म हो गई है, जमीन खत्म हो गई तो अब आगे रोड नहीं बना पाओगे आप, ठीक है, समुद्र के नीचे से रोड बनाने से तरह है, ठीक। लेकिन अब क्या है कि एयरवेज में आप नीचे कुछ भी होता रहे, नीचे जंगल हो, नीचे डेजर्ट हो, नीचे ओशियन हो, कुछ भी हो, आप तो ऊपर ऊपर उड़ के चले जाओगे, ठीक है। तो ये एक एडवांटेज है क्या कि फिजिकल बैरियर्स जो रहते हैं, जो वाटरवेज के रास्ते में आ सकते हैं। वाटरवेज में भी क्या है कि जहां तक पानी है वहीं तक आपकी नाव जाएगी ना, ऐसा थोड़ी ना कि रोड पे जमीन पे जाते से नाव के अंदर टायर निकल आएंगे और नाव दौड़ा लगाने लगेगी, नहीं। तो दूसरे मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन में आपने फिजिकल बैरियर्स देखा था, फिजिकल लिमिटेशंस देखा था, लेकिन एयरवेज में ऐसा है it can cover very difficult terrains like high mountain से हिमालय के ऊपर से भी प्लेन उड़ते हैं, ठीक है। डेयरी डेजर्ट्स हैं तो वहां पे भी क्या है, जैसे आप देखेंगे तो सहारा डेजर्ट जो उसको भी कवर करके उसके ऊपर से भी प्लेन उड़ के जाता है। डेंस फॉरेस्ट हो चाहे अमेज़न का, तो वहां से भी क्या है प्लेन ऊपर उड़ के जाएगा। फिर चाहे पैसिफिक ओशियन का लंबा सा स्ट्रेच हो उसको भी प्लेन ऊपर से उड़ के कवर कर ही लेता है। तो कैसा भी फिजिकल बैरियर हो उसको पार किया जा सकता है with the help of airways, ठीक है। तो ये समझ में आया ना ये क्या चीज है। तो इसीलिए उसको क्या फास्टेस्ट, मोस्ट कंफर्टेबल और प्रेस्टीजियस एसोसिएट किया जाता है, इसीलिए महंगा होता है airways as a means of transportation. Clear हुआ? Air transport was nationalised in 1953। अगर आप एयर ट्रांसपोर्टेशन की बात करें तो ये क्या था, एयर ट्रांसपोर्टेशन पहले प्राइवेट प्लेयर्स हुआ करते थे। प्राइवेट प्लेयर्स मतलब क्या है, जैसे आप बात करते हैं किसकी, इंडियन एयरलाइंस की, तो स्टार्ट करी थी टाटा ब्रदर्स ने बहुत पहले, ठीक है, अब वापस आ गई टाटास के पास में। तो जैसे एयर इंडिया की अगर बात, वो इंडियन एयरलाइंस की अगर बात करें तो बहुत पहले प्राइवेट प्लेयर्स ने स्टार्ट करी थी, लेकिन 1953 में क्या होता है, 1953 में इसे नेशनलाइज कर दिया जाता है।
नेशनलाइज करने का मतलब क्या होता है समझते हो कि सरकार ने उसका कंट्रोल ले लिया। फिर 1990s के बाद में सरकार ने धीरे धीरे प्राइवेटाइज करा चीजों को। तो अब जैसे आप देखेंगे कि आज क्या है, एयर ट्रांसपोर्ट जो है, तो एयर ट्रांसपोर्ट में प्राइवेट प्लेयर्स भी है और वो नेशनलाइज भी, मतलब गवर्नमेंट का भी स्टेक है और गवर्नमेंट के स्टेट के स्टेक के साथ साथ में प्राइवेट प्लेयर जो है वो भी एयर ट्रांसपोर्टेशन में सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। अब अगर बात करें जैसे पवन हंस हेलीकॉप्टर लिमिटेड, तो government of India undertaking Pawan Hans helicopter limited जो है, तो ये कंट्री के अंदर हेलीकॉप्टर सर्विसेज प्रोवाइड करती है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडरटेकिंग है, ठीक है, it provides helicopter services to oil and natural natural gas corporation in its offshore operations to inaccessible areas and difficult terrains. तो गवर्नमेंट ने एयर ट्रांसपोर्टेशन एयरवेज के थ्रू लोगों को फैसिलिटीज प्रोवाइड करने के लिए क्या, जैसे आप देखोगे तो ये आम जनता की रीच में तो नहीं है, लेकिन इमरजेंसीज वगैरह में पवन पवन हंस हेलीकॉप्टर जो है मदद के लिए आते हैं, ठीक है। और बेसिकली फंक्शन क्या है कि it provides oil and natural gas, it it provides services to oil and natural gas corporations, ठीक है। तो Uh, क्या हो रहा है, ऑयल एंड गैस की अगर जैसे बात करें तो ऑयल एंड गैस की अगर जैसे बात करें तो क्या है, ऑफशोर ऑपरेशंस जो रहते हैं, जैसे मुंबई हाई हो गया, बेसिन हो गया, जो समुद्र में जहां से क्या है क्रूड ऑयल वगैरह निकाल के लाना है, तो वहां पे क्या है, वहां पे ट्रांसपोर्टेशन के लिए Pawan Hans helicopter limited helicopter limited जो है, ठीक है, लिमिटेड कह रहा हूं, तो वो क्या अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। तो government of India India undertaking, ठीक है, government of India undertaking undertaking department which provides airways, ठीक है, air services to oil and natural gas corporation. फिर इसके बाद जैसे देखोगे तो इंडियन एयरलाइंस का नाम आता है, ठीक है। Indian Airlines operation also extend to neighbourhood countries. Neighbourhood countries मतलब क्या है कि आप जैसे देखेंगे तो इंडियन एयरलाइंस जो है, एयर इंडिया जो है, तो वो क्या करता है, वो नेबरिंग कंट्रीज जो है हमारे नेबरिंग कंट्रीज फॉर एग्जांपल जो आजू बाजू के साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज हैं, श्रीलंका हो गया, पाकिस्तान हो गया, नेपाल हो गया, तो यहाँ पे आपको सर्विसेज मिलती है। साथ ही साथ आप देखेंगे तो दूसरे देश जो हैं, ठीक है, तो वेस्टर्न कंट्रीज में भी आपको क्या देखने को मिल जाएगी कि इंडियन एयरलाइंस जो है वो आपको सर्विस प्रोवाइड करती है, ठीक है, इंडियन एयरलाइंस आपको सर्विस प्रोवाइड करती है। पवन हंस हेलीकॉप्टर हो गया। अब फिर आगे बढ़ते हैं तो एयर ट्रैवल जो है, तो air travel is not within the reach of the common people. अगर मैंने जो आपको बताया ना कि देश में आधी जनता ऐसी है जिनके लिए कोई अगर एरोप्लेन से आ रहा है तो वो उनके लिए ऐसा हो जाता है कि भैया ये अपनी क्लास से बाहर है, ठीक है, प्लेन में उड़ के आया वो। तो उस तरह से क्या है कि जो आम जनता है ना, कॉमन मासेस जो है, तो it is not in reach of common masses. हर इंसान एयर ट्रैवल के थ्रू, एयरवेज के थ्रू ट्रैवल नहीं करता है। अब क्या होता है कि जो main area, main area in the sense, देखो मेन एज सच कुछ नहीं, लेकिन जैसे आप नदर्न इंडिया की, सदर्न इंडिया की बात करोगे तो ये क्या है, मेनलैंड कनेक्टेड है और यहाँ पे टेरेन जो है उतनी ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, मतलब यहाँ पे जो एरिया है, ज्योग्राफिकल एरिया, उतना डिफिकल्ट नहीं है। लेकिन इसी को अगर आप कंपेयर करोगे किससे, इसी को अगर आप कंपेयर करोगे नॉर्थ ईस्ट से, तो It is only in the north eastern states that special provisions are made to extend the services of common people. हो सकता है हेलीकॉप्टर में देश की जो जनता है, एक बहुत फैक्ट के साथ बता रहा हूं कि जो पूरी देश की जनता है उसमें से वन परसेंट ऐसे लोग होंगे, वन परसेंट भी बहुत बड़ा अमाउंट हो गया, ठीक है, मतलब बहुत बड़ा प्रपोर्शन हो गया कि ये लोग क्या कर पाते होंगे, कभी अपनी लाइफ में हेलीकॉप्टर में बैठ पाते होंगे। लेकिन नॉर्थ ईस्ट में हेलीकॉप्टर में बैठना थोड़ा सा कॉमन हो जाता है। क्यों? क्योंकि वहां पे जो टेरेन है ना, वहां की जो टोपोग्राफी है, वहां का जो आप कह सकते हैं फिजियोग्राफी है, डेंस फॉरेस्ट, हिल्स वगैरह, इसके चलते गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कुछ स्पेशल प्रोविजंस प्रोवाइड करती है, जिसके चलते क्या है, जिसके चलते एयरवेज की जो फैसिलिटी है वो आम जनता को एक्सटेंड की जा सके, एयरवेज की जो फैसिलिटी है वो आम जनता, कॉमन पीपल को एक्सटेंड किया जा सके। क्लियर हुआ? तो वैसे तो फिर एयरवेज जो है बहुत महंगा ही पड़ता है, आपको पता है, ठीक है। तो जोक्स अपार्ट, अगर हम यहाँ पे आए तो अब आपको एक चीज ध्यान रखना है कि इस चैप्टर का जो मैप वर्क आएगा उसमें मैंने आपको भी पिछले वीडियो में मेजर पोर्ट्स सारे वीडियो में ही प्लॉट करवा दिए थे। वैसे तो हम लाइव मैप प्लॉटिंग क्लास करेंगे एक, लेकिन उसके अलावा एयरपोर्ट्स भी ध्यान रखना, जैसे क्या हो जाएगा, इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट हो जाएगा, राजा संसी अमृतसर हो जाएगा, ठीक है, मीनमबक्कम चेन्नई हो जाएगा, फिर हैदराबाद हो गया, तो ये आपको कुछ छत्रपति शिवाजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट हो जाएगा। क्लियर हुआ? नेताजी सुभाष चंद्र बोस इंटरनेशनल एयरपोर्ट हो जाएगा। तो ये कुछ एयरपोर्ट जो हैं जो आपको इस चैप्टर से, इस टॉपिक से मैप वर्क पे आएंगे। वैसे हम प्लॉट करेंगे, ठीक है, तो बेफिक्र रहना, लाइव क्लास में वो भी प्लॉट कर लेंगे। तो this was all about air travel, simple short crisp topic था एयरवेज का। तो मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन तीनों कंप्लीट हो गए, lifelines of national economy का एक पिलर यहां पे कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट वीडियो में हम कम्युनिकेशन के बारे में पढ़ेंगे कि कम्युनिकेशन क्या है, वो हम नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे, समझेंगे, पढ़ेंगे। क्लियर हुआ? अभी के लिए stay connected, keep learning, signing off with this together we can, we will. Thank you, thank you very much.
Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Social School. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कम्युनिकेशन के बारे में। पिछले वीडियो में हम लोगों ने चैप्टर का एक पिलर जो है वो कंप्लीट कर लिया है। Lifelines of national economy की बात करें तो lifelines of national economy, lifelines का ऑब्जेक्टिव क्या है? कनेक्टिविटी डेवलप करना, ठीक है, इसीलिए लाइफलाइन कह रहे हैं। तो आपने देखा कि किस तरह से ट्रांसपोर्टेशन कनेक्ट किए हुए हैं हमें, तो वो ट्रांसपोर्टेशन क्या हो गया, एक मींस ऑफ कम्युनिकेशन हो गया। अब कम्युनिकेशन अपने आप में हमें जोड़ के रखता है। तो अब हम चैप्टर के सेकंड पिलर पे आ गए हैं। Second lifeline of national economy जो है वो कम्युनिकेशन है, कि कम्युनिकेशन किस तरह से देश को जोड़े रखा है, वो सारी चीजें हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। आप ये टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं उससे पहले एक इंपॉर्टेंट अपडेट ये है कि प्लीज डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल की, चैनल को ज्वाइन कर लेना, ठीक है, ताकि आपको क्या मिलते रहे, नोट्स मिलते रहे, अपडेट्स मिलते रहे कि कब कौन सा सेशन आने वाला है, कब कौन सी क्लास है। क्लियर है? ये पहली चीज हो गई। दूसरी चीज क्या है? दूसरी चीज ये है कि टेलीग्राम चैनल के साथ साथ में आप Unacademy ऐप जरूर डाउनलोड कीजिए, ठीक है, कि यहां पर बहुत सारे फीचर्स हैं जो आपको कहीं ना कहीं बेनिफिट्स देने वाले हैं, जैसे स्पेशल क्लास होती है जो कि एब्सोल्युटली फ्री होती है, उसके अलावा क्विज होते हैं, उसके अलावा नोट्स आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं, ओपन हाउस सेशन होते हैं जिसमें हम वन टू वन कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये सारे फीचर्स को आप एक्सप्लोर कर सकते हैं for free using the code D I G R A J Digraj. इस कोड का इस्तेमाल करके आप इन सारे फीचर्स को फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सप्लोर कर सकते हैं। कम्युनिकेशन, अब communication lifelines of national economy में क्यों इंपॉर्टेंट? क्योंकि हमें जोड़ के रखे हुए हैं और ये आजकल की बात नहीं है। Communication is not a new phenomenon, ठीक है। मतलब कम्युनिकेशन क्या है कि मैं आपसे बात कर पा रहा हूं, आप मुझसे बात कर पा रहे हैं, हम एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ये कम्युनिकेशन है। और कम्युनिकेशन एक न्यू फिनोमिनन नहीं है कभी से भी, मतलब कि जब से ह्यूमन सिविलाइजेशन स्टार्ट हुआ है, पहले भाषाएं नहीं थी तो लोग इशारों से बात करते थे, ठीक है, इशारों से बात करते लेकिन कम्युनिकेट करते थे, ठीक है। फिर क्या है, भाषाएं आई तो लोग बात कर, ऐसे बात करने लगे कि हाँ आवाज से बात कर रहे हैं, मतलब उस भाषा का इस्तेमाल करके। फिर क्या है, लोग दूर हो गए तो उन्होंने पत्र लिखना चालू कर दिया, कबूतर उड़ा देते थे, ठीक है। तो इस तरह से कम्युनिकेशन जो है ना, लोग आपस में जुड़े हुए हैं और लोगों का आपस में जुड़ना एक न्यू फेनोमेनन नहीं है, ठीक है, ये पुराने समय से हम आपस में जुड़े हुए हैं। क्लियर हुआ? हम भी आपस में जुड़े हुए हैं, ठीक। तो but the pace of change has been rapid in modern times. लेकिन ये जो लोगों का आपस में कनेक्शन है ना, लोगों का आपस में कम्युनिकेशन जो है, तो इसका जो पेस है चेंज का, कि पहले जैसे कबूतर उड़ा के बात कर लिया करते थे, पत्र पहुंचा देते थे, और आज आप क्या देखोगे तो आज बहुत सारे दूसरे अलग-अलग तरीके हो गए एक दूसरे से कम्युनिकेट करने के। अभी लाइव सेशन में आप उधर से लिख के पहुंचा देते हो, मैं आपको बोल के बता देता हूं, ठीक है। फिर क्या आता है, फिर जैसे अगर आप देखेंगे तो इंटरनेट पे आप मल्टीपल तरीके से वीडियो कॉल्स हैं, वीडियो मतलब आज के समय में कनेक्टिविटी तो आज से 10 साल पहले से और बेहतरीन हो गई है, ठीक है। नॉर्मल फोन कॉल की अपेक्षा वीडियो कॉल हो जाता है, वॉइस मैसेंजर हो जाता है, बहुत सारी चीजें हैं, ठीक है। तो यहां पे वही बताया गया है कि जो पेस ऑफ चेंज है ना, pace of change has been rapid in modern times, fine, rapid in modern times. और उसमें आप जैसे देखोगे तो लोग कैसे कम्युनिकेट करते हैं, तो कम्युनिकेशन को ब्रॉडली हम क्या करते हैं, दो कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं। एक हो गया पर्सनल कम्युनिकेशन और दूसरा हो गया मास कम्युनिकेशन। पर्सनल कम्युनिकेशन और मास कम्युनिकेशन में क्या डिफरेंस है? देखो, पर्सनल कम्युनिकेशन मतलब क्या है कि आपका फोन आपके फोन को आपने कान से लगाया, ठीक है, और वो उधर जिसके कान में दूसरे जिसे फोन लगाया उसी को सुनाई देगा, until and unless it is not a conference call. तो आप क्या है, जब पर्सनली किसी से कम्युनिकेट करते हैं तो वो पर्सनल कम्युनिकेशन हो जाता है, ठीक है। और मास कम्युनिकेशन क्या है, मास कम्युनिकेशन में आपने एक तरह से भंडारा कर दिया। भंडारा कैसे कर दिया? तो फॉर एग्जांपल ये यूट्यूब क्या एक मास कम्युनिकेशन का मीडियम है। कैसे मास कम्युनिकेशन का मीडियम है कि ये वीडियो आप देख रहे हैं, आपकी क्लास में जो आपके बाजू में दोस्त बैठता है वो भी देख रहा होगा, अगर आपने बताया होगा तो बताते हो कि नहीं, ठीक है। और इस तरह से क्या होता है कि मल्टीपल पीपल को जब आप क्या कर रहे हैं, एक साथ टारगेट कर लेते हैं, एक साथ अपना मैसेज डिलीवर कर सकते हो, तो मास कम्युनिकेशन में आ जाएगा। एग्जाम्पल्स तो पर्सनल सेलफोन हो गया, लेटर्स जो आप पर्सनली लिख रहे हैं वो सब पर्सनल कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन का पार्ट हो गया। और वैसे ही मास कम्युनिकेशन में न्यूज़पेपर, टेलीविजन, सोशल मीडिया, ये सब मास कम्युनिकेशन का पार्ट है, ठीक है। तो
अब यहां तक अगर हम चीजों को कनेक्ट करें तो क्या है कि कम्युनिकेशन एक कोई नया फिनोमेना नहीं है। Communication over the period of time, ठीक है, since the inception of human beings हम कम्युनिकेट कर रहे हैं एक दूसरे के साथ में। क्लियर हुआ? यह है कि इस कम्युनिकेशन का जो तरीका है, ठीक है, वेज ऑफ कम्युनिकेशन जो है तो over the period of time change जरूर हुए, वेज ऑफ कम्युनिकेशन चेंज जरूर हुए हैं, ठीक है। कुछ पर्सनल कम्युनिकेशन होते हैं, कुछ मास कम्युनिकेशन होते हैं। तो अब आपको अगर एक क्वेश्चन दो नंबर में आ जाता है कि differentiate between personal communication and mass communication, तो लिख पाओगे ना? तो personal communication include all those means of communication which are used to communicate personally with one another, and mass communications are those means of communication, ठीक है, which are used to communicate with the general masses in one go, ठीक है, एक साथ में आप क्या कर दे रहे हो, सबके साथ कम्युनिकेट कर पा रहे हो। इधर एग्जांपल लिख दो, इधर एग्जांपल लिख दो, दैट्स इट, ठीक। अब अगर हम बात करते हैं तो कम्युनिकेशन के अलग-अलग तरीके रहे हैं। तो जैसे इंडियन पोस्टल नेटवर्क एक तरीका, तरीका हो गया, एक चैनल हो गया इंडियन पोस्टल नेटवर्क, ठीक है। इंडियन पोस्टल नेटवर्क की अगर तारीफ में कुछ कहा जाए ना तो it is one of the largest postal network in the world. Indian postal network जहां बड़ी-बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियां जो हैं वो अपना कह सकते हैं पार्सल नहीं पहुंचा सकती, बड़ी-बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज जो अपना नेटवर्क नहीं पहुंचा सकती, अपने लोगों को स्टैब्लिश नहीं कर सकती है, देश के उस आखिरी कोने में भी आपको इंडियन पोस्टल नेटवर्क जाता हुआ देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इंडियन पोस्टल नेटवर्क जो है it is largest in the world, ठीक है, लार्जेस्ट पोस्टल नेटवर्क है। पोस्टल नेटवर्क में क्या पहुंचाओगे आप? पत्र, चिट्ठी, पैसा, ये सारी चीजें पहुंचाते हो, ठीक है। तो अब पत्र की बात आती है ना तो थोड़ा सा नॉस्टैल्जिक हो जाता हूं, ऐसा नहीं कि किसी, किसी ने मुझे पत्र लिखे हो बहुत सारे, लेकिन आप क्या है कि एक टाइम पीरियड रहा था, एक टाइम पीरियड था जब क्या था, मतलब मैं, मैंने भी शायद ये टाइम पीरियड देखा नहीं है, लेकिन उस चीज को कहीं ना कहीं जैसे कहते हैं ना कि वो जनरेशन का जो ट्रांजिशन है, अब आपकी जनरेशन, मैं भी ऐसा नहीं कि बाबा आदम के जमाने का हूं, लेकिन एक चीज बता रहा हूं कि जैसे नाइंटीज के जाने के बाद में, नाइंटीज के जाने के बाद में और अर्ली ट्वेंटीज वाला जो पीरियड रहा है, तो वहां पे ये प्रचलन था कि पत्र आते थे घरों में, देखते थे कि आप किसी ने आपको कुछ लिख के पहुंचाया, चिट्ठी आई है, ठीक है। तो वो उस, उस चीज के हिसाब से क्या है, इंडियन पोस्टल नेटवर्क जो है तो बहुत इंपॉर्टेंट रहा है, वर्ल्ड का लार्जेस्ट नेटवर्क है, ठीक है। इट हैंडल्स पार्सल्स, तो पार्सल्स तो आज भी हम पहुंचाते हैं, ठीक है। मुझे ही पार्सल में बहुत सारी चीजें आती है, जैसे ये स्लाइड चेंजर बाद में आया था पार्सल से, ठीक है। तो उस तरह से क्या है, it handles parcels as well as personal written communications. तो पर्सनल रिटन कम्युनिकेशंस का प्रचलन कम हो गया, व्हाट्सएप पे सीधे टाइप करके पहुंचा देते हैं, लेकिन इंडियन पोस्टल नेटवर्क का काम ये होता था कि वो पार्सल्स और साथ ही साथ पर्सनल रिटर्न कम्युनिकेशंस को हैंडल करता है, ठीक है। अब अगर आप जिसे देखेंगे तो कुछ मेल्स जो होते हैं, कुछ, कुछ चीजें फर्स्ट क्लास मेल की कैटेगरी में आती है, कुछ चीजें सेकंड क्लास मेल की कैटेगरी में आती है। यहां बच्चे कंफ्यूज रहते हैं। देखो फर्स्ट क्लास मेल कौन से हैं, तो आप कम्युनिकेशन पढ़ रहे हैं, कम्युनिकेशन में पर्सनल मींस ऑफ कम्युनिकेशन और मास कम्युनिकेशन दो चीज होती है। पर्सनल मींस ऑफ कम्युनिकेशन को जैसे फैसिलिटेट करने के लिए एक इंपॉर्टेंट चैनल जो है वो है Indian postal network. Indian postal network में जैसे आप देखेंगे तो कुछ फर्स्ट क्लास मेल्स होते हैं, तो इसमें कार्ड्स और एनवेलप्स होते हैं। लिफाफे में हो सकता है कि गांव से किसी ने, मतलब शहर से किसी ने अपने बूढ़े माँ बाप के लिए गांव में क्या है दो हजार रुपए का एक लिफाफा पहुंचाया हो, ठीक है। तो इस तरह से पैसे भी पहुंचाए जाते थे।
तो फर्स्ट क्लास मेल में कार्ड्स और एनवेलप पहुंचाए जाते हैं, airlifted between station covering both land and air, ठीक है। तो अब क्या होता है कि इन्हें एयरलिफ्ट किया जाता था। ये देखो, ये इंपॉर्टेंट मेल्स हैं, फर्स्ट क्लास मेल्स जो है इंपॉर्टेंट मेल्स की कैटेगरी में आते हैं। मान लो किसी को इंपॉर्टेंट लेटर है, किसी को कोई अर्जेंट क्या करना, पैसे पहुंचाना, ये सारी चीजें जो रहती थी, ठीक है। तो आज, अब आज क्या है, आज देखो कैसे चीजें डिजिटलाइज हो रही है, आगे भी पढ़ेंगे हम डिजिटल इंडिया वाला एक टॉपिक, ठीक, मतलब इसी टॉपिक में आगे तो अगली स्लाइड पर बताता हूं मैं आपको। तो लेकिन पहले ऐसा होता था कि जब कोई इतना ज्यादा ऑनलाइन नेट बैंकिंग वगैरह नहीं होती थी तो पैसे भी पहुंचाए जाते थे। तो ये क्योंकि इंपॉर्टेंट मेल्स होते हैं फर्स्ट क्लास मेल्स, तो इसमें फर्स्ट क्लास मेल में पहुंचाने में खर्चा भी ज्यादा लगता था। साथ ही साथ इन्हें एयरलिफ्ट किया जाता था between stations covering both land and air, तो बाय एयर ये मेल्स की डिलीवरी हो जाती थी। अब सेकंड क्लास मेल जो होते हैं, तो सेकंड क्लास मेल रिलेटिवली उतने इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं, ठीक है। तो जिसमें बुक पैकेट्स हो गया, रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर हो गया, पीरियोडिकल्स हो गया, ये सब सेकंड क्लास मेल में आ गए। तो carried by surface mail covering land and water transport. तो airlift first class mail important रहते तो इन्हें दिल्ली से मुंबई पहुंचाना तो बाय एयर पहुंचा दिया जाता था। लेकिन ये जो है ना, तो they these type of mails, second class mails जो है, तो इन्हें सरफेस मेल्स के थ्रू पहुंचाया जाता। तो रेलवेज हो गया, वाटरवेज हो गया, लैंड ट्रांसपोर्टेशन हो गया, उसके थ्रू पहुंचाया जाता है। और ये उतना महंगा नहीं होता पड़ता था, सेकंड क्लास मेल कम खर्चे में हो जाता था, ठीक है। और सेकंड क्लास मेल की एक और चीज क्या है विशेषता कि हाँ, ये उतनी इंपॉर्टेंट चीजों को कैरी नहीं करता था। क्लियर हुआ? तो जैसे फर्स्ट क्लास मेल्स इस तरह से लेटर्स, एनवेलप्स वगैरह हो गए, सेकंड क्लास मेल्स में आपके क्या हो जाते हैं, सरफेस मेल्स पे जो पार्सल्स वगैरह होते हैं, पैकेट्स, बुक पैकेट्स वगैरह, ये सारी चीजें आ जाती है। क्लियर हुआ? To facilitate quick delivery of mails in large towns and cities, six mail channels have been introduced recently. तो अब जैसे आप देखेंगे इंडियन पोस्टल नेटवर्क ने अपनी डिलीवरी को और बेहतरीन तरीके से फैसिलिटेट, मतलब अपने डिलीवरी को और फास्ट करने के लिए सिक्स डेडिकेटेड मेल चैनल्स एस्टैब्लिश किए। वो कौन से मेल चैनल्स हैं? तो जैसे राजधानी चैनल हो गया, मेट्रो चैनल हो गया, green channel, business channel, bulk mail channel and periodical channels, ठीक है। तो इस तरह से छह जो है डेडिकेटेड चैनल्स जो है, six mail channels have been introduced recently by Indian postal network. समझ में आया? अब आगे बढ़ते हैं। तो ये इंडियन पोस्टल नेटवर्क एक चैनल ऑफ कम्युनिकेशन है, उसके अलावा भी तो कम्युनिकेट करते हैं। तो one of the largest telecom network in India is India one of the largest telecom network in Asia. हाँ, वही मैं सोच रहा क्या लिखा है। तो अब दूसरा तरीका क्या है लोगों के बीच में कम्युनिकेशन बढ़ाने का, इंडियन पोस्टल नेटवर्क ने आपके जो मेल्स रहते हैं, पार्सल्स, पैकेट्स, लेटर्स, वो हो गया। दूसरा तरीका यह है टेलीकॉम सेक्टर के थ्रू हम एक दूसरे से कम्युनिकेट करते हैं, ठीक है। तो जैसे आपने ट्रांसपोर्टेशन में लैंडवेज, एयरवेज, वाटरवेज पढ़ा था ना, वैसे ही कम्युनिकेशन में अलग-अलग मींस ऑफ कम्युनिकेशन पढ़ रहे हो। और मैंने आपको चैप्टर के स्टार्टिंग में इंट्रोडक्टरी वीडियो में ही बताया था कि कम्युनिकेशन और ट्रांसपोर्टेशन को सेक्लूजन में मत देखना कि कम्युनिकेशन अलग है, ट्रांसपोर्टेशन अलग है। ट्रांसपोर्टेशन को बेहतर बनाना है तो कम्युनिकेशन उसमें मदद करता है आपकी। कैसे? कि आप यहां से निकल रहे हो, फोन लगा के बता दोगे हाँ मैं निकल गया, तो ट्रांसपोर्टेशन को फैसिलिटेट कर रहा है कम्युनिकेशन। आगे समझ में? तो कम्युनिकेशन, ट्रांसपोर्टेशन, सारी चीजें एक साथ मिलके क्या करती है, चीजों को कनेक्ट करती है, lifelines of national economy बनती है। तो अगर आप यहां देखेंगे तो India, India is considered as the one of the largest telecom network in Asia. India is considered as the one of the largest telecom network. मतलब क्या है, क्योंकि इंडिया जो आप देखोगे एशिया में सबसे ज्यादा पॉपुलेटेड कंट्री चाइना, चाइना के बाद हम पीछे खड़े हैं इंडिया, ठीक। तो उस सेंस में अब जब इतनी सारी जनता जनार्दन है, और जनता जनार्दन जो है तो वो क्या है, हर, हर एक इंसान क्या है रखा है, आज क्या कर रहा है, अपने जेब में एक, अ, सेलफोन लेके घूम रहा है, ठीक है। तो उस तरह से क्या है कि जितने ज्यादा सेलफोन होंगे उतने ज्यादा टेलीकॉम नेटवर्क जो होगा वो एक्सपैंड होगा, उतनी ज्यादा सिम्स होंगी, उतने ज्यादा आप क्या कह सकते हैं कंज्यूमर बेस होगा। तो इंडिया को, इंडिया को one of the largest telecom network in Asia consider किया जाता है, क्योंकि हमसे आगे चाइना भी है। समझ में आया? More than two third of the villages in India have already been covered with subscriber trunk dialling STD telephone facility. ये देखे होंगे आपने बूथ इस तरह के, ठीक है। अब जो विलुप्त हो गए थोड़े से, विलुप्त ऐसे हो गए कि अब क्या है, अब क्योंकि सबके पास पर्सनल फोन है तो अब इन, अ, एसटीडी बूथ्स में लोग जाना कम पसंद करते हैं, लेकिन, लेकिन इसका भी एक जमाना था। क्या होता था, ऐसे सिक्के डालने वाले भी आते थे, सिक्के डालो वो घुमाओ चक्रा एक, ठीक है, तो फिर वो ट्रिंग ट्रिंग बजता था और फिर एक मिनट बात होती थी, और अगर सिक्का नहीं डाला तो कट जाता था फोन। कभी क्या है इससे फोन, ठीक है। तो इस तरह से क्या है कि एसटीडी हो गया, पीसीओ हो गया, आईएसडी हो गया, तो ये सब्सक्राइबर ट्रंक डायलिंग जो है, तो इसके ये जो फैसिलिटी है, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नियरली टू थर्ड विलेजेस को एसटीडीज के थ्रू कनेक्ट करके रखा है, जिनका आजकल इस्तेमाल कम है, लेकिन फिर भी जिन एरियाज में कह सकते हैं कि टेलीकॉम ऑपरेटर्स के नेटवर्क नहीं पहुँचते, वहाँ गवर्नमेंट ऐसे पहुँच जाती है, ठीक। फिर क्या है, the government has made special provisions to extend 24 hours STD facility to every village in the country, ठीक है। गवर्नमेंट ने स्पेशल प्रोविजन बनाए हैं क्या कि 24 आवर्स एसटीडी फैसिलिटी रहे ताकि कनेक्टिविटी बनी रहे, चाहे कितना भी रिमोट विलेज क्यों ना हो। Integrating the development in space technology with communication technology, और ये कैसे पॉसिबल हो पाया, क्योंकि आप स्पेस टेक्नोलॉजी को कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी से जोड़ रहे हैं। तो क्या है, सैटेलाइट कनेक्शंस वगैरह जो इसके थ्रू आज क्या है, आज इंटरनेट कॉल्स ये सारी चीजें 24 आवर्स अवेलेबल है। क्यों? क्योंकि अब सब कुछ सैटेलाइट कम्युनिकेशंस के थ्रू जुड़ा हुआ है, ठीक है। फिर क्या है, फिर आगे अगर बढ़ते हैं तो अब यहाँ पे अब आपको ट्रांजिशन समझ में आ रहा है कि कैसे सिर्फ हम पहले फोन पे बात करते थे कम्युनिकेशन के हिसाब से, लेकिन आज चीजें डिजिटलाइज हो रही है कि आज आप फोन से सब कुछ कर रहे हैं। फोन से पैसा भी ट्रांसफर हो रहा है, फोन से बुकिंग भी हो रही है, फोन से आप जैसे देखेंगे तो क्या पढ़ाई भी हो रही है, सब कुछ फोन से हो पा रहा है, ठीक है। तो डिड यू, मतलब आप जैसे अगर यहाँ समझेंगे तो ये डिजिटल इंडिया जो है ये डिजिटलाइजेशन को दर्शाता है। Digital India is an umbrella program to prepare India for a knowledge based transformation, ठीक है। Knowledge based transformation in the sense कि लोगों को ज्ञान दिया जाए डिजिटलाइजेशन के बारे में, ठीक है। It focuses on the focus of digital India program is on being transformative to, to realize transformative, transformative to realize Indian talent plus information technology to convert a India for tomorrow. It is also making technology central to enabling change. मतलब डिजिटल इंडिया का कुल मिला के जो ऑब्जेक्टिव है वो तीन शब्दों में समझ सकते हैं हम, क्या कि इंडियन टैलेंट जो है आईटी, इंडिया में टैलेंट की कमी नहीं है, ठूस ठूस के भरा है, ठीक है, टैलेंट ठूस ठूस के भरा है। उस इंडियन टैलेंट को इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की मदद से, आईटी की मदद से, यहाँ पे फिर आईटी आ गया एक और, आईटी की मदद से हम क्या कर सकते हैं, इंडिया टुमारो बना सकते हैं। मतलब कल का जो भारत बनेगा हमारा वो कैसा हो, कल का भारत जो हम बनाए तो वो कहीं ना कहीं जो
वर्ल्ड में चेंज आ रहा है, ड्रास्टिक डिजिटलाइजेशन आ रहा है, उस डिजिटलाइजेशन का इस्तेमाल करके आगे बढ़े, ठीक है। एक डिजिटल डिवाइड वाली चीज भी होती है कि जैसे आज अगर आप देखोगे तो आज हर इंसान क्या है वो मतलब आज की जनरेशन जो है, अब बच्चा पैदा होता है दो साल का होता है पूरा फोन चलाने लगता है, लेकिन वहीं पे कोई बुजुर्ग है जो साठ साल के हो गए तो उनको ऐसा लगता है यार ये दो साल में सीख गया, मैं साठ साल का हो गया अभी तक नहीं सीख पाया, ठीक है। तो एक डिजिटल डिवाइड भी है सोसाइटी में, ठीक है, that is also a matter of concern. और उसी उसी के चलते डिजिटल इंडिया जैसे ड्राइव्स चलाए जाते हैं ताकि क्या हो कि डिजिटल लिटरेसी को प्रमोट किया जाए। फॉर एग्जांपल ये आपने भी देखा होगा कि हो सकता है कि आप जितना कंफर्टेबल हैं फीचर्स के साथ में, फोन्स के साथ में, वेबसाइट्स के साथ में, अलग-अलग इंटरफेस के साथ में, उतना आपके पेरेंट्स नहीं हो पाए होंगे, ठीक है। तो digital drive, digital digitalization, education for digital India is also very important and the focus of digital India is that only. क्या कि इंडियन टैलेंट को इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के साथ जोड़ के कल का भारत इंडिया टुमारो बनाया जाए, ठीक है। And is also and is on making technology central to enabling change, ठीक है। तो अगर बदलाव कल को आता है सोसाइटी में तो टेक्नोलॉजी सेंट्रिक हो, लोग अडेप्टिव हो कि हाँ हम टेक्नोलॉजी के साथ में कंफर्टेबल हैं, समझ में आया, ये चीज रहती है। अब मास कम्युनिकेशन की अगर हम बात करें तो provides entertainment and creates awareness among people about various national programs and policies. तो पर्सनल कम्युनिकेशन में आपने क्या देख लिया, पर्सनल कम्युनिकेशन में आपने इंडियन पोस्टल नेटवर्क देख लिया। इंडियन पोस्टल नेटवर्क पर्सनल कम्युनिकेशन का ही तरीका है ना कि आप जो लेटर लिख के पहुंचाएंगे तो पोस्टल नेटवर्क लेके जरूर जा रहा है, पोस्टमैन डाकिया डाक लाया, ऐसा गाना भी आता था ना एक, ठीक है। तो वो डाकिया आपका डाक लेके जाएगा, लेकिन ऐसे तो नहीं लोगों को पढ़ते पढ़ते सुनाते हुए जाएगा, वो पर्सनल मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन था, ठीक है। Telecom personal means of communication में आ गए। अब अगर आप मास कम्युनिकेशन पे जाते हो तो मास कम्युनिकेशन में क्या क्या है, मतलब वही है कि आप बहुत सारे लोगों से एक साथ कम्युनिकेट कर पाओ, वो मास कम्युनिकेशन की मदद से करोगे। तो mass communication provides entertainment and create awareness among people about various national programs and policies. तो मास कम्युनिकेशन का ऑब्जेक्टिव ये होता है कि लोगों को एंटरटेन किया जा सके, मतलब हर दिन काम काम काम, उसमें क्या होगा कि आदमी एंटरटेन नहीं होगा तो एक दिन बैठ जाएगा खाली, ठीक, मतलब थक के। लेकिन यहां पे आप क्या देखेंगे कि एंटरटेनमेंट भी लाइफ का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो जैसे अगर आप देखेंगे तो मास कम्युनिकेशन जो होता है it provides entertainment and creates awareness among people, ठीक है, about various national programs and policies, ठीक है। तो जैसे अब क्या हो रहा है कि फॉर एग्जांपल आपने देखा ही होगा मास कम्युनिकेशन में जैसे टेलीविजन हो गया, अब टेलीविजन पे जब चुनाव आने रहेंगे तो मेरा वोट मेरा अधिकार करके एडवर्टाइजमेंट आएंगे, अमिताभ बच्चन आएंगे वहां पे एडवर्टाइजमेंट करेंगे। क्यों? क्योंकि वो मास कम्युनिकेशन की मदद से आप अवेयरनेस लोगों तक पहुंचा सकते हो। आप देखते होंगे यूट्यूब पर भी आपको बहुत सारे ऐसे एड मिलते होंगे जो किसी चीज का प्रमोशन नहीं कर रहे हैं, जो किसी चीज का आ, कह सकते हैं आ, आ, किसी चीज की मार्केटिंग नहीं कर रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं, अवेयरनेस, जस्ट फॉर अवेयरनेस कुछ ऐड आते हैं, जैसे मास्क लगाओ वाला, ठीक है। तो इस तरह से क्या होता है कि मास कम्युनिकेशन एक इंपॉर्टेंट पार्ट हो सकता है लोगों तक मैसेज पहुंचाने के लिए, लोगों के एंटरटेनमेंट का भी, ठीक है। कुछ बच्चे बोलते हैं सर हम आपके वीडियो देख के एंटरटेन ही हो लेते हैं, ठीक है। तो मास कम्युनिकेशन क्या है, एंटरटेनमेंट का भी एक जरिया होता है। तो अब उसके लिए क्या है, उसके लिए जैसे रेडियो हो गया, दूरदर्शन हो गया। रेडियो क्या है? तो ऑल इंडिया रेडियो आकाशवाणी जो है, एक समय था जब इंटरटेनमेंट कैसे होता था पता है? जब इंटरटेनमेंट ऐसे होता था, मतलब ऐसे कुछ आपने, अब ये चीजें मूवीज में ही देखने को मिलती है, लेकिन ये एक समय पे लोगों की लाइफ का पार्ट था। क्या कि एक रेडियो रख लिया है, पूरा गांव बैठ गया आजू बाजू, उसमें कमेंट्री चल रही है, क्रिकेट चल रहा है और मजे ले रहे हैं, ठीक है। तो वो भी एक तरीका था एंटरटेनमेंट का। तो वैसे रेडियो जो है, all India radio, Akashvani was was कहना सही रहेगा क्योंकि अब उतना इंपॉर्टेंस रह नहीं गया है, लेकिन फिर भी आज भी जैसे आप देखोगे तो जो न्यू रेडियो चैनल्स हैं, अब दुनिया भर के रेडियो चैनल आ गए हैं। कैसे? 98.5 माई एफएम, रेड एफएम, ठीक है, रेडियो मिर्ची, आलू भटे, पका, पता नहीं कौन कौन से कितने सारे रेडियो नेटवर्क्स आ गए। लेकिन उसके अलावा भी जैसे अगर आप देखोगे तो जो गवर्नमेंट ओन्ड रेडियो चैनल है जो अवेयरनेस के लिए, एंटरटेनमेंट के लिए यूज किया जाता है, आकाशवाणी, ठीक है, तो वो एक आकाशवाणी हो गया। फिर दूरदर्शन जो है, तो दूरदर्शन इज लीग अपार्ट, दुनिया में कहीं भी कुछ भी होता रहे, सब अलग अलग अपनी टीआरपी में लगे रहते हैं। दूरदर्शन देता है क्वालिटी कंटेंट। अभी मैं आप लोगों को एक होमवर्क देता हूं, आप बताएंगे कि आपका और दूरदर्शन का क्या संबंध रहा है। कभी देखा है दूरदर्शन पे कुछ, कौन से प्रोग्राम्स देखे हैं? बहुत अच्छे अच्छे प्रोग्राम्स एक समय पे आते थे, ठीक है। तो दूरदर्शन न्यूज से लगा के, मैच लगा के, संडे वनडे को पिक्चर दिखा के, जो घरेलू प्रोग्राम्स आते हैं वो दिखा के, सारी चीजें जो है दूरदर्शन पे आपको जानने को मिल जाती थी। तो अब जैसे गवर्नमेंट का रेडियो चैनल आकाशवाणी हो गया, गवर्नमेंट का टेलीविजन चैनल जो है, ठीक है, गवर्नमेंट ओन्ड। अब जैसे और भी चैनल्स है बहुत सारे, टेलीविजन चैनल्स में आप देखोगे जी हो गया, सोनी हो गया, कितने सारे अलग अलग कलर्स वलर्स, बहुत सारे चैनल। लेकिन गवर्नमेंट का जो मास कम्युनिकेशन का मीडियम है इन टेलीविजन, ठीक है, तो टेलीविजन चैनल जो है वो है दूरदर्शन, ठीक। The national television channel of India is one of the largest terrestrial network in the world. और Doordarshan one of the largest terrestrial network इसलिए क्योंकि इसके यूजर्स इतने, हर घर में टीवी में दूरदर्शन मिल जाएगा, ठीक, वो चीज हो गई है। India publishes a large number of newspapers and periodicals annually. तो मास कम्युनिकेशन में रेडियो हो गया, टेलीविजन हो गया, उसके अलावा क्या है, उसके अलावा न्यूज़पेपर्स और पीरियोडिकल्स भी आते हैं। न्यूज़पेपर्स डेली वाले हो गए, पीरियोडिकल्स मान लो कि कोई मंथली मैगजीन होगी तो वो पीरियोडिकल्स की कैटेगरी में आ जाएंगी, ठीक है। तो जैसे अगर आप क्या देखेंगे, जो मास कम्युनिकेशन में गवर्नमेंट का जो गवर्नमेंट प्रेस रिलीज करती है, तो गवर्नमेंट प्रेस रिलीज किससे करती है, पीआईबी, ठीक है। बहुत सारे बच्चे जो कॉम्पिटिटिव की तैयारी कर रहे हैं तो पीआईबी के पीछे लगे रहते हैं कि हाँ यहाँ पे कुछ जेन्युइन प्रेस रिलीज आएगी। फिर दूरदर्शन चैनल हो गया, सत्यम शिवम सुंदरम, उसका टैगलाइन ही अपने आप में इतना दमदार है। फिर वैसे ही क्या होता है गवर्नमेंट के अगर आप जैसे देखोगे तो India is largest, India is the largest producer of feature films in the world. Feature films मतलब क्या है कि आप इंडिया में जैसे देखोगे तो बॉलीवुड, हॉलीवुड, टॉलीवुड और फिर भोजपुरी सिनेमा, नॉर्थ ईस्ट की अलग सिनेमा, कितनी सारी मूवीज बनती है हमारी कंट्री में, ठीक है। और फिर क्या है, आजकल क्या है, हर कोई फिल्म प्रोड्यूसर, फिल्म मेकर बन जाता है। कैसे? कैमरा उठाना है, बस शॉर्ट फिल्म बनाएंगे, अपने यूट्यूब चैनल पर डाल देंगे, बन गए हम भी, ठीक है, हम भी फीचर फिल्म बना रहे एक तरह से। तो इस तरह से इंडिया जो है, India is largest producer of
feature films in the world. समझ में आया? The Central Board of Film Certification, ये ध्यान रखना, Central Board of Film Certification का काम क्या है? वो केची लेके ही घूमते हैं। केची लेके इसलिए घूमते हैं कि उन्हें ऐसा लगता है कि किसी सीन को सेंसर करना है, किसी मूवी को सेंसर करना है, कुछ कट करना है, तो वो काम कौन करता है? क्योंकि अब देखो क्या होता है, आ, हर चीज को सेंसर किया जाता है वैसे तो, लेकिन न्यूज़पेपर्स हो गया, पीरियोडिकल्स हो गए, इसका उतना इंपैक्ट नहीं होगा। लेकिन मूवीज वगैरह जो विजुअल प्रेजेंटेशन दिया जाता है वो तो समाज को आ, वो क्या दिखा रहे हो आप, उसको सेंसर करना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो Central Board of Film Certification जो है, ठीक है, ये क्या है? Central Board of Film Certification is the authority to certify both Indian and foreign films. Indian और फॉरेन फिल्म्स को सर्टिफाई करने के लिए जो है Central Board of Film Certification जो है उसका ये काम होता है, ठीक है। तो फिल्म्स वगैरह जो हो गया, ये भी एक मास कम्युनिकेशन का पार्ट हो गया। तो ये सारा सब कुछ आपने मास कम्युनिकेशन में पढ़ा, कम्युनिकेशन में पढ़ा। तो एक बार हम क्या करते हैं, सारी चीजों को समेट लेते हैं। Communication as a means of communication, as a means of communication, ठीक है। तो कम्युनिकेशन क्या है? Lifelines of national economy की तरह कैसे आपको समझ में आया? क्योंकि हमें जोड़ के रखता है, पर्सनल लेवल पे भी, मास लेवल पे भी। पर्सनल लेवल पे इंडियन पोस्टल नेटवर्क, टेलीकॉम्स के बारे में आपने पढ़ा, वैसे आप डिजिटलाइजेशन के बारे में भी पढ़ रहे हैं। दूसरी चीज क्या है? दूसरी चीज जो आपने मास कम्युनिकेशन में देखी, तो गवर्नमेंट का रेडियो चैनल है, आकाशवाणी, टेलीविजन चैनल है, दूरदर्शन, ठीक है। वैसे ही न्यूज़पेपर्स और पीरियोडिकल्स भी बहुत सारे कंट्री में प्रिंट होते हैं, ठीक। Film certification, films largest producer of कह सकते हैं फीचर फिल्म्स हैं अगर इंडिया, तो यहाँ पे उन फिल्म्स को सर्टिफाई करना भी बहुत ज्यादा जरूरी है, सेंसर करना भी जरूरी है। तो वो सारा सब कुछ आपने इस वीडियो में पढ़ा, जाना, समझा। दो पिलर्स चैप्टर के हमारे कंप्लीट हो गए, ट्रांसपोर्टेशन, कम्युनिकेशन, दोनों ही lifelines of national economy है। तीसरी चीज है ट्रेड। तो ट्रेड को हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं, जानने वाले हैं, समझने वाले हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Stay connected, keep learning, signing off with this together we can, we will. Thank you, thank you. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Social School. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे इंटरनेशनल ट्रेड के बारे में। इंटरनेशनल ट्रेड क्या है, इस चीज को आपको समझना है यहाँ पे। सिंपल अगर टॉपिक को देखो तो, लेकिन पहले कनेक्ट कर लो। अभी तक हमने क्या पढ़ा है वो सारी चीजें मैं आपको बता देता हूं, कनेक्ट करवा देता हूं, उसके बाद आगे बढ़ेंगे, क्योंकि ये चैप्टर का लास्ट पिलर है। लास्ट पिलर कैसे है चलो देखते हैं। तो आपने चैप्टर उठाया, क्या चैप्टर का क्या नाम क्या था हमारा? Lifelines of national economy, ठीक है। तो लाइफलाइंस को जब आप पढ़ना स्टार्ट करते तो आपने क्या देखा कि लाइफलाइंस को हम अलग-अलग डोमेन में पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो ट्रांसपोर्टेशन एक इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है, ठीक। तो ट्रांसपोर्टेशन एक इंपॉर्टेंट पार्ट हो गया lifelines of national economy का। ट्रांसपोर्टेशन के बाद जैसे अगर आप देखोगे तो कम्युनिकेशन एक इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है, ठीक है। तो कम्युनिकेशन एक इंपॉर्टेंट पार्ट हो गया। कम्युनिकेशन के बाद जैसे अगर आप देखोगे तो अब जो तीसरी चीज हम पढ़ने वाले हैं वो है ट्रेड, ठीक है। तो ट्रेड को हम क्या करेंगे, ट्रेड कैसे lifelines of national economy बन गया। तो अब देखो ये आप ट्रांसपोर्टेशन भी कर रहे हैं चीजों का, कम्युनिकेट भी कर रहे हैं। अल्टीमेटली ट्रांसपोर्टेशन और कम्युनिकेट, कम्युनिकेशन जो है ये किसे फैसिलिटेट करता है? ट्रेड को ही फैसिलिटेट करता है। ट्रेड की मदद से ही हम जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो ट्रेड क्या है वो हमें समझना है। ट्रेड सिंपल है, movement of goods over the space, trade हो गया वो एक जगह से दूसरी जगह। इंटरनेशनल क्या हो गया, और यही मूवमेंट जब एक देश से दूसरे देश में हो रहा हो तो वो इंटरनेशनल ट्रेड हो गया। सिंपल है। तो वही सारी चीजें, ठीक है। बैलेंस ऑफ ट्रेड क्या होता है, तो इन सभी एस्पेक्ट्स को हम क्या करेंगे इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। I hope you will enjoy this, ठीक। लिंक दी गई है डिस्क्रिप्शन में, तो इस लिंक को ज्वाइन कर लेना, आपको टेलीग्राम चैनल में गिर पड़ोगे वहां पे, ठीक है। तो वहां से आप क्या कर सकते हो, पीडीएफ वगैरह सारी चीजें मिल जाएंगी, नोट्स डाउनलोड कर सकते हो, कब कौन सा सेशन आने वाला है उस चीज पे अपडेट आपको मिलती रहेगी। साथ ही साथ आप Unacademy ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। Unacademy ऐप जरूर डाउनलोड कीजिए क्योंकि यहां पर आपको बहुत सारे एक्साइटिंग फीचर्स मिलेंगे, ठीक है। इन सारे फीचर्स को आप एक्सप्लोर कर सकते हो using, using the code DIGRAJ Digraj. Features क्या होंगे, तो स्पेशल क्लास होती है, नोट्स आप यहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। पोल्स होते हैं, ठीक, पोल्स के साथ साथ में live quizzes, scholarship exams, multiple features हैं। सारे फीचर्स को एक्सप्लोर कीजिए using the code DIGRAJ Digraj. Fine, चलिए तो अब जैसे देखते हैं ट्रेड क्या है। ट्रेड क्या है, what do you understand by trade? Trade मतलब एक्सचेंज ऑफ कमोडिटीज, ठीक है। कमोडिटीज का एक्सचेंज होना ट्रेड है। ओवर द स्पेस आप देखते हैं तो जो भी चीजें प्रोड्यूस हो रही है ना, मान लीजिए क्या हो रहा है, कहीं गेहूं प्रोड्यूस हो रहा है, तो ऐसा नहीं कि उस गेहूं का कंजम्पशन वही हो जाएगा, गेहूं खाने वाले शायद 100 किलोमीटर दूर बैठे होंगे, ठीक है। तो वो यहां से वहां तक कैसे जाएगा, तो गेहूं दौड़ा लगा के थोड़ी ना पहुंच जाएगा, उसे क्या किया जाता है, मूव करवाया जाता है। तो ट्रांसपोर्टेशन यहां पे इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। और ये जो मूवमेंट ऑफ गुड्स हो रहा है ये क्या हो गया, ये ट्रेड की पार्ट में आ जाएगा। अब ट्रेड जो होता है, ट्रेड, ट्रेड करने के लिए आपको क्या लगती है, जगह लगती है ना। कोई भी चीज का ट्रेड हो रहा है तो जहां पे ट्रेड होता है, जहां पे सामान खरीदा जाता है, बदला जाता है, वो प्लेस जो रहती है उस प्लेस को आप मार्केट कहते हो, ठीक है। अब ये ट्रेड जो है, ठीक है, और ये मार्केट प्लेस में होता है ट्रेड, ठीक है। Trade takes place in the market and market तक ट्रेड जो होना है तो वो अलग-अलग तरीके से जा सकते हो आप मार्केट तक, sea route, air route, land route, transportation में सब पढ़ा हमने, ठीक है। कनेक्ट कर पा रहे हो ना चीजों को। तो इस तरह से मार्केट क्या है, जगह है जहां पे ट्रेड होना है। ट्रेड मतलब क्या है, जहां पे सामान आप बदलेंगे, सामान का बदलना ट्रेड होता है। और ये सामान का बदलना आप समुद्र के रास्ते से, हवा के रास्ते से और जमीन के रास्ते से जैसे करना है वैसे कर सकते हो। और जब यही पूरा फिनोमिना, ठीक है, यही पूरा फिनोमिना एक्सचेंज ऑफ गुड्स जो है ये कहां पे होता है, जब ये बिटवीन कंट्रीज होता है, एक देश से दूसरे देश के बीच में होता है, ठीक है। से फॉर एग्जांपल क्या है कि इंडिया से चाइना अगर सामान भेजा जा रहा है, ठीक है, चाइना से इंडिया में बुलवाया जा रहा है, हम तो नहीं बुलवा रहे भैया, ठीक है, तो वो क्या होता है, वो इंटरनेशनल ट्रेड हो जाता है, फिर वो एक इंटरनेशनल ट्रेड हो जाता है। तो the exchange of goods among people, states and countries is referred to as trade, ठीक है। And this exchange of goods among people, states and countries जो है, तो this can take place from sea, air और लैंड, ठीक है। तो ये एक्सचेंज ऑफ गुड्स ट्रेड कहलाता है। अब जब यही ट्रेड क्या होने लगता है, दो कंट्रीज के बीच में होने लगता है, when the trade is between two countries it is called international trade. जब ट्रेड दो देशों के बीच में होता है तो यह एक इंटरनेशनल ट्रेड कहलाता है। सिंपल
एज इट इज, ठीक है, जैसा लिखा है वैसा का वैसा सिंपल है। तो with the advancement of international trade of a country, of a country is and the advancement of international trade of a country is an index of its economic prosperity. What, what does this uh, point is trying to explain? कि जितना ज्यादा इंटरनेशनल ट्रेड होगा ना किसी भी देश में, अब ट्रेड में आप ऐसा तो नहीं ना कि कंट्री की मिट्टी उठा उठा के पहुंचा दोगे, ट्रेड में अल्टीमेटली आप प्रोडक्ट्स को डील, अ, पहुंचाओगे, सर्विसेज को पहुंचाओगे। तो जितना ज्यादा इंटरनेशनल ट्रेड होगा तो वो किस चीज का इंडेक्स है पता है, वो एक बैरोमीटर है, ठीक है। तो economic barometer of the country, economic barometer of the country मतलब क्या है कि आप उसमें कंट्री की इकोनॉमिक, इकोनॉमी की ग्रोथ देख सकते हैं, ठीक है। आप ये देख सकते हैं कि अगर किसी कंट्री में इंटरनेशनल ट्रेड ज्यादा हो रहा है तो या तो वो कंज्यूम कर रहे होंगे या फिर वो क्या कर रहे होंगे, या फिर वो एक्सपोर्ट कर रहे होंगे, प्रोडक्ट्स को अपने देश से बेच रहे होंगे। एक्सपोर्ट कब कर पाएंगे? जब उनके पास होगा खुद के पास, और इंपोर्ट भी कब कर पाएंगे? जब उनके पास पैसा होगा खरीदने का। समझ में आ रहा है? तो इस तरह से क्या है कि एडवांसमेंट जो है इंटरनेशनल ट्रेड का किसी भी देश का, ठीक है, this is an index of its economic prosperity, कि पैसा है तभी आप बेच पा रहे हो या खरीद पा रहे हो, ठीक है। तो international trade is considered as the economic barometer for a country. किसी भी देश के लिए इंटरनेशनल ट्रेड को एक इकोनॉमिक बैरोमीटर की तरह कंसीडर किया जाता है। ये समझ में आया इकोनॉमिक बैरोमीटर क्या हो गया, ठीक। फिर अगर आगे बढ़ते हैं तो रिसोर्सेज आर स्पेस बाउंड। अब रिसोर्सेज की अगर हम बात करें तो resources are space bound. Resources space bound कैसे होते हैं कि जो भी आपके पास रिसोर्स है, ठीक है, जो भी आपके पास रिसोर्स है वो जहां मैंने अभी गेहूं वाला एग्जांपल किया, जहां प्रोड्यूस हो रहा है वहीं कंज्यूम नहीं हो जाता है, आपको ट्रेड करना ही पड़ेगा, आपको इंटरनेशनल ट्रेड करना ही पड़ेगा। No country can survive without international trade. और इंटरनेशनल ट्रेड में क्या करते हैं, फॉर एग्जांपल इंडिया में जिस चीज की कमी होगी हम वो दूसरे देश से बुलाएंगे और यहां जो सरप्लस होगा ये दूसरे देश पहुंचाएंगे। तो इसी के चलते आप क्या सीखते हैं, इसी के चलते ये सीखते हैं कि when resources are space bound no country can survive without international trade. इसी के लिए we are required to do international trade, we are required to do trade. और इस तरह से हम कनेक्टेड है, कंट्री के अंदर भी ट्रेड होता है इंटरनल ट्रेड, और जब वो दो देशों में होने लगता है इंटरनेशनल ट्रेड हो जाता है। तो in this sense trade acts as lifeline of national economy, ठीक है, trade acts as lifeline of national economy. International trade में आप इंपोर्ट करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं, दो कंपोनेंट होते हैं, ठीक है। इंपोर्ट करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं मतलब क्या है कि ये आपका प्यारा देश, ठीक है, तो अब क्या होगा कि या तो आप सामान अंदर बुला रहे हैं, सामान अंदर बुला रहे हैं मतलब क्या कर रहे हैं आप कि सामान जब आपके अंदर आ रहा तो यू आर इंपोर्टिंग, ठीक है, you are importing the goods, importing the goods, समझ में आया? सामान अंदर बुलाना मतलब इंपोर्ट कर रहे हैं आप गुड्स को। वहीं पे अगर आप क्या कर रहे हैं, वहीं पे अगर आप सामान को अपने देश से दूसरे देश पहुंचा दे रहे हैं, बेच दे रहे हैं, तब आप क्या करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं, ठीक है, एक्सपोर्ट। अब बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट में सिर लड़ाते होंगे कि समझ नहीं आता, मतलब शब्द में भूल जाता है कि क्या इंपोर्ट है क्या एक्सपोर्ट है। हाँ ये होता है जेन्युइन। तो देखो कमिंग इन इंपोर्ट ऐसे, ठीक है, और going out export, you are excluding that thing, export ऐसे, और कमिंग इन, इन से आई एम इंपोर्ट ऐसे कुछ चलेगा ना, ठीक है। तो इस तरह से इंपोर्ट अंदर आना हो गया, एक्सपोर्ट मतलब बाहर पहुंचाना हो गया, इंपोर्ट एक्सपोर्ट। तो इंटरनेशनल ट्रेड के दो कंपोनेंट होते हैं, एक होता है इंपोर्ट और दूसरा होता है एक्सपोर्ट। इंपोर्ट एक्सपोर्ट दो कंपोनेंट हो गए, फाइन। अब अगर हम आगे बढ़ते हैं और तो देखो यहाँ पे क्या है, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट दो कंपोनेंट हो गए, और यहीं से निकल के आता है एक चीज, balance of trade. Balance of trade मतलब क्या है कि मान लीजिए आप इंपोर्ट भी करवा रहे हैं, ठीक है, और आप एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं, तो अब आप इंपोर्ट अगर मान लो सौ रुपए का कर रहे हैं, एक्सपोर्ट पचास रुपए का कर रहे हैं, तो क्या बैलेंस है? ये बैलेंस नहीं है ना, सौ और पचास डबल हो गया किसी चीज का, तो आप इंपोर्ट ज्यादा कर रहे हैं, एक्सपोर्ट कम कर रहे हैं। इसी को अगर उल्टा कर देंगे तो क्या हो जाएगा कि आप तब भी बैलेंस नहीं रहेगा, तब भी बैलेंस नहीं रहेगा कि आप एक्सपोर्ट पचास रुपए का कर दे रहे हैं और कंट्री के अंदर इंपोर्ट मतलब एक्सपोर्ट सौ रुपए का कर दे रहे हैं और कंट्री के अंदर इंपोर्ट मात्र पचास रुपए का ले रहे हैं, तब भी क्या है, बैलेंस नहीं है। तो बैलेंस ऑफ ट्रेड मतलब क्या है, बैलेंस ऑफ ट्रेड मतलब कि there should be a balance between the amount of goods imported and the amount of goods exported. जरूरी नहीं कि बैलेंस हो, हर कंट्री में आप क्या देखते हैं कि ये बैलेंस थोड़ा सा ऊपर नीचे रहता है, कहीं फेवरेबल होता है, कहीं अनफेवरेबल होता है। तो ये क्या है बैलेंस ऑफ ट्रेड, चलो इसे समझते हैं। क्वेश्चन बनता है, देखो इंटरनेशनल ट्रेड आपको समझ में आ गया, क्या है इंटरनेशनल ट्रेड, कि ट्रेड मतलब सिंपल क्या है, the exchange of goods among people, states, countries is referred to as trade, ठीक है। अब क्या है, ये तो ट्रेड हो गया, और ट्रेड जब यही क्या होता है दो देशों के बीच में होता है तो इंटरनेशनल ट्रेड हो जाता है, ये भी समझ आ गया, इंटरनेशनल ट्रेड हो जाता है। फिर अगली चीज क्या है कि ट्रेड जो होता है तो ट्रेड के दो कंपोनेंट है, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट, और इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के बेसिस पे आप बैलेंस ऑफ ट्रेड बनाते हैं। तो the balance of, uh, the balance of trade of a country is the difference between its export and import, ठीक है। तो बैलेंस ऑफ ट्रेड क्या है, किसी भी कंट्री के एक्सपोर्ट और इंपोर्ट के बीच का जो डिफरेंस होता है उसे बैलेंस ऑफ ट्रेड कहते हैं। तो मैंने जो आपको बताया कि बैलेंस ऑफ ट्रेड दो तरीके से हो सकता है, या तो आप एक्सपोर्ट ज्यादा कर दे रहे हैं सौ रुपए का और कंट्री में इंपोर्ट पचास रुपए का ही कर रहे हैं, तो ये जो डिफरेंस है इसमें क्या हो रहा है, आपके एक्सपोर्ट्स ज्यादा हैं, ठीक है, तो आपका डिफरेंस जो है वो पॉजिटिव रहेगा। तो क्या होता है, फेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड होता है एक, एक होता है unfavourable balance of trade. Favourable balance of trade क्या होता है समझो, सिंपल चीज है कि जब ये जो डिफरेंस है, जब बैलेंस ऑफ ट्रेड आपके फेवर में है, ठीक है, when the amount of goods exported are more than the amount of goods imported, आपने पचास रुपए का इंपोर्ट किया और एक्सपोर्ट कर दिया सौ रुपए का, तो वो क्या कहलाएगा, वो आपके लिए फेवरेबल है, वो आपके बैलेंस में है। Balance of trade is in your favour. मतलब ऐसा है ना कि, अ, पचास का सामान बुलाया था और सौ का हमने क्या कर दिया, बेच दिया, तो हमारे पास सौ रुपए आए और हमने दिया पचास ही, पचास रुपए जेब में रख लिए, ठीक है, तो वो क्या हो जाएगा, वो फेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड रहेगा। अब क्या होता है, अब कभी-कभी क्या होता है, ऐसा होता है कि हमारी कंट्री में हमारे पास कुछ सामान की ज्यादा कमी है, तो हम जितने गुड्स इंपोर्ट कर रहे हैं वो इंपोर्ट हम सौ रुपए के कर ले रहे हैं, ठीक है, और जो हमारे पास सामान बेचने का था तो हम एक्सपोर्ट कितना कर पाए, एक्सपोर्ट कर पाए मात्र पचास रुपए का। तब क्या होगा कि हमें, हमने सामान सौ का बुलाया तो हमें उसे सौ रुपए देना पड़ेंगे, और हमने कमाया कितना, मतलब एक्सपोर्ट करके हमारी कंट्री से हमने जो सामान पहुँचाया था वो पचास का ही पहुँचाया, तो हमें पैसे पचास ही मिलेंगे। तो इस तरह से क्या हो गया कि यहाँ पे जो बैलेंस ऑफ ट्रेड है वो अनफेवरेबल है। तो बैलेंस ऑफ ट्रेड या तो फेवरेबल होता है या अनफेवरेबल होता है, and it depends on the exports and imports, ठीक है। तो अमाउंट ऑफ गुड्स इंपोर्टेड, ठीक है, यहाँ पे the balance of trade in the country is the difference between its export and import. Export और इंपोर्ट के बीच का डिफरेंस जो होता है वो क्या होता है, बैलेंस ऑफ ट्रेड होता है, सिंपल एज दैट, ठीक है। तो यहाँ पे आपको चीजें क्लियर हो गई है। अब अगर हम इंडिया का देखें, इंडिया की क्या स्थिति है, तो इंडिया में हम जो कमोडिटीज को क्या कर रहे हैं, अच्छा एक क्वेश्चन मैं आपको देता हूं, इन जनरल है, करंट अफेयर बेस्ड है, पता होना चाहिए। हमारा बैलेंस ऑफ ट्रेड जो है वो फेवरेबल है या अनफेवरेबल है। इन टोटल अगर हम बात करें, सेक्टर स्पेसिफिक बात नहीं कर रहे हैं, अगर हम ऐसे देखें कि हम जितना सामान इंपोर्ट करते हैं क्या हम उतना ही एक्सपोर्ट कर देते हैं, कि हम जो डिफरेंस है वो हमारे लिए नेगेटिव में है या पॉजिटिव में है, फेवरेबल है अनफेवरेबल है, ये आप कमेंट सेक्शन में बताना मुझे, ठीक है। चलो, तो अब जैसे यहाँ देखें तो इंटरनेशनल ट्रेड जो है इंडिया का, तो commodities which India export, India क्या क्या कमोडिटीज एक्सपोर्ट करता पता है, agricultural products, ores and minerals, gems and jewelleries etcetera, ये सारी चीजें इंडिया जो है एक्सपोर्ट करता है। मतलब ये सारी चीजें इंडिया एक्सपोर्ट करता है इन द सेंस कि हमारे पास खूब है, एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स बहुत है, गेहूँ खूब है हमारे पास, ठीक है, तो हम क्या करते थे, एक्सपोर्ट कर देते, लाओ खा लो तुम भी खुश रहो, ठीक है। उसके अलावा ओर्स हो गए, मिनरल्स हो गए, जेम्स एंड ज्वेलरीज हो गए, तो ये सारी चीजें इंडिया एक्सपोर्ट कर रहा है। और commodities that India imports, import हम क्या करते हैं, petroleum and petroleum products, pearls and precious metals, electronic items, ये हम क्या करते हैं, इंपोर्ट। इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स जो है तो हमारा, क्योंकि हार्डवेयर सेक्टर उतना मजबूत नहीं है, सॉफ्टवेयर सेक्टर हमारा बहुत मजबूत है, लेकिन हार्डवेयर सेक्टर मजबूत नहीं है, तो हमें इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स को इंपोर्ट करना पड़ता है देश में। पेट्रोलियम एंड पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स जो है तो जैसे हम क्या है वेस्ट एशियन कंट्रीज जो उनसे लेते हैं, क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ क्रूड ऑयल रिजर्व्स कम है। तो ये कुछ ऐसी कमोडिटीज है जो इंडिया इंपोर्ट करवा रहा है, देश के अंदर ले रहा है, ठीक है। अब वहीं पे एक पॉइंट जो है कि हम इंपोर्ट एक्सपोर्ट तो कर रहे हैं सर, बैलेंस ऑफ ट्रेड में किसी चीज में मजबूत हैं हम, जी हाँ। तो India, India is a software giant at the international level. जो सॉफ्टवेयर्स बनते हैं ना, तो सॉफ्टवेयर्स बनाने में India is a software giant, ठीक है, सॉफ्टवेयर जायंट है। It is helpful in earning large foreign exchange, ठीक है। और सॉफ्टवेयर जायंट होने के नाते क्या है, हम बहुत सारा हमारा सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट जो है, सॉफ्टवेयर कंपनी की जो सर्विसेज होती है वो हम एक्सपोर्ट करते हैं, वो हम दूसरी कंपनी को देते हैं। तो जब हम सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट्स को एक्सपोर्ट करते हैं ना, तो उसके चलते क्या होता है, हमें बहुत ज्यादा फॉरेन एक्सचेंज अर्न करने को मिलता है। तो इंडिया जो है एक सॉफ्टवेयर जायंट है इंटरनेशनल लेवल पे, ठीक है, which helps us earning a large foreign exchange, क्योंकि जब आप कुछ चीजें एक्सपोर्ट करते हो आपको बदले में क्या मिलता है, थैंक यू नोट के साथ साथ पैसा मिलता है, फॉरेन एक्सचेंज मिलता है। तो this is beneficial, this, this The export giant, the export giant title at international level provides as the favourable balance of trade. ठीक है, हमें एक favourable balance of trade provide करता है, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, जितना सॉफ्टवेयर इंपोर्ट नहीं करते ना उससे ज्यादा एक्सपोर्ट करते हैं, तो हमें यहाँ पे पैसा ही पैसा होता है बाबू भैया। समझ में आई चीज? ठीक है, तो this was the story about international trade and India. ठीक है, अब मैं एक बार रिकॉल करवा देता हूं। देखो क्वेश्चन क्या बनेगा यहाँ पे, क्वेश्चन जो आपको इंपॉर्टेंट बनना है वो ये बनना है,
बैलेंस ऑफ ट्रेड क्या है बताओ। तो difference between the imports and exports balance of trade होता है, ठीक है। इंटरनेशनल ट्रेड क्या होता है, what are the components of international trade, import और एक्सपोर्ट कंपोनेंट होते हैं, and the trade between two countries is known as international trade, ठीक है। ये चीजें ध्यान रखना, क्या इंपोर्ट करते हैं क्या एक्सपोर्ट करते हैं, वो चीजें ध्यान रखना। तो सिंपल टॉपिक था, शॉर्ट टॉपिक था। अब ट्रेड की जब बात करते हैं तो ट्रेड में, ट्रेड क्या एक लाइफलाइन की तरह जो जोड़ के रखता है ना हमें। ट्रेड में स्पेसिफिकली आप टूरिज्म को अगर देखोगे ना तो टूरिज्म एज अ ट्रेड क्या है ये हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं, जानने वाले हैं, समझने वाले हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Stay connected, keep learning, signing off with this, together we can, we will. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Social School. इस वीडियो में इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक पढ़ने वाले हैं, class 10 geography का ये जो प्यारा सा चैप्टर था lifelines of national economy. इस चैप्टर का आखिरी टॉपिक है टूरिज्म एज अ ट्रेड। पिछले वीडियो में आपने इंटरनेशनल ट्रेड के बारे में जाना समझा। इंटरनेशनल ट्रेड क्या है, तो मूवमेंट या फिर the exchange of goods between two countries. दो देशों के बीच में जब इंटरनेशनल लेवल पे चीजें बदल रही होती है तो इंटरनेशनल ट्रेड हो जाता है, ठीक है, इंटरनेशनल ट्रेड हो गया। अब इंटरनेशनल ट्रेड को जैसे अगर हम और डिटेल में समझे ना, तो क्या सर्विसेज को भी ट्रेड किया जा सकता है? जैसे टूरिज्म जो है, तो टूरिज्म एक सर्विस है ना कि लोग घूमने आ रहे हैं, लेकिन क्या उसमें पोटेंशियल है ट्रेड की? क्या उससे आप पैसा कमा सकते हो, इंपोर्ट एक्सपोर्ट किया जा सकता है सर्विस का? जी हाँ। फॉर एग्जाम्पल अगर इंडिया से लोग बाहर ज्यादा जा रहे हैं घूमने, ठीक है, या फिर इंडिया में लोग ज्यादा अंदर आ रहे हैं घूमने, तो उससे भी कहीं ना कहीं इंपैक्ट होगा। जब लोग इंडिया में अंदर ज्यादा घूमने आएंगे तो यहीं पैसा खर्च करेंगे, ठीक है। तो यहां पे उल्टा हो गया, मतलब इंपोर्ट ऑफ टूरिस्ट, ठीक है, जितने ज्यादा टूरिस्ट आएंगे उतना हमें एडवांटेज रहेगा, हमारी इकोनॉमी को एडवांटेज रहेगा। तो टूरिज्म एज अ ट्रेड क्या चीज है वो हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। टॉपिक क्लियर हुआ, समझ में आया कि क्या है tourism as a trade? Fine. देखो तो चैप्टर कंप्लीट हो रहा है, इसके नोट्स आप टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। आपको क्या करना होगा, ज्वाइन करना होगा। टेलीग्राम लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहां से आसानी से पीडीएफ डाउनलोड कर लेना फ्री में, ठीक है। साथ ही साथ कब कौन से सेशन आने वाले इस चीज पे भी आपको अपडेट मिलती रहेगी। और, और साथ ही साथ आप Unacademy ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। Unacademy ऐप पर आपको बहुत सारे ढेरों फीचर्स मिलेंगे, जैसे क्या होता है, स्पेशल क्लास होती है, लाइव पोल्स होते हैं, क्विज होते हैं, स्पेशल क्लासेस के अलावा बहुत सारे क्विज एग्जाम्स वगैरह होते हैं, ठीक है, स्कॉलरशिप एग्जाम्स होते हैं और, अ, ओपन हाउस होता है। मतलब क्या क्या बताऊं मैं आपको, नोट्स आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो सारे फीचर्स आप एक्सप्लोर कर सकते हैं using the code D I G R A J, ठीक है। तो download the app using this code and you will explore many features over there, ठीक। चलिए, तो अब अगर आगे जंप करें हम इस टॉपिक पे, tourism a sector having potential to generate more employment and economic activities. Tourism पता है किस तरह से है, एक पोटेंशियल सेक्टर की तरह है। पोटेंशियल रिसोर्सेज पढ़े थे ना कि जिसमें और क्या हो सकती है, ग्रोथ हो सकती है। आप अब कनेक्ट करो जरा चीजों को, नहीं तो मैं अच्छे से पिटाई कर दूंगा आप लोगों की। कनेक्ट कैसे करना है, जैसे आपने पढ़ा था कहां पे, इकोनॉमिक्स के चैप्टर 2 में टर्म 1 एग्जाम में क्या पढ़ा था आपने, अगर आपको ध्यान है थोड़ा सा तो आपने ये देखा था चीजों को कि जैसे जैसे क्या होता है, जैसे जैसे कहीं ना कहीं, अ, लोगों का इनकम बढ़ता है ना, तो they, they spend more on services. अब जब पैसा आने लगता है इंसान के पास तो घूमना प्रेफर करता है, वो अपना घर छोड़ के बाहर निकलना प्रेफर करता है कि चलो घूम फिर के आता हूं, जरा देख के आता हूं देश दुनिया में क्या चल रहा है, ठीक है। तो वैसे ही क्या है कि टूरिज्म एज ए ट्रेड में आपको इस चीज को कनेक्ट करना होगा कि टूरिज्म एज ए ट्रेड में it is a sector having potential to generate more employment, क्योंकि लोगों के पास जब पैसा आएगा तो ज्यादा से ज्यादा लोग सर्विसेज अफोर्ड करेंगे, घूमना पसंद करेंगे, बाहर खाना पसंद करेंगे। तो इस सेक्टर में पोटेंशियल है, ठीक है, पोटेंशियल है। More than 15 million people are directly engaged in the tourism industry. 15 million, 15 million मतलब कितना होता है, 1.5 करोड़, ठीक है। तो 15 मिलियन पीपल जो है वो इस इंडस्ट्री में एंगेज्ड है। More than 15 million people are directly engaged in tourism industry. कैसे एंगेज्ड है ये भी समझो। तो टूरिज्म में कैसे लोग एंगेज्ड है पता है आपको? तो आप जैसे देखेंगे अब क्या हो रहा है कि टूरिज्म का मतलब ये नहीं होता सिर्फ वो गाइड जो है वही एंगेज्ड है, उसी को एम्प्लॉयमेंट मिलता है टूरिज्म से, कि गाइड जो है तो वो टूरिस्ट को घुमा देता है तो वो एक एंगेज्ड है टूरिस्ट। टूरिज्म से जैसे होटल इंडस्ट्री जो हो गया आपका पूरा का पूरा, तो पूरा का पूरा होटल चेन जो है वो टूरिज्म से जुड़ा हुआ है, क्योंकि टूरिस्ट आते हैं रुकते हैं, हॉस्पिटैलिटी मतलब, ठीक है, हॉस्पिटैलिटी वाली इंडस्ट्री हो गई। ट्रैवल्स, ट्रैवल्स की अगर बात करो तो क्या है, जो ट्रैवलर होता है खास करके वो टूरिस्ट को ही घुमाने का काम करा करता है, ठीक है, ट्रैवलर गाड़ी होती है ना जो वो वाली। फिर उसके बाद में ये हो गया, फिर बहुत सारे क्या हो गया, बहुत सारे जैसे अगर आप देखेंगे तो, अ, इंश्योरेंस कंपनी वगैरह हो जाते हैं, जो क्या है टूरिस्ट जो विदेश से आते हैं तो उनको, उनको क्या देते हैं, इंश्योरेंस भी देते हैं, साथ साथ में उनके लिए पूरा जो बोलते हैं ना मैनेजमेंट वाला काम हो गया तो वो लोगों को मिल जाता है। तो मल्टीपल पीपल, ठीक है, people in multiple way are engaged in tourist industry, और इसीलिए कहा गया है कि, अ, 15 मिलियन से ज्यादा लोग डायरेक्ट टूरिस्ट इंडस्ट्री जो है, टूरिज्म इंडस्ट्री जो है उससे जुड़े हुए हैं। क्लियर हुआ? ठीक है, तो what are the benefits of tourism as a trade, और टूरिज्म एज ए ट्रेड जब फ्लरिश होगा तो उसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। पहला क्या है, it promotes national integration. National integration कैसे है कि मतलब कोई बाहर से आया है, वो हमारे देश में क्या कर रहा है, लोगों से मिल रहा है, हमारे कल्चर को जान रहा है, समझ रहा है, तो उसका इंडिया के टुवर्ड्स सॉफ्ट कॉर्नर डेवलप होगा। तो अलग-अलग देशों को इंटीग्रेट करवाता है टूरिज्म। आप मुझे कब तक नहीं जानोगे जब तक आप मुझसे मिलोगे नहीं, मैं आपको कब तक नहीं जानूंगा जब तक आप, जब तक मैं आपसे मिलूंगा नहीं। हम जब आपस में मिलेंगे तब क्या होगा, हमारे बीच में एक इंटीग्रेशन डेवलप होगा, तब हम दूसरे को एक, हम एक दूसरे को समझ पाएंगे बेहतरीन तरीके से। ठीक है, वही चीज यहां पे भी कि टूरिज्म से क्या होता है कि अमेरिका कैसा है, इंडिया कैसा है, वो कब पता चलेगा जब आप जाके देखोगे। ठीक है, कुछ दिन तो बिताओ गुजरात में, इस टाइप से क्यों बोलते ताकि आप गुजरात को समझ पाओ। समझ में आ रही है मेरी बात? ठीक है, वो पॉइंट रहता है यहाँ पे। It provide support to local handicraft and cultural, cultural pursuits. ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या है कि लोकल हैंडीक्राफ्ट जो है
तो हमारे लिए ऐसा हो सकता है हाँ ठीक है मिट्टी का गुड़िया बना दिया बना दिया, क्या है नया उसमें, लेकिन कोई बाहर से आया है जहां पे उसने उसके कल्चर में कभी ये नहीं देखा कि मिट्टी से इस तरह से टेराकोटा या फिर क्ले पॉट्स वगैरह बनाया जा सकते हैं, टॉयज बनाया जा सकते हैं, तो उसके लिए क्या रहेगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज रहेगी। लोकल हैंडीक्राफ्ट जो है तो उन लोगों को टूरिस्ट वगैरह को बेच के वो अपनी रोजी रोटी चला लेते हैं, ठीक है, वो हमारे कल्चर को समझते हैं, हम उनके कल्चर को समझते हैं। तो these are the advantages of tourism, tourism as a trade के एडवांटेज है ये, ठीक। फिर क्या है, it helps in development of international understanding about our culture and heritage, ठीक है। तो हमारा कल्चर और हमारा हेरिटेज मतलब वही है ना कि हम किसी को पेपर में लिख के देंगे ना समझ नहीं आएगा, लेकिन जब वो हमारे पास आएगा, हमारे देश को देखेगा, हमारे गांव को देखेगा, हमारी संस्कृति को देखेगा, तब उसे समझ में आएगा, ठीक है। जो लोगों का मिसकंसेप्शन है क्या कि इंडिया में लोग बैकवर्ड है, प्रिमिटिव है, उनका कल्चर जो है बहुत स्टीरियोटिपिकल है, वो शायद उसके यहां आने के बाद उसको चीजें कुछ और तरीके से नजर आए, ठीक है। तो इट्स ऑल अबाउट, कह सकते हैं it's all about explaining about our self, ठीक है, with the help of tourism. Tourism as a trade, tourism सिर्फ ट्रेड नहीं है, वो क्या है, इंटीग्रेशन, लोकल हैंडीक्राफ्ट्स को सपोर्ट देना, कल्चरल परस्यूट्स और उसी के साथ साथ इंटरनेशनल इमेज को सुधारना और बिगाड़ना, दोनों के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। क्यों नहीं जाते लोग अफगानिस्तान में टूरिज्म के लिए? उन्हें पता है कि वहां जो टूरिस्ट जाते हैं वापस ही नहीं जाते, पकड़ लिया जाता है उन्हें। तो इस तरह से क्या है कि आपकी एक इंडस्ट्री, हमारी, हम खुद टूरिस्ट की तरह जाएंगे तो हमारी इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी, कोई हमारे यहां टूरिस्ट की तरह आएगा तो उसे, उससे इंडिया समझ में आएगा, ठीक है। तो these are the benefits of tourism as a trade. Clear हुआ? तो अब जैसे आप इंडिया में देखते हो तो इंडिया में फॉरेन टूरिस्ट जो है हर साल इंडिया में विजिट करते हैं with multiple objectives. Heritage tourism हो गया, किले देखने आ रहे हैं राजस्थान के, ठीक है, राजस्थान के किले देखने आ रहे हैं। इको टूरिज्म हो गया, तो अब जैसे क्या बैक वाटर्स ऑफ केरला है तो वहां पे आराम से सुकून में दिन गुजारने के लिए आ रहे हैं, इको टूरिज्म हो गया। एडवेंचर टूरिज्म हो गया, हिमालयाज पे चढ़ने के लिए आ रहे हैं, ठीक है। कल्चरल टूरिज्म, यहाँ के कल्चर को समझने के लिए आ रहे हैं, अलग अलग डांस फॉर्म्स को समझने के लिए आ रहे हैं टूरिस्ट, ठीक है। मेडिकल टूरिज्म होता है तो इंडिया में जैसे इलाज जो है आयुर्वेदा हो गया, यूनानी हो गया, तो यूनानी तो नहीं लेकिन आयुर्वेद, आयुर्वेदा जैसे हो गया, तो उसके लिए क्या है मेडिकल टूरिज्म के पर्सपेक्टिव से लोग आते हैं। बिजनेस टूरिज्म भी होता है कि चलो कोई बिजनेस डील करने के लिए कोई मल्टीनेशनल कंपनी का इंसान ही आया तो घूम फिर के भी चले गया, ठीक है। So these are some of the, uh, कह सकते हैं areas, these are some of the reasons why tourist visit in India, ठीक है। तो heritage tourism, eco tourism, adventure tourism, cultural tourism, medical tourism, business tourism, ये सारी चीजें रहती है। क्लियर हुआ? तो अब इसी के साथ हमारा चैप्टर भी यहाँ पे कंप्लीट हुआ है, ठीक है। एक चीज और बता देता हूं मैं, फिर एक बार चैप्टर कंप्लीट करूंगा आप देखिए कि टूरिज्म एज ए ट्रेड को प्रमोट करने के लिए बहुत फोकस किया जा रहा है इस पे। अलग अलग क्या जैसे आप गवर्नमेंट भी क्या करती है, गवर्नमेंट भी जो होता है गवर्नमेंट स्पॉन्सर्ड क्या होते हैं टूरिस्ट प्लेसेस होते हैं, गवर्नमेंट मेंटेन करती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपको पोटेंशियल दिख रहा है जिससे आप क्या कर सकते हो, इकोनॉमी को बेनिफिट्स पहुंचा सकते हो। अब हुआ चैप्टर कंप्लीट, नाचो, ठीक है। तो चैप्टर हमारे यहाँ पे कंप्लीट हुआ, मुझे पता है आप मुस्कुरा रहे हो, ठीक है। इसी नोट पे हमारा टर्म टू के लिए जो ज्योग्राफी वाला पार्ट था वो भी कंप्लीट हुआ।
आपका मिनरल्स एंड एनर्जी रिसोर्सेज का मैप वर्क कंप्लीट हो चुका है, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, मैप वर्क भी करवा दिया है, lifelines of national economy complete हो गया चैप्टर यहाँ पे। मैप वर्क का मैंने एक झलक आपको दे दिया था, लेकिन साथ में मिलकर लाइव प्लॉट और कर लेंगे। मैप वर्क कब करेंगे तो वो आपको सेशन के बारे में अपडेट कर दिया जाएगा। आई होप यहां तक आपको चीजें समझ में आ गई है, ठीक है। तो अभी साइन ऑफ करते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ। तो till then stay connected, keep learning, signing off with this together we can we will. Thank you, thank you very much.